गुले गुरुदे भगवाने की जय गुले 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 अगवाने की जय प्रश्म पुजन देवान छे वो सभी सापत्नी सहित ब्यास पुजन श्रीमत भागवत का पुजन पालगोपाल पुजन के लिए अच्छी के मन्च पर पढ़ारेंगे और यहां तक आवाज जा रही हो अच्छी के अपने ग्रेकावियों से निब्रित हो करके भागवत पंडल में पधार करके अपना सुना स्चित इस्तान ग्रहन करके आज पंचम दिवस्की स्रीमत भागवत कथा का रिस्पार्म करके अपने जीमन को सफलता के और ले जाने का प्रेत्न करेंगे अपने अपने इस मंदूपी तरंगों को ले करके यहां आये हैं उनको संद करें स्रीमान पांडे जी और उनके सुपोत्र शुषच्पांडे स्रीमत भागत प्राण प्रसोत्तमाय जनमाह ध्याय ध्यानालत्यक्षस्पाणिया महासमरबयामी रवाले किष्ण भूजनमाह ओम किष्णाय वासुदिवाय हरै वरमात्मने प्रानत्यक्षस्पाणिया महासमरबयामी सुगदेव भूजनमाह यंप्रवजन्दमनुबेदमपे तगरत्यम्धिवाय नोविरकातर आजुःवाबत्त रेधितनमनतया तरवोविने दस्तुम्सरववूत दयम्मुनिमान तोसमिह उसुग दिवाय नमहा ध्याय ध्यानारत्यक्षस्पाणिया महासमरबयामी आत्प्रण्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् ओम विस्रुनर विस्रुनर वस्टकारो वुदवप्या ववत्परुवो उनुद आत्मा वर्मा जा उक्तानं वर्मा गदिही सब्सक्राइब के लिए खड़े हो जाए श्रीवेंद भागत महा प्राण की आरती के लिए ओम चंद्रमामाने सोजा रिक्षिक्षो हो सूर्जो अजायता सरोतरा द्वाइश्च प्राण स्यमुगा देखनी राजायता श्री भागवत भगवान की है आरती आपियों को पाप से है तारती श्री भागवत भगवान की है आरती आपियों को पाप से है तारती यह सांति गीत पावन पुनी पापों मिटाने वाला हर दर्श कराने वाला यह सांति गीत पावन पुनी पावों मिटाने वाला हर दर्श कराने वाला यह सुख करनी यह दुक हरनी इस्कित दुस्दर की आरती आपियों को पाप से है तारती श्री भागवत भगवान की है आरती आपियों को पाप से तारती श्रीर ओर है आलीजियों आप्षियों इंचन है रॉकिने श्री वरां mesureी लिए अज्रीर हुआ न?, भीर स्यानी के सफियों युद्त और युद्ष को पापिषाव, श्रीनाम सबस्क्ञा मुपा ररति बखत बखबात की है यार जी बादियों को बाप शेका रहो बखत बोल जगबंद कोल सतमान के बताने वाला बिगडी को बनाने वाला बिगडी को बनाने वाला हर नाम यही हर नाम यही हर नाम यही राध शाम यही सितरा नाम यही जग में मंगल के आड़ आपिनों को बाप से है onte बिगडी की है यार की आपिमों को बाप से कार थी करकूर दौॉराइं, करुडाव नार। श हर श हर भद है त्यार। सदाव सन्तं अंध्याल, बिन् लेगाव, पावादे स सहिता करावावे करफ। ऐ तुमिय हो रेत्याद ग्रध तुमिय हो तुमे। सर्वां त eva deva करफ। आर यह इंगर आर जयों श सब्सक्राइम Дयमुफन कि तरियन आजब आर能भे लेक्षरी न हम telefया थे वूर च्थनेन आंगर देवास्थाणिन कि दो को हरते थी दरन भूर्दा प्रदमन्या देना भूर कॉम महिमान म को सचंदा जदा पूर्मे साथ्याह संधिदेवाह हरिहियों एकरंदाय वेदमहे वक्क टुन्दाय धीमही तन्नो दंदे पर्चोदयाद हरिहियों गड़ें बिकाये चमेदमहे करम सथ्धै चधीमही तन्नो गोरी पर्चोदयाद शर्णा रविंदे योहो वेदे कमंदव जबान जली समर वयामे मुल्य स्रीमत भागत महापुराडे की अनन्दवलमंधनमंदलाल जी महराजी की बंके वेहरिलाले की जे जे स्रीरादे समस्त भागवत प्रेमी अपने अपनी अथाइस्तान पर बैट करके आज पंचन दिवस की स्रीमर भागवत कथा का महाराजी के मुखारबिन से रस्पान करेंगे और जिन माताओं मन्मों ने अभी तक गुरू नहीं बनाया है और यदि उनकी मन में अच्छा हो रही है महाराजी को गुरू बनाने की तो कार्याले से संपर कर सकते हैं बतला सकते हैं और महाराजी को अपना गुरू बना सकते हैं और जो भक्तगर महाराजी की कथा का रस्पान यूटूब चैनल के माध्यम से करना चाहते हैं तो वो भी महाराजी का नाम दालेंगे पंज़ स्री राम गोपाल जी सास्त्री यूटूब पर महाराजी की कथाएं चलते ही रहती हैं आप उन्हें सुने और सक्प्राइब करें और महाराजी से निवेदन करूगा आपने जिस प्रिकार से हम समस्त्र भक्त जनों को कल चतुल दिवस की हमारे कनहियां हमारे गोपाल की जन्म की रस्भरी कथा का हमें रस्पान कराया आपसे आपके चल्णों में प्रणाम करते हुए आपसे फिर पुरहां आज समस्त्र भक्तों की तरब से बिंती करना चाहूँगा आज कियों पंचम दिवस की बिच्की और लीलाओं का वर्णन आज की कथा में हैं उसे हम समस्त्र भक्त जनों को सुना करके हमारे इस मनुस्री पीतन का आप सभी उद्धार करें जैस्री राधे जैस्री स्याम पुलिवन्सी वारे की झाल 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 कर दो. झाल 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 जाल आल उंग किने पावाई मेरी दया मेरी दया मेरी रादे और बनावन बहारी डाल की जय जय स्री रादे जय जय स्री रादे जय जय स्री रादे आये जोर से बोलना पड़ेगा रादे रादे और जोर से बोले संत्सरों मणी परमांस स्री सुगदेव बता रहे थे कि भगवान की कथा आनंद दायने हैं आये हम सभी लोग कुछ गुर्देव से दो मेंट आसिर वाद प्राप करते हैं उसके बाद कथा प्रारूं करते हैं है हमारा आपका सववाग्य के महरत जी हमारे बीच में है है वैसे कथा डेले दिन सुन रहे हैं गुरुजी पौन के मात्यन से गुरुजी मित्व कथा सुन रहे हैं और हमेशा सुनते हैं गुरुजी बहुत सरल है और दिखिए मैंने बहुत महराज देखे हैं लेकिन और महराजों में और गुरुजियों में और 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 अं महराज जी में बहुत अंतर है तो आप लोग कभी जाते हों में साइद माताजी के लाम में आये गुरुजी कास्टी वाफ़ा प्राद करते हुए अप्रेश्णा यवाश्व देवाया हरे परमात्मने प्रनतक्लेशनासाया गोविंदाय नमो नमहा स्री गोविंदाय नमो नमहा बंदे नभगनश्यामं इतकोस्ये वाससं सानंदं सुंदरं सुधं स्री क्रेश्णम प्रकृते हपरम स्री क्रेश्णम प्रकृते हपरम मैं धर्मानंद आप सब के वीच मैं उन माता पिता को मेरे माता पिता को कोटी कोटी बंदना प्रनाम करता हूं कि मेरा नम धर्मानंद रखा नहीं तो सायद नाम का प्रभाव मेरी जीवन में जो पड़ा सायद हम इससे चुक जाते अता हम अपने सभी परिवारों से कहेंगे कि बचों का जब नाम रखें तो सुंदर नाम रखें ताकि उस नाम का प्रभाव जीवन में पढ़ता रहें अभी अभी महराजी ने बताया कि वो मुझे गुरू जी क हते हैं गुरू अनjak अन्यूंग प्रकार के होते हैं, कोई जरूरिई नहीं है कि महराजी का गुरू मैं हूँ, ऐसा मैं नहीं मानता हूँ, मैं मानता हूँ, कि हो मेरा चोटा भाइ है अनुज है वो हमारे और एक साइकिल ठी करने वाला भी अपने किसी दूसरे अंजान आजमी को सिखा देता है तो भी उसके लिए वो गुरू हो जाता है चोर चोरी कराना सिखा देता है तो भी वो उसका गुरू हो जाता है बैमानी सिखाने वाला भी किसी का गुरू हो सकता है पर उस गुरू में जो गरूर होता है उस गुरू में जो गुरूर होता है अहंकार होता है वो अहंकार गुरू और शिश्चे दोनों को ले डूबता है इसलिए मैं महराजी को अनुछ कहता हूं कि मेरे में किसी परकार का गुरूर ना आए वो जी इस आसन पर बैठे हुए हैं ये संत श्रोमनी सुक्देव जी कहते हैं कि इनों ने ब्यास जी को भी पीछे छोड़ दिया था उनके पिता जी का नाम था ब्यास जी और ग्यान में अपने पिता को भी वैराग में अपने पिता को भी पीछे छोड़ दिये थे तो ग्यान में सुरिष्ट जो होते हैं वो छोटे नहीं होते हैं वो सरवदा उच्च अस्थानिय होते हैं और स्री राम गुपाल महराजी हमारे अनुज है मैं मुझे गौरव है और इस संकिर्तन का लाभ में जदा कदा लेता ही रहता हूं पर ये मेरा सुभाग्य है कि आज इस समय हम आप सब के साथ किर्तन का स्री मदभागवत अमरित का पान कर रहा हूं स्रवन कर रहा हूं छोटी अवस्था में ही मैं भी यहां पर आया था उस समय मेरी सत्रह वर्स की उम्र थी मुझे पता भी नहीं था कि धर्म धर्मात्मा और धर्म का मार्ग क्या होता है आप सब ने मुझे सिखाया है कहते हैं कि भक्तों का अगर समादर नो मिले तो भगवान का आश्रे मिलना दुरलब है आप सब ने आप समपूर्ण समाज ने एक अच्छे पदपड बिठा के एक अच्छे वातावरन में बिठा के मुझे एक आधरनिये सनमानिये या जो कुछ भी आप देख रहे हैं या सुन रहे हैं वह आप सब का दिया हुआ है परंपिता परमिश्वर की किरपा से आप सब मिले आप सब की किरपा से मैं मैं बन बन सका और मैं भुरी भुरी प्रसंसा करते हुए स्री महराजी को शुहाशिरवाद प्रतान करता हूँ चुकि वह जिस स्थान पर जिस समंझ पर बैठे हुए है वह स्थान सर्वोप पर है वहां मैं सिर्जुगा के नमन करता हूँ फिर भी ये बाल स्वरूप मेरे पास जब आए हुए थे तो मुझे लगा था कि भविश्यबें ये हीरा इनको जितना तरासा जाए उतना ही चमकदार बनेंगे भगवान स्री कृष्ण स्री राधारानी ने इनको कसोटी पर कसकस करके घिस घिस करके इनको स्री राम गुपाल जी महराज जी बनाए और इनमें जो ज्यान है इनमें जो ज्यान का गंगा है उस गंगा अश्डान करके हम सब अपने आपको धन्य समझें और परमपिता परम मिश्वर से प्राइठना करें, कि ये काफिला चलता चले, मिलता है मुश्किल से रास्ता, चोवीस घंटे में हम लोग अपने दुखों में, अपने परिशानियों में इतने आत्रस्त, ब्यस्त रहते हैं, कि हरे किर्तन या हरिनाम शुन्दे या करने का मौका कहां मिलता है तो यहां के जो आयोजक हैं उन सभी आयोजकों को मैं भुरी भुरी प। अकरते हुए साथ बात देता हूँ इसी परा के सुंदर काजगम कराते रहें धर्म की रख्षा जदी हम करेंगे तो धर्म हमारी रक्षा करेंगे इसलिए धर्म के हम लोग रक्षक बने और धर्म हमारी रक्षा करें ये सुब कावना के साथ स्री महराज जी को मैं अपनी बानी समर्पन करता हूँ जैस्री कृष्णा जैस्री राधे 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 पेले। आप हिदी में लिखो। नीर्टफिर्फ उठीड सकर्द उनक्याresso जब बभगवान के नाम की झाला आएगे जीवन पहत्र हो जाएगा कि पहले आप अन्दी में लिखो द या कि जब सब्सक्राइब कहें रहे हैं कि ठाकुरिम celebrity जब हम किसी जीव पर जब तो यह सभावक है ठापुर की याद नहीं है और जब दया नहीं करेंगे तो ठापुर की याद नहीं आ सकती है और ठापुर को हम याद नहीं आएंगे अधिया करना आवश्यक है परिक्षित से जब तरी संत्रों मनी स्री शुक्देव जी ने कहा कि कुछ जल ग्रहन कर लीजिए वस्तर पहन लीजिए परिक्षित जी ने मना कर दिया शुक्देव जी ने कहा चार दिन हो गए आप इस थान से उठे भी नहीं है थोड़ा विस्राम कर लेते हैं परिक्षित जी ने कहा हरी भजन बिना विस्राम कहां है अरे भगवान के काम में भगवान के काज में वह कहां विस्राम भोजन की वादाए अरे भोजन इतना पिया इतना किया अब भोजन की इच्छा नहीं है वस्तर भी बहुत पहन लिये बहुत संगार कर लिया इस पुतले का मुझे एक बाद समझी में नहीं आती है कि संजार के लोग इस सरीर के लिए क्या क्या नहीं करते हैं इस सब अच्छा करते है कि ह JOHN चरीर को सुंदर इसस बार इस बड़िया कपड़े होना चाहिए बड़िया नए कपड़े होना चाहिए सुन्दर होना चाहिए पहनते हैं कि नहीं पहनते हैं सुन्दर बड़िया चैरे पर लगानी के लिए क्रीम होना चाहिए बड़िया सुन्दर सावन होनी चाहिए सुन्दर इश्नान करना चाहिए, सुन्दर तिलक लगना चाहिए, सुन्दर गाड़ी होना चाहिए, बढ़िया भोजन होना चाहिए, चकाचक, बढ़िया भोजन, भोजन भी बढ़िया करता है, घुमता भी बढ़िया है, हर चीछ सुन्दर चाहता है, इस सरीर के लिए सुन कि आत्मा के लिए क्या संदर लगता हैं इस आत्मा को भी कोई उन्हें बनाएगा कि निया बनाएगा बेसा संदर हो ज़ीक सरीर को नहीं सवारोगे तो चल जाएगा आत्मा कोने सवारोगे तो काम चणनने वाला नहीं है क्यों यह आत्मा अगर इस संसार में फस गई तो मुख्ष होने वाला नहीं है इसलिए शरीर को सजाओ अच्छी वात है कम से कम आत्मा को सजाओ और आत्मा तो भगवान के बहत से सट्विय और संसार की वसत्तु असे आत्मा सजने वाली नहीं अँए कि आपको अगर वोजन करना है तो कि स्वार्द के लिए और मत करो जीवन को जीने के लिए बाजन करो आ आज कर दिन निकल जाए प्रक्ष जी ने कहा यह सब नहीं करना है बस भगवान की कथा सुनने के लिए मिल जाए इश्य बड़ा और मुझे कोई वस्तु भाती ही नहीं है अब भगवान का जनम हुआ सत्य बृतं सत्य परं त्री सत्यं साथ्यस्ययोनिम्नेतं चसत्य सत्यस्यसत्यम्रत्यसत्यनेत्रं सत्यात्वकंतं सरणं प्रपन्ना और जनम हुआ है गवान का सब तशूरूप से हुआ है जनम हुआ गवान का गो कुल में कहख जबा के घर पर करके कि यह सुदा के पास में लाला को छोड़ करके लाली को ले कर करके आएक कंस ने लाली को मार दिया मारना चाहा लेकिन वह लाली ऊपर उड़ गई आस्मान में उड़ करके और आकाश्च्वानी करती गई तुम मुझे नहीं मार सकती हो तुझे मारने वाला तो ब्रिज में जन्नम दे लिया है और पहुंत अनंदा रहा है गोकुल में इतना अनंदा रहा है कि जैसी रात्री में पता चला कि बाबा के यहां लाला हुआ है रात्री में ही जिस जिस लोगों ने रात्री में सुना रात्री में यहां गए बाबा के दरबाजे पर बाबा बधाए हो मिया बधाए हो रात्री के दो बजे गोपियाओं को पता चला लाला हुआ है लाला हुआ है और जैसे पता चला तो उस शंगार करना प्रारम कर दिया जिसने जैसा संगार किया वह बैसे ही दोड़ी चली आ रही है और शंगार भी बड़ा अद्वुद है अद्वुद संगार किया है अरे एक गोपी क्या कर रही थी वो काजल लगाना चायती थी और पता चला लाला भयो है लाला भयो है उस गोपी ने आखों की चीज के लिए वस्तु के लिए औंठों पर लगा लिया और औंठों की वस्तु के लिए आखों से लगा लिया एक गोपी सुभय सुभय प्राता चार वजे माखन को विलो रही थी और पता चला लाला हुआ है माखन में निस्तरी मिलानों चाहिए निस्तरी मिलानों भूल गई और माखन में मिर्ची को मिला दिया है एक गोपी प्राता पांच वजे वोजिन बना रही थी तवे पर चपाती को रुखना उल गई अपने दोनों हातों को रुख रिया है एक गोपी साड़ी को सीधा पहणना चाहेती थी लेकिन पता चला लाला हुआ है है तो सीधु सीधा पलू की जई कर लिया और अब ihmट उल्टा पल्लू पहणने लगई क कहां सीधा पलू चलता है कि है उल्टा पल्लू चल गया कर और एक गोपी के लिए इसके पती ने एक रूम में बंद कर दिया अरे कहा भागी जा रही हो अरे कहां जा रहे आज बाबा के आँ लाला हुआ है लाला हुआ है उसके पती ने कहा अरे मेरा उनसे बंता नहीं है और तुम बहां जा रही हो रूम में बंद कर दिया उस गोपी का भाव है कि आप मेरे सरीर को बंद कर सकते हो मेरी आत्मा तो नंद बाबा के द्वार पर पहुंच गई है आज परमानंद हुआ है उस परमानंद की प्राप्ति के लिए हम अवश्च जाएंगे एक गोपी अपने पती के लिए भोजन ला रही थी और जैसी सुना लाला हुआ वो जन को पती का भोजन रख दिया गाय को और गाय का भोजन लेकर के पती के सामने रख दिया एसी मती बोराई अब बढ़िया गोपी बढ़िया नंद बावा के दरवाजे पर पहुंचकी बढ़िया बढ़ाई दे रही हैं एक सौ साल की गोपी चली आ रही थी और ब्रज में कहा है रोतो कि ब्रज में मांखन के लौना बढ़िया ऊपर उपर फिक रहे थे एक सौ साल की गोपी के लिए बई समय पर जिमाही आई और मुख बाको खुल गयो और जैसे मुख खुलो है बई समय पर मांखन को लौना आयो और लौना आयो सीदो सत गट्ट सीदो पेट में चलो गयो अब गोपी के दार्वाट तो थे नाएकर नेक मांखन को लौना रुक जाएगो और सीदो चलो गयो गोपी बोलिए अरे बाल बईका बात के विया अरे मांखन के लौन्डा बट रहे हैं लुट रहे हैं फिक रहे हैं कहा वात है एक अरे माखन खिला रहे हो है नेक बता दे कहा भयो है अरे मिया अरे गोपी कि नंद के हां लाला हुआ है लाला हुआ है कि सब भया दोड़ते भया रहे हैं पहुंत अनुदा रहा है और कहते हैं जब किसी के यहां प्रिथम संतान हो तो कहते हैं कि पिताजी के लिए चलांग लगा करके इश्नान करना हो चाहिए और नंद बाबा सुबह सुबह पांच बजे गए हैं चलांग लगा करके जमना जी में इश्नान कियो इश्नान करवे केताईं जैसी आये हैं बाद में तो सर प्रताम कहते हैं नंद बाबा ने लाला का मुख बाद में देखा पहले नंद बाबा ने क्या किया धैनुनाम नियोते प्रादा बेप्रेव्यासम लंक्रते तिला दीन सक्त रत नई साथ कॉंभा बरा ब्रताम साथ कॉंभा बरा ब्रताम नंद बाबा ने सवैशवै क्या क्या दान दिया धैनुनाम नीयोते प्रादा किसको दिया विप्रेव्यासम लंक्रते यगा के लिए के तक व्रामन इपये जगतिताय कृशंग्मक औक श्री कृश्णाय वयं नुमाहा ब्राम्णों के लिए गाय दी दिखिए कई लोग एक एते हैं कि भगवाण चोर है तो भगवाण चोर नहीं है अरे माखन की चोरी की ना लोग कहते हुआ माखन चोर है तो भगवान माखन को चुराया है बताईए किसको चुराया है जिसके घर में नो लाख गाय हों कितनी गाय कितने नो लाख गाय हो तो सोचिए उसके घर में कितना माकन कितना चाज कितना दही होता होगा भगवान में माकन को नहीं चुराया है अच्छा एक बात इस गाय का रस्क्या है गाय का रस्क्या है गाय से क्या निकलता है, दूद, दूद का रस क्या है, दूद से क्या बनता है, क्या, जोर से वो लिए, क्या, दही, और दही का रस क्या है, क्या, छाज, दही का रस है छाज, और छाज का रस है माखन, और माखन का रस गी और घी का रस जिस प्रकार गाय का रस दूद है और सारे रस को निचोड़ करके अंतिम में घरत कर रस तक पहुंचती है बाद और घरत के बाद में तो फर ठाकर जी का रस है कि ठाकर जी के लिए हम आरती करें बंदन करें दीपक जलाएं उजेला करें रोशनी करें और स्वेम की पूजा करें आहूती करें भगवान की गाय का रस अंतिम में भगवान की पूजा के लिए बताया गया है कि वैसे इंसान का रस्तब है जब भगवान की सेवा करें तो धेनुनाम नहीं उते प्रादाद तो भगवान कनिया ने माखन की चोरी नहीं की किसकी चोरी की छीर चोर नैन चोर चोरा गगन्यम चित चोर चोर हम किम हसी दिखा करके बाव सुरी बजा करके एलू हुआ लेते हैं ए अच्छी जल्दबादी है एक रुला करेके भी लूट लेते हैं एक कनिया कैसे हैं पुले पांस्त्री को वजा करके हसा करके हसकर के लूट लेते हैं बले भगवान कनिया ने माखन के माध्यम से माकन का सहरा ले करके भगवान कनिया ने गुपियाओं को चित को चुराया है किसको चुराया है चित को चुरा गगन्यम चित चोर चुरम माकन ने चुराया है चित को चुराया है तो धेनुनावनियुते प्रादार विप्रिभ्या समलंक्रती और क्या दान में दिया तिलादीन तिल के तिलादीन सब्ते रत नहीं तिल के पहाड बना करके साथ उन पहाड़ों में सब्ते रत नहीं एक पहाड में साथ साथ रतन को लगा करके साथ तिल के पहाड बना करके सब्ते रतन नहीं साथ कौंभा बरा वरतान पहाड कौंभा बना करके वरतान दान में दिया है बहुत दान दे रहे हैं और व्रजवासी यह कह रहे हैं नंद बाबा कि नंद कछू इतनो जो दियो कनश्याम कब्रयों की मति बोरी देखत मोहें लुटाये दियों नावची सब कुछ लटा दिया है लेकिन गोपी के रहें नंद कछू इतनो जो दियों घंश्याम कब्रयों की मति बोरी अरे आप मुझे इतना देना कि मेरी मति खराबना हो जाए घंश्याम के प्रती मेरा मन अच्छा बना रहे मुझे आप दान दो या मत दो बस ठाकुर की नजर मेरे अजरिव बनी रहने वही चाहिए लेकिन देखत मोह ही लुटायए दई देखते सब कुछ लुटा दिया ना बची बचिया और चचिया और ना पिछोरी बचिया चचिया पिछोरी बचिया कहते हैं वो ले गाय के बच्चे चचिया यानि जिसमें माखन रखते थे वो भी नहीं है और पिछोरी दुपट्टा पिछोरी भी लुटाए दिया है कि बहुत आनंद आ रहा है अब ब्रिज में बहुत आनंद तो आई रहा है अब भिया कहाँ भयो कि जैसे ही बाबा ने सुचा चलो लाला के दर्सन करते हैं लाला के बड़िया दर्सन किये और आज नंद बाबा और यसुना नंद उस्सो मना रहे है ब्रिज में ऐसा बताते हैं कि नंद बाबा उस्सों जो मना रहे हैं ऐसे मना वो ले कैसे नंदस आत्मज उत्पन्ने जाता हा लादो महामना आहू है विप्रान बेरग्यां सुचीर इती रंग लंक्रता हा नंद बाबा ऐसा अपने सरीव को बना लिये नंद आत्मज उत्पन्ने नंद आत्मज उत्पन्ने नंद बाबा इतना आनंद मना रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि यह लाला नंद आत्मज उत्पन्ने नंद बाबा ने अपनी आत्मा से प्रकट किया हो नंद आत्म जो उत्पन्ने जाता हा लादो महामना ए पूरी दुनिया आज महामना महान समझ रही है कि नंद वावा तुम धन्न हो कि तुमारे घर में संसार का मालिक आ रहा है जाता हा लादो महामना आओ अविप्रान बेद ज्यान बेदों का पाठ हुआ है सुचिरी इतिलंक्रता स्वस्ति वाचन हम पूर्वतम स्वस्ति वाचन हुआ है और अब आनन तो वरस राई था नंद बाबा ने सुचा कि लाला हुआ है हमारे नगर का राजा है कंस चलो एक काम करते हैं कंस को सूचित कर दें और वहां सूचित कर देंगे तो वहीं की वहीं जेल में है एक व्यक्ति है वह हमारे परंशका है वश्देप वश्देप को भी थोड़ा सा बोल करके आएंगे सारे गोकुल में सभी आनंद ले रहे थे सभी आनंद ले रहे थे लेकिन गोकुल में एक व्यक्ति था आँखों से आनंद देख रही थी लेकिन आनंद लेने के लिए वहां पर नहीं पहुंचीं कौन है वो वो है रोहडी जी सारे ब्रजवास यहां ले रहे थे रोहडी जी अपने खिड़की में से देख रही थी अच्छा रोहडी जी आनंद लेने के लिए क्यों नहीं आई अरे इसलिए नहीं आई क्योंकि जिसके पती जेल में हो परिस्तिती खराब हो पती की दुख में हो तो उस इस प्री के लिए शनार्भ नहीं करना और रोईडी के पती जी वस्देव हैं और वस्देव जी जेल में है तो यह तो इसके भाइमानी है और रोईडी जी नंद बाबा के दरवाजे में नहीं आए जब सब कि गोसी लोग मिलकर रखे गए तो फिर ओड़ीजी आई है और नंगद बाबा हम रहाए मत्वुरा गए कंस से कहा कि पुत्र की प्राप्दी हुई है वस्दित के पास में पहुंचे और वस्दित के पास में पहुंचते हैं वस्दित की ओंकों में आशू भराए और जैसे आसू भरे हैं और जब आसू भर जाते हैं नंद बाबा ने का क्यों रो रहे हो तुमारे पत्रों को श्माप्त कर दिया आरे चिंता मत करो मेरे हाँ मेरा जो लाला हुआ है न वो लाला हमारो ना है वो लाला तो तुमारो है बाबा और रोने लगे हान अंद बाबा वो लाला तियारो ना है वो लाला तो हमारो है उसको बडिया उसका ध्यान रखना बडिया सुंदर तरीके से उसको पढ़ाना बडिया माखं कहलाना वो माखन खाने आया है वो लाला मेरा है तुम्हारा नहीं है बाबा कहते है हाँ वस्देव जी वो लाला मेरो ना है वो लाला तो त्यारोई है त्यारोई त्यारी पास में रहेगो जब तुम निकल आओगे गुलाला के ताइं मैं त्यारे पास में भेज़ दूँगो बड़िया सेवा करना और नंद बाबा अपने गोको लाया है तो गहते हैं कंस की मुव ओली बहन थी अच्छा मुव ओली बहन कौन है कंसे निप्रहिता घोरा उतना बाल घातिनी सिशूस चार निगनन्ती पुरुग्राम ब्रचा दिसुः कौन है कंसे निप्रहिता घोरा पूतना बाल घातिनी पूतना कौन है पूतना तो वह है जो दूसरे के पूतों को अपना ना समझे वह पूतना है जो दूसरे के पूत्र को मारे वह पूतना है जो दूसरे के पूत्र को कुछ ना दे अपने पूत्र को सब दे वह पूतना है जो दूसरे को पत्र को देख करके जिसको बुरा लगे वो फूतना है, जो फूतना वालगा अपनी, जो छोटे छोटे बच्चे को परिसान करती है, सामान को छीन लेती है, वो पूतना है सिसुन सचार निगनंती जो सिसु है जो छोटे-छोटे बच्चे हैं कई माताओं को मैंने देखा है कई माताओं की आदत बहुत खराब होती है स्वेहम के बच्चे को तो बड़ा प्यार करेंगे चाहे वो बच्चा गंदा बहुत हो सामने वाले का बहुत सुंदर भी है लेकिन उसको मारेंगी पता चला कि आराम से चोटिया ही ले लेती हैं हाथी मसक देखने आज जो बच्चा बोलना नहीं जानता हो रोएगा अरे कई कई जगे तो देवरानी जिठानियों में भी होता है अगर देवरानी जी का बच्चा है और जिठानी का बच्चे कभी परिसान करता है तो देवरानी जी भी क्या करेंगे आपस में जाएंगी और बच्चे कान को आड़ देंगे चोटिया ले लेंगे और थोड़ा कौन है जो दूसरे बच्चे को जो अपना ना समझे वह पूतना है कि सिसुन सचार निग्णंती पुरुग्राम ब्रजारिसु एए ब्रजदाम में पुरुग्राम पड़ता है वहां की पूतना है आईए कंस के पास आई अरे भीया अरे भीया कैसे हो बहुत टीक है पूतना ने कहा भीया तेरी बहें जिन्दा है क्यों टैंसल ले रहे हो क्या टैंसल है बोले बस मुझे तो वह काले का डर लग रहा है ना जान पूतने दिन होगे जनम वहें जनम भै एक माय है गाओ टैंसल में बोजन भी ना कर रहा हूं मैं अएसे तो दूबलो आजाओंगो मर जाओंगो मैं बहनने का मैं तेरे काम आ सकती हूं मैं करूंगा तो कहा काम कर सके तेरो मोड़ा तो ऐसा लग रहा है को को देखती डर पूतना ने बढ़िया सुन्दर भेस बना लिया बढ़िया सुन्दर है कि अब कंस ने का कैसे मारेगी कैसे मारूंगी कि अहो वकियम इस तन्य काल कूटम जिंधा साया पाप या यतात्व साध्वी मैं कैसे मारूंगी मैं अपने इस तनों पर काल कूट जहर लगा लूंगी और चोटे चोटे अहो वकियम वकी बन जाओंगी अओ वकियम इस्तन काल कुटम इस्तनों पर काल कुट जहर को लगा करके छोटे छोटे वच्चों को पिला देंगे मर जाएगो छोटने एक सो छोड़ा एक सेकंड में ही तो वाको धार जाएगो जिन्धा सया पाय ये तत्वि साध्वी में संदर साध्वी का बढ़ी संदर सा भेज दरके में जाऊंगी अब बढ़ीया संदर लंगो सो घूंगट डालो हमारे बरज में बहुत लंगो घूंगट चले जो घर में बहूर है जेट के ताएँ अपनों से बड़ों के लिए हमेशा ही घूंगट डलो रहे यह मर्यादा है मर्या देते हैं पर्दा है पर्दा करो अच्छी बात है नजरें को जुकाएं हैं गर की वहूप की नजर जुकना चाहिए पर्दा हो या ना हो बाग के वहरी को भी पर्दा कभी कभी लगता रहता है पर्दे में बैठे बैठे क्यों न मुश्कुराएं अरे आ गए तेरे दिवाने जरा पर्दा हटाएं मैं भी तो आया दो कदम मैं भी तो आया दो कदम जरा तुम भी बडाएं आ गए तेरे दिवाने जरा पर्दा हटाएं इस साबरे के मल में यही एक है वो आसाँ मैं भी तो आया दो कदम मैं भी तो आया दो कदम जरा तुम भी बडाएं आ गए तेरे दिवाने जरा तुम भी बडाएं आ गए तेरे दिवाने जरा तुम भी तो आया और देखिए इसलिए पूतना ब्रज में आई बईया के काम के लिए कहते हैं जो भी एक माय का बालक मिलता है फुतना पकड़ करकर उसको मार देती है मार देती है और पुतना मार रही है बहुत बच्चों को मार दिया और बाद में सीदे नंद बाबा के महिल के पास में पहुंच जाती है और जैसे मेल के पास मैं पहुंची पुतना तो भीड बहुत थी बहुत भीड थे और पुतना ने पूछा भीया यहां क्या हो रहा है अरे गोपी तोकों पतों ना है नंद के यहां पर लाला हुआ है चोरा भयो है बई के उत्सो चल रहे हैं अच्छा उत्सो चल रहे हैं अच्छा ठीक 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 के और फिर पूतना अंदर पहुंची लंबो घूंगट डालके रखा है कोई पहचान भी न परो और पूतना अंदर गई तो पूछा यह सुदा कहा है यह सुदा को बुलेए अब किसी के घर में कोई उत्सा हो कोई भंशन हो कोई साधी हो कोई जन्वोस हो तो रिष्टेदार बहुत आते हैं कि तो पूराने रिष्टेदारों को नहीं पहचान पाते हैं भूल जाते हैं हो ह। कि कि अब यह सुदा आढ़ा पूतना से बैले पूतना ने कहा को अरे ययसोदा तो ने मौक को पहचान ना यह सुदा ने छमा करें वहन मैंने तो को पहचानो ना है हाँ काय को पहचानेगी तू जो नंद वाबा की पत्नी है खापी के बढ़िया हाथी खट्टे है गई ना पहचानो मैं त्यारी बच्पन की सहली हूँ अब यह सुदा को काम था बोले हाँ ठीक है बोले बस लाला की दर्सन करवे किताई आई हूँ तो यह सुदा ने कहीं दिया ठीक है लाला पल्ली में सो रहा है जाए दर्सन कर लीजिए जुला लीजिए और बदाई तो होई रही थी लाला जायो है यह सुदाने लाला जायो है यह सुदाने लाला जायो है लाला जायो है लाला आयो है और जबू पुतना पलने की पास में पहुंची और जैसे पहुंचती है लाला को उठा लिया और जैसे पूतना ने लाला को उठाया लाला ने नेत्रबंद कर लिये नेत्रबंद कर लिये इसके तीन अर्थ है संतों का भाव है कि ठाकुर जी ने इसलिए नेत्रबंद कर लिये क्योंकि देखो तो कैसी है एए पूतना मैं तो ब्रज में मांखन खाबे के ताई आयो हूं और एप पूतना मुझे बिस पिलाने की लिए आई यह इसलिए नेत्रवंद कर लिए दूसरा भाव यह है बोले ना जी का ध्यान ही क्या बोले बोले ना जी ए विस तो पीने का काम आपका है विस आप पी जाओ दुख धम पी जाएंगे और तीसरा भाव यह है कि अनिया ने सुचा चलो ठीक है पूतना है तो मेरी मौसी और मौसी मा होती है चलो जो गती असधा को देनी है वो गती इस पूतना को भी दे देते हैं है कनया करणा निधान है कि अब पुतना लेकर के आसमान में उड़ गई कि आसमान में लेकर के उड़ गई अब पुतना सोच रही है बहुत देर है और ये तो काल कूट में से दो मिट में खेल हो जाने चाहिए अभी तक नहीं मरा और जब कनिया पूतना के प्राणन को खीचने लगी पूतना पर चिलाने लगी अरे कनिया छोड़ अरे कनिया छोड़ कनिया कहते हैं मैया या तो मैं पकड़ता नहीं हूं और पकड़ता हूं तो फर छोड़ता नहीं हूं मैया वो को पकड़ वही आवे छोड़ वह नहीं आवे अज छोड़ने वाले नहीं है और कनिया ने फिर दीर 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 उस पुतना की आत्मा के लिए खीच लिया है और पुतना का दहांत हो गया है अब या पुतना का बद हो गया पर उसमें से जोती निकली बगमान में बिलिन हो गई अब या अब यहां अब यहां पर मियां को पता चलता है और मियां को जैसे पता चला कि वह गोफी जो आए थी उसने लाला को उठा करके चली गई है मियां रोने लगी मियां रो रही है अरे अरे मेरा लाला कहां गया मेरा लाला कहां गया मेरा लाला कहां गया है अरे मियां अरे यह सोदा त्यारी सहीली आई थी तुई तो कह रही थी भच्पन की सहीली है वा ने लाला के दर्सन किये और करवे केताईं वहीं लाला को ले करके चली गई मियां रोते रते हुए नीचे गिर गई और सोच रही है कह रही है अरे मेरी आखों का तारा कहां गया मेरे लाल को किसकी नजर लगई है मेरे मेरे लाला को किसी ने जादू तो ना कर दियो है मेरे जीवन के प्राण को किसी ने हर लिया है बाबा नंद बाबा बाबा मुझे मेरो लाल चाहिए मुखों और कछू ना चाहिए चाहे मेरे प्राणन खूं ले ले, मेरा सब कुछ ले ले, लेकिन मेरे लाल को ला करके दे दे मैं आवह अद्रो रही है, अभी तो लाला की सेवा भी नहीं कर पाए और उन दो फैर के समय ब्रजवासी सुवेरिस भी नहीं मतुरा जाते हैं कंस को दूद का टेक्स देने के लिए और जब बापसी में आए, तो मार्ग जाम था, ब्रजवासी चर्चा कर रहे हैं, आंधी आई नहीं, तूफा नायों नाये, बारिस भही नाये, पर ए रस्ता मार्ग जाम कैसे है गओ, ब्रक्ष कैसे किर गए, बंदो पूतना कितने किलोमेटर की थी, पता है, अठारा किलोमेटर की थी, इतना लंबा विसाल सरीर था उसका, और सारे ब्रज में कनिया को ढूण रहे हैं, हर घर में, सारे ब्रजबासी निकला आए, घर घर में ढूण ढूण रहे हैं, कि सारी जगे पर खोज रहे हैं कनिया नहीं देखे मिया से कहां मिया कनिया तो कहीं नहीं देखे सारे अब तुम मत्रा जाना पड़ेगा मत्रा साइट ही देखना पड़ेगा पतों आएं कौन थी त्यारी सहेली बाके घर पर चलते हैं यह सुदा कहती हैं वाद सहेली को तच्छु पतों आएं कौन थी कहा नाम है कहां पर आई थी बर्जवासी नहीं ने देखा यह मारग है लेकिन यह तो किसी का सरीर लग रहा है अरे आज यह पूतना धन्न हो गई है किसी के हिर्दय पर काम नास्ता है किसी के हिर्दय पर राग नास्ता है किसी के हिर्दय पर कुछ ना कुछ नास्ता जरूर है आज यह पूतना धन्न है कि आज इसके वक्षस्थल पर संसार का मालिक नाच रहा है संसार का मालिक खेल रह पूतना अरे इसके वक्षस्तल पर इसके सेने पर यह कनिया किलकोली कर रहा है खेल रहा है अब यह अनंद बावा बगर सब लोग आ गए कनिया को नीचे उतारा अरे लाला यह तो पूतना है पूतना आई थी हew like a nd, भूलें पूतना को कैसे क्या आलब करेंगी तो कहते हैं इससरीर सब्सक्राइब जिए बीज में गाम है घयो यह हग्रे यहां घ्रस्ट में गानगरे कानपुर में वड़ गीना नाकपुर में जान फ्र उत्र-देश में नहीं वह नहीं कानपुर की जो दूरी कि अपनी उंगली को ऐसे करके लगाओ इस कांसे लेकर किया आपकी नाग तक कि अभी मतलगाओ घर पर लगा लेना और पूत्ना को पैर अलग किया एक और जैसे ही पूतना को जलाया है तो कहते हैं पूतना को जलाया तो सुगंद निकली उसमें परक्षित जी कहते हैं कि हे भगवन पूतना तो राक्षसी थी तो दुरगंद निकलनी चाहिए थी पर सुगंद क्यों निकल नहीं है सुगदेव जी कहते हैं कि जिस इंसान के लिए भगवान इसपर्स कर लेते हैं उसकी दुरुगंद को ले लेते हैं और अपने सरीर की सुगंद उसके अंदर भर देते हैं इसलिए पूतना के सरीर के अंदर से सुबंद आ रही है चंदन की खस्व हुआ रही है अब भीया लाला घर पर आए अग तो बरजवासी क्या कह रहे हैं जुग जुग जी बेरिया सोदा मैया तेरो लह लेना जुग जुग जी बेरिया सोदा मैया जुक जुक जीवे रिया सुधा मैया जुक जुक जीवे रिया सुधा मैया तेरो लगे रिया हरी बहुँ जैहो आली से वबने खरीम से जैहो जुक जुक जीवे रिया सुधा मैया तेरो जलना जीवे रिया सुधा मैया तेरो लगे रिया बड़ भागिन तू मात्य सुधा ऐसो सुधेन जायो बड़ भागिन तू मात्य सुधा ऐसो सुधेन जायो पूरन ब्रह्म जगत को स्वामी मैंने गोध किलायो जाको लाड जुला पेपा लेना तेरो लेना लाड जलावे पर लेना तेरो लेना तेरो लेना मैया तेरो लेना तेरो लेना ओ मैया तेरो लेना जुग जुग जीवे दिया सुधा मैया तेरो लेना जुग जुग जीवे दिया सुधा मैया तेरो लेना अरिबो! यहो! टिनारे! टिनारे! अरिबो! आरिबो! टिनारे! चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक-चुक- दन गडी जब हो पे सोधा मैय कह कर बोले दन गडी जब हो पे सोधा मैय किर बोले देखो वो धन गडी कब आई परकिन किसी-का थोड़ा पेहली बार माही jak बोलता है तो अच्छा लगता ए इक ही लगला आपका लाला ने क्या वोला नहीं है बुलाए कि नहीं? तो तो नहाद उड़ाओ पकड़ बाबा की जिम्गरिया . बीरोरलीना – अबिया पीलोर लीना बाबा की अपने पिता की उमली पकड़ करके चलता है कि नि में ? आपको आपका बेटा भी नहीं पकड़ेगा पर उंगली हाँ दूपर करो पकड़े बाबा की उंगरिया मेरो ललेना ओ ते रोले लेना हो मई आ ते रोले लेना चुग चुग जी मेरी आजोदा मेरो लेना अ यह देखें एसा यह नहीं है कि खड़े हो करके आखनी आए उनने लित करें अपने इपनी जगह पर भी कर सकते हैं हम आता है नहीं तो नहाद उपर कीजे कर सकते हैं हम आता है नहीं अभक्ति में देखने राजे एक के दागे एक गंड लते लें। त्के ठाकोर जी किकता है आपकों रहा लोड़ आपकों प्यान झालो है पिराध जो कि जो कि अ जुग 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 जीवेगी अफू तापी आफिरो नने जुग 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 बोलना ची आए मैया बाहर आई मैया ने का लाला के दर सना कराऊंगी बाबा ने का आसा लेकर बड़ी दूर से दर्शन करने आयो आसा लेकर बड़ी दूर से दर्शन करने आयो कर बड़ी कोर से खर्शन कर देड़ा तेरो क्रिष्ण जगत को सामे मैंने गोदि खुलायो मैंने गोदि किलायो तेरा लाड़े लड़ा में लड़ेना आझ जोड़े ली गोदि घुलायो मेह तेरो लाड़ेना गोदि किलायो में अधिना जगत्रिक की बेरिया शोधाविया खुलायो मैं शंघुडुकी बेरिया सुधाविया अजराओ भूपर करकें कि अभी पहुंत नानन दाने वाला है तो बभाई में भी संभलत होना है तो बिभाई में तो नाचा जाता है जूमा जाता है तो नाचा जूमा एसने सभी के हाद पर हरीवो किघा सकता है कर दो कर दो तो जब भोले नाची आये जब भोले नाची आये तो मिया ने क्या खाँ दर्सन ना कराउंगी दर्सन ना कराउंगी आप देखिये भोले नाची नहीं आये कहा कि दर्सन ना कराईगी मिया मिया ने का ना तेने अपनों देखो है कभी सीसे में देखो है कि ना देखो कि हमारों मौडों कैसो है एक वार सीसे में अपनों मौडों देख ले सपदों चल जाएगो कि तु अपनों मौडों देखो तो स्वेम डर बजावेगो मेरो लाला तो छोटो सो है मैक्स तो है डर जाए रो ना दर्सन ना कराओंगी ना कराएगी ना मैया तु आगर मूख हो दर्सन ना करावेगी तो मैं यहीं बैड जाओंगो धूनी रमालों को मैया ने कहां कि तू बैट जाएगो धूनी रमालों तो कहां करेगो दर्सने जाएगे हां मैया तेरो लाला तेरो छोटा नेक्स तो बढ़ो यह जाएगो और बढ़ो है जाएगो तो बाहर आवेगो अगर ऐसो है जाएगो तो मैं अपने लाला को बाहर निकालूंगी ही नहीं अंदर ही अंदर रहेगो बोले नाचनी का मैया अभी ना निकालेगे पड़ाई के लिए विध्याले के लिए तो भेजेगी के ना भेजेगी अग्या कि जा दर्वाजे से ना निकालेगी तो मैं बाबा केते मैं बहां भी आजाओंगो बाबा ने का तो चलो जब विभाए होगो तो बराब लेकर के जाएगी कि नहीं जाएगी मिया ने कहा दारी के अगर तू बैठर है वो तो लाला की बरात निजावे की बरात आवेगी लड़की वाले ही आजाएगे और साधी है जाएगे लेकिन लाला के दर्सत नहीं कराऊंगे मिया ने कहा चू मांगे सो लेले बाबा हो जन कहा कराऊं चू मांगे सो लेले बाबा हो जन कहा कराऊं ती रो देव डर्व गुबावा पालक में न दिखाओ, मेरो छोटो सो ललनेवा, मेरो छोटो सो ललनेवा, मेरो ललनेवा मेरो ललनेवा, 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 मे जोर से बोलना पड़ेगा जोर से बोलो बोलो राधे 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 हाथ मत उठाओ पूरे पूरे उठाओ कुस्ति नहीं करना है कही माता है तो कुस्ति कर रही है एक साथ में उठाओ जोर से बोल करके एक बार और बोले लाला के लिए सब गोप्याओं ने जुग जुग जीवेरी यसोदा मिया तेरो ललना अब बाबा इसे मिया कहती है दर्शन ना कराओं भी माया काल डरे या में एक दर्शन मैं तो पाओं वो मेरे भगवान है अपने लाल में तो आपको नहीं दिखा सकती हो मिया नहीं नहीं और भोले नाज जी को जब लगा कि ये दर्शन ऐसे नहीं कराईगी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा तो कहते हैं भोले नाज जी के साथ में भोले नाज जी के एक बढ़िया मित्र हैं का गोशन डी जी जी वो भी बढ़िया इनके सिस्वन करके आये थे नोनों लोग चले गए अब यहां बापस चले गए तो कहते हैं आसे सुर महादेव के मत्रा के पास में पढ़ता है भूते सुर के पास में नाम सुनाओगा भूते सुर महादेव इस्टिसन भी पढ़ती है बोले नाज जी जाकर के महां बैठ गया हम और जैसे बोले नाज जी यहां से गए बहां बेटे समाधी लगाई कर नया की समाधी खुल गई कर नहीं रोने लगे कर नहीं हो रहे हैं यह उपने हैं है मिया सुछ रही है यह लाला चुपना हेलो बहुत देर है गई का मात है मिया को याद आया मुखू तो ऐसो लगे के जो बाबा आयो वही कच्छु जादू तोना कर गयो तब से बाबा गयो है तब ही से मेरो लाला रो रहो है सखियों को बुलाया गोपियों को बुलाया जाए बाबा को ढूड करके बुला करके लाए और सखी गई बाबा उसे कहने लगी कि चल रे योगी नंद भवन में तुहे मात यसोदा बुलाई रही बाके लालाखो नजर लगी है नेके राईलों ने करे बावे बाके लालाखो नजर लगी है नेके राईलों ने कर बावे चल रे योगी बड़ा अच्छा योगी है योग के द्वारा कनिया को रुला दिया तो इमात यसोदा बुलाई रही बाके लाला को नजर लगी है ने किराई लौन कर बाबे लाला को नजर लगी है बाबा ने कहा अपने चिला से काक बुस्र ने बुले काम बनिया रही चिला चल थैला उठा ले वस्ता उठा अब वहां गए है अब वहां गए तो मिया ने कहा नहीं दो बाबा नहीं आएंगे एक बाबा आएगा अंदर पहले में दर्सन कर लूँ तुम्हारे लिए करा दूबार अंदर गये और यहीं बोले नाज जी और काग भोशन्डी यह राम जी का अवतार हुआ था तो वहां भी दर्सन करने गए थे अब भॉले लाज जी अंदर अब भोले नाज जी झी जैसे ही अंदर गया और लाला की पलाओं भो देखांबी लाला रो रहा है कि मैं दौस्त माता हो पूंगे में स बी करनला थे इस भी टो रिगा ठीडRIS को छेला आईगा तब तो पंचांग डेखेंगे मैया ने जुम ता अचा छेला को लाना पड़ेगा कि पोलिघिक है चेला कुछ लाते हैं प्रुखा गुसंडी जी अंदर लाला रो रहे थे मिया के हाथ में जैसे लाला आए तो और रोए और जैसे यह बाबा ने लाला को लिया लाला के दोनों चुरण के रिए मस्तक से लगाया और लाला चुप है गए और जैसे चुप हुए लाला बाबा ने बढ़िया दर्शन किये महिया कह रही है ये बाबा नो जादू थी हो जो कैसे चुप है को लाला दी अभी शी बदमासी करने लगो दर्शन हुआ पर तो ये सुदा जी कहती है की रहे योगी नंद भवन में ब्रज में वासो की जो जब जब लाला को नजर लगेगी तब तब वासो की जो तब तब दर्शन दी और उसके बाद बंदू लाला थोड़े बड़े हो गए हैं अच्छा एक बात यह बताओ भगवान का बाके विहारी नाम क्यों पड़ा इस बाके विहारी नाम देखे बाके का अर्थ होता है टेड़ा बाके का अर्थ क्या होता है टेड़ा और विहारी का अर्थ होता है बिहार करने वाला जो सभी के दिलों में बिहार करें वो बिहारी है जो सभी की घर में बिहार करें वो बिहारी है एक बार की बात है महराश्ट में मनमाड के निस्तरणिसाहिं के पास में बैजापूर के पास में जो खंडाला पड़ता है कि वहां पर एक बार कथा हुई तो लोगों ने एक दिन सुना दो दिन सुना त्रिशन दिन आए मैरे पंड़त ब्रामर्वों से मिले महाराज से एक बात आप बोल दो आप लोगों मिलने देते नहीं बोले क्या बोला है बताइए बोले महाराज से भी बोलूगा अंदर गए आए महाराज आपसे एक बिंती है बहारी की जहमत बोला करो बहां के लोग ठीक नहीं है कहां के विहारी बहार के विहारी की ज़ए को बोलते हो मैंने कहा ये विहार का विहारी नहीं है ये तो जगत का विहारी है सब के दुखों को हर लेता वो विहारी है कई लोग कुछते हैं ठाकुर जी किसको बोलते हैं ठाकुर लोगों को बोलते हैं कर लोग कि इस् सोचते की कि जो हमयरे कई महाराज्य मे COR थाकुर। आणनलेट तॉधा कुटा कर जी देव कहले निंतर एक भीक्राइश कि तुक्रजी सबण्रीं किया जो ठाकूर का सुरूप बन जाते हैं वो ठाकूर हो जाते हैं इसलिए ठाकुर लिखते हैं अब यहां पर कनियान अग बड़े हुए बाग के वहेरी नाम की ने ने पहली बार जो इस्तनपान कराया तो कहते हैं मैजा ये सुदा ने चेड़े होकर कि इस्तनपान कराया पहली बार पहले क्या हुआ मैया ने पहले लाला को हांक में लिया मैया सोचने लगी मेरी उमली कठोर है और यह लाला का सरीर कौमल है और अगर मैंने उमलियों में लाला को लिया तो मेरी उमली लाला के लिए दर्द करेंगी वी इसलिए लाला के लिए चोकी पर लिटा करके और मा येसुदा ने टेड़े केसं तन्पान कराया उसलिए उनका नाम कर गया था देड़ा एसलिए तेड़ा सा मकुट सर पर रखा है किस आधा से इसलिए बागे नाम पड़ गया कि तभी से विहारी हो गया तो फिर घर में बढ़िया क्या हुआ कि मिया घर में काम कर रही थी तो मिया ने सुचा एक काम करते हैं अब लाला के लिए सुला देते हैं तो बैल गाड़ी थी एक बैल गाड़ी में अपनी साड़ी को बाहना दिया पहले माता है साड़ी में ही लाला को जुला दी थी इस पलले मले अनले पलले नहीं ते तो पहले माता है साड़ी बान करके जो सुलाती थी लाला के लिए तो बेल गाड़ी के नीचे मैया ने अपनी साड़ी को बान दिया है लाला को सुला दिया है उस बेल गाड़ी के उस बेल गाड़ी के ऊपर छाज रखा हुआ है माखन रखा हुआ है बड़ी अबरतानों में बड़ी रखे रखे है बूद रखा है बेल गाड़ी के दो पईये हैं दो पईये कौन से हैं बीच में जो छाज रखा हुआ है वो एक परिवार है वो बच्चे हैं और बेलगाड़ी क्या है बोले बेलगाड़ी ठाकुरजी है जो चला रहा है एक मात और यहां पर है कि छाज उपर है और कनिया नीचे है यानि कि रस उपर है कनिया नीचे है पहले रस आपको देंगे ठाकुरजी और जब आप में रस आ जाएगा जब आप उस रस को पीना प्रारम कर देंगे जब आप उस रस't को घोरके अपने अंदर ले जाएंगे और जब रस को ले जाएंगे तो नीचे बर ठाकुरजी न Mahar रस't पियंगे तो बाद में ठाकुरजी का दर्सन होना ही है तुझ ठाकुरजी का दर्सन होगा तो हमारा कल्यारा हुज़ा को है है तो दो घंटे से गीत गा रही है दो घंटे से दो घंटे हैं गे और मिया मों को बिलकुर ध्यान ना दे रही कहते हैं तभी कंस ने एक देद को वेजा उस देद का नाम था सक्टा श्रुक में आया बैल गड़ी में आगया और बैल गड़ी में आकरके कहता है कनिया रामराम कनिया ने कहाзд मामा जी राम राम आगये कुलें हाँ आगे लिए खूब सो रहे हो अब नीशो पाओगे अब कुत मरने वाले कनाया ने का कौन मरने वाला है कौन सोने वाला है यह थोड़ी देरबाद पता चलेगा लिए कजन्या ने कहा कियो ते स्थियो अपनों एक पैर बहुत लम्भों कियो और लम्भों जैसे ही कियो बेल गाड़ी में जैसे ही जोर से इसपस किया आपने पैर का पैल गाड़ी ऊपर चुली गई बहुत उपर और जाकर कर नीची आई धड़ामी से तूट गई गिर गई गई और मैया ने देखा मैया ने सुना एक बात बताए माँ और पुत्र का बहुत अच्छा कनक्षन है किसी की भी माँ फूरे ग्रे काम में कहीं भी लगी रहे चाही कितने दूर रहे अगर उसके पुत्र को भोक लगी हो पुत्र रोने लगाए माके कानों में आवाज पहुचे या ना पहुचे लेकिन मां को अहसास हो जाता है कि मेरा लाला रोने लगा है इसलिए मैया को अहसास हुआ मैया दोड़ भी आई लाला को क्या हुआ क्या हुआ लाला रो रहा है और मैया ने जीए दिख़े बैलकाडी कर्सों तूट मैया उन्हें का ते लाला तो जादूगर है अरे तेहारे लाला ने इक पैर लगो तूट गयो बेलगाणी में मार दियो वेल welding तूट गई जाए के ऊरी लाला नहीं चोट चोड़ा कैसे बढ आун किसे लिंक है जाएगों ही और लाला को लिया है कि बाबा कहने लगिए जब से लाला आया है कुछ-णकुछ से खरावी खराव हो रहा है अच्छह तो कुछ हो इनिद्धा है अज भाँ प्लब राला का नाम करना चाहिए है इंसान के 16 संस्कार होते हैं किस पुरुस के लिए सोला संसकार होते हैं, इस तरीके सोला क्या होते हैं, संसकार, देखे, एक बहुत अच्छी बात है, तो पुरुस के लिए सोला संसकार पूरे ही करना चाहिए, तब मुर्टू होगी तो मोक्ष की त्राप्ती होगी और हम अगर यह संस्कार पूर्ण नहीं करेंगे तो मोक्ष मिनने वाला नहीं है और इस्त्री के 16 सिंगार आवस्चक है अगर स्वागन इस्त्री का दिहांत होता है तो कहते हैं इस त्रीकों अर्फी पर रखने से पहले पूरा शिंगार किया जाता है पूरे शिंगार किया जाते हैं तो कि 16 संसकार आवस्चक है तो पहला संस्कार गरवाधान संस्कार दूसरा पुन्सवन संस्कार तीसरा जातकर्म संस्कार चौथा जन्म संस्कार पाच्मा नामत्रन संस्कार शीमं तो नयन संसकार उप नयन संसकार यगव पबीद संसकार चारू केसी संसकार अन्य प्रा साकरन संसकार फिर कहते हैं पाणि ग्रह संसकार और मृत्तु संसकार और इसमें कहते हैं गुरु दीक्षा संसकार सरस्रिष्ठ माना गया है जब तो गुरु दीक्षा हम नहीं लेते हैं तो कोई दान, कोई पुन, कोई जाप, कोई तफस्या करने का फलपराप्त हमें नहीं मिलता है इसलिए गुरु दीक्षा लेना बहुत आवश्चक है इसलिए गुरु दीक्षा हम हमेशा लेना चाहिए, हर इंसान को लेना चाहिए गुरु दीक्षा के भी कई अर्थ होते हैं गुरु दीक्षा पहले तो एक गुरु से लेना चाहिए दूसरा, तीन साल में गुरु का दर्सन करना आवश्चक है अगर किसी के गुरु का देहन्त हो गया हो तीन साल हो गया हो तो चौती साल में दूसरे गुरु को भी बना लेना चाहिए जिस प्रकार एक कन्या का विभाय किया अचानक उसके पती का देहन्त हो जाता है तो उस कन्या का हम क्या करते हैं उसकी विदा करा देते हैं बैसे गुरु दी मंत्र भी हम फिर दुवारा ले सकते हैं लेकिन चार साल बार लें चौथी साल में लेना चाहिए पानी प्यों जानके गुरु बनाओ जानके और उसके बाद नामकरण के लिए बूले सबसे पहले गुरु जी के पास है वर शश्ट जी के पास है अब यहां गुरु जी ने का बोले ठीक है नामकरण संसकार तो कर दूँगा लेकिन तुम्हारा कहां भूस्दो करना हुद्सों नहीं होगा एक कांत में होगा गौसाला में करें कि नाम करन संसकार बोले ठीक है गुरु जी आए तो ये सुदा ने और रोईडी जी ने आपस में बात की कि ये तो चेक करना पड़ेगा कि गुरु जी कैसे है जानते हैं कि नहीं है अब भीया रोईडी जी ने ये सुदा के लाल कनिया को लिया है और ये सुदा ने दावु बलराम की को लिया है गौसाला में पहुंचे स्वस्ति वाचन पुर्वकम स्वस्ति वाचन किया गुरु जी ने और स्वस्ति वाचन करके और गुरुजी ने सबसे पहले बला धिक्याद बलम विदू हूँ बलराम आहा जो बलों के वलसाली है जो नाग सेस अवतार है उनका नाम बलराम है लो जो लक्षमण जी के अवतार है जो लक्षमण जी का सुरूप है उनका नाम बलराम है बला धिक्याद बलंविदू आया में ही रोहिणी पुत्रह सू हिर्दो रमयन हिर्दई और बला धिक्याद बलंविदू बलनाम है अच्छा दाउ दाउ कैसो नाम रहेगो बड़िया नाम रहेगो दाउ कनिया से बड़ो है तो दाउ भी रहेगो और कनया को जैसे ही गुरु जी ने देखा और जैसे ही देखते हैं गुरु जी देखते रहे देखते रहे देखते रहे गुरु जी कनया को देख रहे कनया और गुरु जी को देख रहे मिया ने का यह सुझा ने गुरु जी क्या हुआ अरे कुछ नहीं अरे मिया मिया तुम्हारा लाला तो नारायन है नारायन और जैसे नारायन का कहा ना कनया ने अपनी आग दिखाई क्यों रहे कि अगुरु बनकर क्या आया है अरे मेरे नाम करने के लिए आया है कि मेरी पॉल पत्ति खोलने के लिए नामकर को पल्ति प्रति मेरी क्यों खोर रएख अगर मैया को पतों चल जाएगो कि मिरू लाला भगवान नाराइडे तो मैया मुख कहा करेगी तुम्हें पतों नाएं कहा करेगी मैया मुख को अलवारी में बैठाल देगी सुवे साम चरोणियों को भोग लगा देगी गेट बंद कर देगी और मैं जा जिस माध्धम से आय पिर हे और हां पर गुरु जी ने फुरा सब को चेंजी कर दिया नई नहीं नहीं है यह क्या है फिर है तो फिर यह वरचा और समों घूड़ए अरे नयारायन के जैसा इसमें चहरा दिख रहा है नारायन के बढ़useum लगव आ है इसलिए इसका नाम नारायन है अच्छा मिया गुरुजी गहते हैं दिखिए इसका नाम है कृष्णा जो आकृष्ण है उसका नाम कृष्णा है मिया ने कहा अरे इसका नाम कृष्णा यह ठीक नहीं है अच्छा नहीं लेगेंगा तो गुरुजी ने कहा इसका नाम है रंग पलता नम तुम तूसरी तो जाएगे ऊशुतक्र नांसरी अच्छा तो यह तो आम पर दारे से अच्छा प्रनसंस कार हुआ और उसके बाद में बंदू कनिया थोड़े से और बड़े हैं और जब कनिया और बड़े होते हैं तो बंदू कहते हैं कि और जब कनिया नेक्स से और बड़े हुए तो कहते हैं कनिया एक दिन की बात है कि कंस ने एक और मामा जी के लिए भेजा और उनका नाम था तरणाब्रत अब तरणाब्रता है एक आयो आंधी के रूप में गोल-गोल जो आंधी हो वे जो मार चप्रेल में जो गोल-गोल आंधी आवे वही तरणाब्रत है और तरणाब्रत आयो अब मैया दिखो लाला के लिए मैया गोदी में लेकर कोई खड़ी थी अब लाला ने सोचा कि मैया मुखों जब तक नीचे उतारेगी ना आए जब तक तरणाब्रत का उधार ना पर पहुंगो लाला ने कहा कियो अपनो बजन बढ़ा दियो और बजन बढ़ा दियो तुम मैया को बजन बहुत लगने लगो हाथ दर्द करने लगो मैया सुच लिए हाथ कहा बास से दर्द कर रहा है पतों आए ऐसो तो नाए कि लाला के लिए कुपच हो गई हो तो साइद ऐसा तो नहीं है कि लाला को बहुत देर से लेकर के खड़ी हूं साइद जही बज़े से लाला को लिए हूं गोदी में है लाला साइद जही बज़े से मेरो हाथ दर्द कर रहा हो गयो लाला को नीचे उतार दियो त्रना वृतायो लाला को उपर ले गयो दो चार हाथ हुए लाला ने एक हाथ का प्रहार किया तरुना मृत को उधार हुगया उसमें से जोति निकली भगवान में विलीन हो गई आज तो वाबा ने पढ़त कर लिया के आप तो गोकल में नहीं रहना है भूले कहा है भूले आप लोग में ब्रतबन जाएंगे सभी भर्रजवासियों को ले करके और गोकल से ब्रतबन के और जा रह Thousand आएए हुम सभी लोग में ब्रतबन चलते हैं ब्रिंदावन चाऊंगी जरा चल के ब्रिंदावन देखो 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 और देखिए और जैसे ब्रिंदावन में गए है तो आज भगवान लड्डू के रूप में मिले है आज भगवान लड्डू कोपाल बन चुके है हमारे बीच में लट्टू को पाल आ रहे हैं भण होगाद आये उनुका पूजा करते हैं स्ट्री रादे जूला जूल रहे होगे राधा प्यारी जूला जूला जूलाधा प्यारी बागोवान जूला जूला रहे हमारे भीच में ठाकुर जी आया है तो आपको उपर किकर करके जुआ जाओ जुआ पूजा करना चाहे है माराजी पूजा केजिए ठाकुर जी जाओ अखिया उड़ी कि दिया जिदे बाद मालना आजपजी देशिया आज़े बाद आज़ा तेनो अखिया उड़ी कि दिया आज़ा तेनो अखिया उड़े कि दिया अखिया उड़ी कि दिया जिदे बाद मालना आज़ा तेनो अखिया उड़े कि दिया आज़ा आज़नो अखिया उड़े कि दिया जिदे बाद मालना आज़ा उड़ी कि दिया इना आज़नो अखिया उड़ी कि दिया अखिया उड़ी दिया दो तो ज्योड़ द शूड़ द शूड़ मैकमा अटा शुड़o अहएबा सबस्क्राइब अरिवो स्रियान है स्रियान है कि ले दे रहा है को टिड़ा सुर्णी कई और आंगे आगे कईया पीछे पीछे गवार पीछे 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 चोठी जोटी घई आ चोठी जोटे ंग कि दाने! आप लोग खुल मस्ती से नरतनी कर रहे हैं आप लोग मंगवान की जो मस्ती होती है वो आपने उपर चड़ाईए पहले तो क्या हनिवो हो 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 अपकर रहे हैं हो रहे हैं ये लिग में आ रहे था ये आपकर रहे spaghetti चोटी चोटी गई आ, चोटी चोटी गई आ, चोटी चोटी गई आ, चोटी चोटी गई आ, चोटी चोटी आ, चोटी चोटी आ, चोटी चोटी आ, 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 चो अजका वेगई हां दूद्ध पी वेगवाँ अच्छा एक बात बताईए कौन अपने ठाकृजी के लिए माकर खिलाना चाहती है चाहती है तो ताली बजाओ सबस्क्राइब लेखाँ जोटी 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 कर दो ठो दो और जन्ट नो और न का प्रेंज को पहाँ है कर दो कन दो ॠी ना टिस वक वह में को भूब अजिवाँ! और क्या देखे तू माने मिं ज़ाओ तो पे बली हारी ओ तेरे मोटे पुर्ज क्योंटे, UP में तो पे बली हारे hits मेरे ओ नुदि क्रिवाल्ऑ भगवान पे पले हार कि स्कों होना है हमारे भाई लोग हां दूपर करिये शमिके हाद लेपर लूपर होना चाहिए हरिबो कर दो तेरी ना, तेरी ना, तेरी ना, रपकर रभभीन त, नहीं ओरे ना, पूरे ना, निक तागवाला, आदे दूरं मनिया, तेरे मोटे, मोटे बोटे यहादे जाउ तोपे भले हादे आलकाता, बालकाता, बालकाता दीजिटा उजाइ एंपना आणा आणादाइ में! जाजे राधे, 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 आदे, आदे, रादे. कपिडे दे जाती को जिमे कपडे दे विची रूओ कपिडे दे रूहे लुकिया जिनी छथी पंदे दे वा ते दे मौधे मौधे पुर्मदावन विहारी रालगीन जय जय स्री रादेशा जय जय स्री रादेशा जय जय स्री रादेशा चोर से बोलना पड़ेगा और चोर से आए अंग अंतो कत्वा ठाकवर्जी और पुरे श्री शाम संदर और बाबा दंद बाबा सब लोग ब्रंदावन पहुंच गए हैं और जब ठाकवर्जी ब्रंदावन में पहुंचे और ठाकवर्जी नेक्स और बड़े हुए तो कहते हैं कि यहाँ पर जब ठाकुर जी पहुँचें तो कहते हैं बहाँ भी ठाकुर जी अपना आनंद दे रहे हैं सभी लोगों के लिए, सभी ब्रजवासूं के लिए और ठाकुर जी घर में थे और घर में थे नंद बावा एक बार पूजा कर रहे थे प्राता सुब़े सुब़े का समय था और सुब़े सुब़े और लड़ू गोपाल भगवाने की जय कहते हैं ठाकुर के लिए कोई भी नाम लो लेकिन दिल से नाम लो ठाकुर को दिल से पकारो तो ठाकुर आपके पास में आजायेंगे आपका हाथ पकड़ लेंगे बस दिल में एक वार ठाकर को बुला करके देखो दिल से बुलाई है क्योंकि ठाकर तो सभी के दिल में बसते ही है हमारी बीच में लड़ू कुपाल का दर्शन हुआ कि दिल की दिल में है सूरत समाई हुई दिल की दिल में है सूरत समाई हुई ए सूरत है दिलदार तेरी इने प्राडों के अंदर गुजे रही है मुरली धुन की जनकार वही हम करते करते हार गए के हे मन मुहन तूरी जाही नही हे मन मुहन हे शाम सुंदर तूरी जाही नही बली तेरी बलहार तेरी भगवान को आप चाय जैसे नहार लो धन से पड़ाई से भगवान रिजने वाले नहीं हैं भगवान तो भाव के भूके हैं जिस दिन आपका मन निर्मल हो जाएगा और भगवान को बसा होगे भगवान एक पल भर में हिर्दय में बस जाएंगे और बसते हैं तो नंद बाबा सुवे सुवे पूजा करने के लिए तयार हुए कहते हैं सुवे सुवे जब तयार हुए न तो बाबा ने पहले नारेण वंगवान का ध्यान किया ने तुबंद किये तो लाला घुटवन घुटवन चलकर के और सिधे नंद बाबा के पास में बैठ गए छलो अच्छी बात है लाला आगयो अबलत भया बाबा ने भोग जैसे ही लगाने के लिए रखा ने रफ़ंद मोय नारेड़ मगवान पाली जिए कंई और जिसए खीर के लिए कहां भोग पाईए तो लाला ने खीर को आठा करके खाने कर रहा हुए जो भगवान को भोग लगाने लगा दियो खिल जोटी कर दी चलो और। आज का दिन निकल गया वो लगा दिया लाला के ने पहले तो बुला रहे हो हम बाद में डांट रहे हो कि भोग क्यों खा लिए अब दूसरी दिन लाला ने सालिक राम को देख लिया बावा ने जैसे इसनान कराया पंचामर से दूद बढ़िया देही बढ़िया सहेद बढ़ थोड़ा पुस्पो तोड़ करके आएं बाबा पुस्पो तोड़ ने गए उतने में कनिया ने ब्रियक कमाल कर दिया लाला ने का क्यों सालिक राम को उठायो और मुख में रख लियो बाबा आये बाबा ने देखा सालिक रहे हैं क्यों रहे लाला तेने सालिक राम देखे ह कि अब लाला कहा वोले मुख में सालिक राम है कि तोई सो मैंने ना देखे लाज चालिक राम कि अब बावा समझ नहीं पाए और खोज लिया वोले सालिक राम तो दीखना रहे हैं आप लोगों ने सुना होगा एक महराज हुए उस्टिक छड़ाज जी कहते हैं उनके गुरुजी ने इश्चनान कराया अब यह सालिक राम को इश्चनान करने के वाद गुरुजी ने का बोले सुतिक छड़ाज दाशी देखना मैं आता हूं थोड़ी देर में और वहीं पर फल लगा हुआ था गुलाब जामुन का सालिक राम की तरह ही था वहले यह तो मुझे खाना है तो सालिक राम को उठाया वहले कैसे तो ने सालिक राम को उठाया और उसमें मारा पता चला कि जामुन हात में वह सालिक राम नदी में पहुंच गए अब सालिक राम और घबड़ा है कि आप सालिक राम तो चलेगे जल में आप कैसे ढूड़ेंगे कैसे खोजेंगे गुरु जी आने वाले और एक काम करते हैं सालिक राम और यह फल एक साय यही रख देते हैं और सालिक राम को रख दिया बना करके गुरु जी आए बड़िया आराम से और सालिक राम को उठाया तोबिल में रख्था और बड़िया साफ कर रहे थे और जैसे साफ किया सालिक राम को तो गुठली बाहर और जिब गुठली बाहर तो गुठली बाहर तो गुठली ने कहा क्यों रहे सुतिक्षण जी यह क्या है इस सालिक राम जी गुठी बन गए अज सुतिक्षण जी ने कहा गुरुजी ये आपकी बहुत बड़ी गलती है गुरुजी करें नहीं सुतिक्षण ये तेरा कोई ना कोई इसमें तेरी चाल लगती है गुरुजी ये सालिक राम ही है गुरुजी एक बाद होता है पुनी पुनी चंदन पुनी पुनी पानी आप पानी में जल में डाले करके छोड़े तो पुनी पुनी चंदन पुनी पुनी पानी और सालिक राम गल गए तो हम का जाने आपके सालिक गल चुके हैं उनकी खाल गल गई हड़ी बाहर आ गई वह है सालक राम पुनी पुनी चंदर फुनी पुनी पानी कि सिस्वी कि गुरु के पास अच्छा होना चाहिए एक बार की बात है कि एक मंदिर में एक विद्यालाय में बहुत सारे विद्यारती थे गुरु जी ने सोचा इस विद्यालाय का उत्रादी यारी बनाना इसकå बनाओं ड़ा हुरु तो जाओ एकेले में खा करके आ जाओ जो सबसे पहले आयाएगा तिसका मैं उत्रादी कारी को , कोई नहीं नहीं है को यह नहीं देखाट आ गया मंदर की पीछए था करके आ मुए नहीं कि पांच धन saya कि अब तक नहीं आया को जब आया ठोल को लेकर करके आया को गुरुजी नहीं कहा गूरे लिफ फल खंगा मे अभी हर है तो यह हुआ ऑले फल कयो नहीं कह था और फलı कई-घौनंत जगए में कोई देखें नहीं क्या बताएं गुरुजी मुझे एकान तो जगए कहीं मिली ही नहीं चहां कोई नहीं देख रहा हो अरे संसार के लोग नहीं देख रहे हैं तो कोई वाग नहीं संसार का मालिक तो देख रहा है उसकी नजर पड़ रही थी मुझे एक आंत तो कहीं मिलाई ही नहीं गुरुजी समझ गये यही उत्रादीकारी है कोई देखे या ना देखे लेकिन ठाकर तो जरूर देख रहा है उसकी नजर में उसके केमरे में हम छिपने वाले नहीं है दिख जाएंगे और तो बाबा ने लाला बता सालेग्रां कहा है लाला कुछ ना कुछ गरबड़ा बाबा ये का है बाबा जे का है जा से का हो वे जा से का हो वे तो आज बोल नी रहा है कुछ ना कुछ गरबड़ लाला मौड़ो दिखा तेरो आकर लाला करने बाबा समझे मोड़े में रखो है अज तो तेरे लाला ने हद कर दई कहा कर दई हो अरे साले क्राम को मुह में रख लिए सब गंदे कर दिए कि बाबा ने पूछ लाला चाहे बता तो यह नहीं साले क्राम को कहा सोच कर मोड़े में रखो है लाला कर अरे बाबा कहा बताएं तुम डेली दिन साले क्राम को साहद से इसनान कराओ दूट से इसनान कराओ दई से इसनान कराओ मक्षन से इसनान कराओ और चीनी से इसनान कराओ जो साहद इतनी मीठी हो वे और ये तो ना जाने कितने दिन से इसनान कर रहे हैं तो ये कितने मीठे होएंगे जही चक्कर में रख लियो मैंने साले किराम को फिर बढ़िया ब्रामणों को बुलाया बावा ने फिर से पुना इसनान कराया अविशेक किया अब या लाला नेक से और बड़े हैं गए और जब लाला और बड़े हैं भई अब लाला ने एक अपनी मंदली बनाई अब लाला ने एक बात बताएं लाला जब बड़े थोड़े हुए आज मैया ने देखा इस मंदली बना रहा है इधर हो मैया ने बुला लिया लाले करें मिया का मिया मुको तु डांटती डांटती रहें तोसे बात नहीं करूंगो ना करें वो मत कर अब यह जब पैसे तो तु में में थोड़ी से होने लगी मिया से कनिया वो ले अच्छा मिया एक बात बता तो सम्वहोत दिन से बात कर वाँ चाहूं बहुत दिन से सोच रहा हूं आज समय मिलो है वो को मिया एक बात बताओ तू जाना दूद से प्यार कर है कि पूत से प्यार करें मैय भोली दारी के दूद तो बहुत तो ये कही है और दूद से कौन प्यार करें पूत सही प्यार करें सम्राइब अपने वालकन कौई समचा वे लाला बहुत मिया मूखों दूप तो बिल्कुल विस्वास ना है मैं कैसे विस्वास करूँ लाला बोले अच्छा मैया एक बात कर बता तू जादा दाउ से प्यार करे के मुझे से प्यार करे यह नहीं का दाउ तो बड़े है तू छोटो है छोटे को सबस्यावे लाला बोले मुझे विस्वास नहीं अच्छा मैया एक काम कर पहले चूलो जला और चूले में उपर दूद गरम करवे के ताहीं रख देओ और फिर तू मोखंबान में टांग ले ले पतो चल जाएगो दूद से प्यार करें के पूद से प्यार करें कि मुखे अधा एक रहो मावाद दूद रख जाएगा मैया ने लाला को नीचे अधारा दोड़ करके दूद को उपव्वने से बचाया कि याँ फूट उफन गया इतू जातना ठीक नहीं है अवलाव उफन गया मैया से बात कर रहा है तो से बात ना करूंगो दूर है जा मेरी से ने जब ऐसा का तुम है क्री अरे काय को परिशान कर रहा है आजाओ मेरे लाले ने का नहीं आओंगो अरे नहीं आना है तो मत आ मैं दाओ को ले लूगो मैं तो मैया तो दाओ को ले लिए कि मैं तेरे से चोटी ना गुत्वाँगो मैं तो चोटी दाओ की बांद दूंगी अब लाला सुच रहे हैं धमकी तो चली नहीं रहे है मैया तेरे पास बिल्कुल नहीं आओंगो अव लाला जोर से रोने लगे एक गंटा होगा रो ते रोते मैया सोचने लगे अगर लाला जानना रोएगो तो बीमार पड़ जाएगो लाला रोई मत रोई मत रोई मत लाला एक एक बात है एक बात है वोले कहा है वोले लाला लाला माखन लेले माखन लेले माखन लाला बड़िया नाचने लगे जूमने लगे माखन माखन हा मैया मोको माखन दे दे माखन चाहिए अभी चाहिए अभी ही लूंगो ताजो माखन लूमो तो अभी ही लूमो तो अभी ही लूमो नो ताजा ताजो माखन लूमो सामने बुलू मैया नहीं दिया है रोने लगती मैया सोच दिया क्या से चुक हो जबहुत रुरे हैं और लाला जर्च मांखन आय मांखना देख दय करे लिए टेरे शंहिल्साइब मामकू चंदा मामा ओका मास हूं ओक है दूर से ना देखने चंदर मामा तो चाहिए चंदर मामा मै चंदाई मामा कैसी पास में दीख रहे है उर जैसे कनियों ने हाँ डाला तो चंधा मामा रोने लगे तेरे लिये हम बसे आहा बहु के जैसे ही सुनी लाला तो बलकुँ प्रसंद हो गए बोले मैया अब तो बहु ही लुगो मैया सुच रही है जाने का ये बहु हाँ मैया मुझको बहु चाहिए अभी चाहिए दे दो मुझे बहु मैया ने का बहु जानतो होईगो का ना जानतो होईगो अच्छे मैहीया ने कहा करेगो antsy जो की हो जाए करूंगो अच्छें बता कहा करेगो मैया तो इस पतुँ नहीं जब मैं गया छिरावे जा realms गो तो बाउनोगो तो बाइक संच रहे हैं तो गुडिया की बात कर रहा है अरे बहु कहा होए तो यह पतो है नहीं मैया बहु चाहिए राधिका गोरी से विरज की छोरी से मैया कराए दे मेरो भ्या राधिका गोरी से विरज की छोरी से मैया कराए है मेरो भ्याद उमर तेरी छोटी है लंगुट तेरी छोटी है कैसे करादू तेरो भ्या राधिका गोरी से विरज की छोरी से मैया कराए दे मेरो भ्यादू जो ना प्याह कराए तेरी गईया ना ही चराए आज के बाद तेरी मैया तेरी तेरी पर ना आओ आएगा दे मजा दे मजा अब जीत हार का राध का गोरी से विरज की छोरी से तेरे मैया तेरे चरण तब बाओ पोजन में बन बाओंगा बन बाओंगा छपन फिरकार से राध का गोरी से विरज की छोरी से मैया कराए दे मेरो ब्याद मैया कराए दे मेरो ब्याद अब मेरो ब्याद मिया राध का से करा दीजी आए दे मेरो ब्याद कर रहे दे मिया ने कहा ठीक है लाला विवाय है जाएगो और उसके बाद में आज वह वाकवान ने जो मंडली बनाई थी तो मंडली में कहां दिखे एक मात था पसप्त कि बालक सबसे पहले घर में चोरी करता है कहां चोरी करता है घर में सर परदा अब लाला ने अपने सखाओं से कहा देखो भी आओ अपनी ए मंडली है मैं अब्जक्ष हों गया आप लोग अपने अपने घर में चोरी करना और सुभेरे-सुभेरे आना अपने अपना रेजल्ट दिखाना अब गनियावी अब पहली बार चोड़ी कर रेंक नहीं है रात्री का बढ़िया समय है रात्री के समय मिया सो रही है मिया के बगल में लाला सो रहो है और रात्री के बारा वजे लाला उठे लाला ने पहले देखा हो मैं या तो सो रही है दीपक जरू रहो थो लाला उठे सबसे पहले दीपक को भुजा दियो पहली वार चोरी है लाला सोच रहे है पहली वार तो पकड़ाई में आना नहीं है ने तो मेरा चोरी का जो रहिष्ट इसने वरत दो जाएगा समाप धोजाएगा परमीसन नहीं मिलेगी चोरी की तो दीपक बुजायो और जैसे दिपक बुजायो तो हैगों अमेरों और जो अनेरों तो भई तीपक के पास में एक पुरानी मठकी रखी थी माखन की भरी हुई और कनिया को हात नैक सो मठकी वें लग गयों सबसे पहले मैं ने लाला को देखो लाला तो सो रहा है मतकी कैसे फुटी मैं यह नहीं सुचा साइद बिल्ली आये होगी मटकी फूट गए लाला हस रहे हैं बड़ी अपास हो गए बिल्ली का नाम लग गया पास है हम और शुवेरे शुवेरे सब सखाओं के साथ में मिले वदू मंगल आयो बोले लाला छमा कर कि मैं आठ से चोरी ना करूं को का ना करेंको अरे का ना करेंगो तो को पतों ना है पेरी हालत कैसी वही बुल रात भर के डाल दीयों सूदम सथा बहुत रात बर मारो है और राद बर मैं पिटके आ रहूं हूं पुले कैसे जोरी करें तेरो परणाम है सब तैने लिए तैने अच्छा चोरी कैसे की अरे कहां वता एक दिपक जलना आता वो धीरे-धीरे जलना आता माखन ठीक दीख ना रहा हो मैंने दो दिपक और जला लिए कि माखन तो अच्छो दिखनों चाहिए और बढ़िया मौकर मैंने उठा करके बढ़िया खा रहे थे हाथ दौनों हाथों में हाथ आगए चिकने मैंने सोचा कि मठकी के लिए छीके पर रख दे और छीके की चकर में मठकी शूट गई और मठकी जैसे फूटी मया की नीन तूटी तो बस फर उसने मुझे तोड़ दि लाला ने कहा है देख भाईया जो कोई हम बिजनिस करें प्यापर करें तो घाटों बाड़ों तो लोगे ही रहें अभी घाटों आएगा वांगे बाड़ों है जाए अब रभीया लाला कि कहते हैं अहीरी की छोरी ने चचियावर चाच पे नाच नचायो भगवायन तो थो लाला जाते हैं गोपी आती है लाला एक काम करो एक गोवर को ठोबा दो उपर सहरा दे दो ना लाला कहते हैं सहरा ऐसे ना दूगो जितनी वार उठाएंगे उतनी वार मांखन को एक लौदा है जाएगो अब काना कनिया ने एक बार उठा दिया दूसरी को पी आई मैं तो पड़ो लखो तू है ना है वह हिसाब भूल जाओंगो कि कितने मांखन के लौदा है रहे उतनी वार उठाएंगे उतनी गोवर की बिंदी मेरे चेहरे पर रखते जाना बाद में गिंदी कर लेंगो उतन जाओं पर गोवर की बिंदी रखी है और गली मान गली कुंज गली में और गया अंपने महिया म्याय को सबुए क्यों अरे लाला यह कैसे बनाके रखो में अरे मिया तुम्हें पतओं आए आज मेरी नौकली लगई तो पतो ना है नौकरी करके आओं कहां कहां नौकरी लग गई हमने गायों की सिवा करूंगो गोवर उड़ूआंगो मैया ने का अच्छी बात है मैया आई लेकर ये चाहरो तेरो ठीक नहीं लग रहो मैया पास में आई और चाहरे पर हाथ पेड़ दिया पल्लू से साड़ी क ये अच्छी लग ने ये लगई है मैया कहाँ विताया तैंने सब हिसाब को सनन गड़ बर कर दियो अरे कायग को हिसाब की बात और teasing है और अब कौन से कितनों मांखन के लौना चाहिए सब की जगए ति अलग अलग तेरे पर यी लल्का की थी विसाखका की थी और इस और सब का अलग अलग हिसाप का अब कैसे मा खुक्त लेंगे अब करिया मा कनिया मा खुल लेने के लिए तो गोपिक युष양 बताओ पहले कितना है करें वह तो क्यान एंगे पूल गया मैयाने इसाफ को सब विकार करग दिया तो माखण को भूले अब आयसे नहीं नहीं देंगे माखण अब माखण चाहिए तो नाचके दिखाओ पहला है सिनुप दिखा और आज नहीं अच्छे से नाच के दिखाओ कनिया ने कहा पारना चाहेक ने माखन दे दिया बोले कनिया आव ऐसे नहीं अब चुन दिया को ओड़के नाचो कि खनिया वैसे भी नाच रहे हैं माखन लिए पड़िया प्रसुने है अब यह एक गोपी है माख अब चंद्रावली के घर पर कनिया चोरी करवेक गताईं गए और जैसी चोरी करवेक ताइंग चोरी की तुगालवाल भग गए कनिया पकड़े गए कनिया पकड़े में ने सूचा जा गोपी तो परिसान कर देगी पकर लिए अब कहां करें तो गोपी ने एक रूम में बंद कर दियो गोपी भाग गई बाहर ते कुंदी लगा दी गोपी जारी है मिया से सिकात कर रहे के ताहिं लाला ने सोचा हाल को गलवड है गओ चोरी कहा करी पखरे गए लाला को करी बाहँ को छोरा दीग गयो वैशित्रा बड़र गोपी को नलगा इत्कुलन content तेरी मियागों को अधोके से कुंदी लागा करके चली कई यह को दे बई कि छोराने खोल दी लाला दान गली मान गली प्रेम गली कुझझ गली सेवा कुझझ में निदीबन में बड़ी अलांगत हुए फांगत हुए ऑप पीछी यह से जाकर के बड़ी मया के पास में बैठ गये और गोपी बड़ी घमड में आ रही है आज तो कनिया की शिकात क करना है ओओ यह सोधा हो सदा में यहने ने का है कुछ ला रही है चलाऊना का तो पतो है का भात के रिए चलाएना का चला रही है बता अरी मया देखा माकन खावे के पुरानी जो बुजिर्कों की मटकिया है मटकिन को भूड़ दे यह तो अच्छी बात नहीं आज तेरे लालों को मैंने करूंग में बंद करके आई उन्चलो देखो मैया कहती है तू बावरी है तू पागल होगी है में वह लदा उन्दर बैटर तू भतो ना मिया के दिये नहीं घ्रहां मियाने का लाला अंदर है क्याै तो रही है हर जिस रूम में उसने मठ्की को फोना है जो यह यह कुला की अधिकरन के इस नहीं यूप खुंडओं है आज Hmm आंचहल के पीछे च्छिप कि भूब했던 कंद्रावली ल्हाला है के、 रात्री में कनिया ने कहा दो रात्री में गये ऑई गोपी के छोटी के-लिए पती की चोटी से बांद दिया और चोटी को बांद करके कनिया तो आगे अब रात्री में पती को जल पीने के लिए उठना था पती उठे और जब पती जी उठे तो चोटी तनी गोपी कह रही है अरे इतनी रात को क्यों भाल तांग रहे हुँ एक बार होगी जोर से क्यों तांग रहे हुँ अरे मैं नहीं तांग रहा हुँ यह चोटी तांग रही है क्यों मजा करते हो चोटी कैसे तांग तुम्हीं तांग रहे हो सोजाने दो क्या है अरे कोई शुने गा तो क्या कहेगा अरे में नहीं तान रहूँ मेरे मेरी चोठी से है और चोठी को खोला सोचने लगी तो प्रुनिया की ही करकुती है और किसी की नहीं है सुवई हुई जैसे सुवई हुआ कनिया फिर आए फिर चोरी की कनिया फिर पकड़े गए आज कनिया पकड़े गए तो गोपी कह रही है लाला आज तो तेरे लिए यहां घर पर छोड़ करके नी जाएंगे रंगे हाथ पकड़ करके ले जाएंगे अब वपी कहा कर रही है कनिया को हाथ पकड़ लियो और पकड़े के ताई ले जा रही है लम्मों घूमट डलो है बड़ी चली जा रही है आज तो कनिया तेरी पिटाई मिया से जरूर करवाओंगी अब लाला सोच रहे हैं आप तो ब या छोड़ दे कोपी करें ना मटकी फोड़े फोड़ ले चोटी बांदे बांद ले चल लाला ने सोचा कर सो करवड है जाए गो काम और कुछ लाला ने देखा कि भाई को छोड़ा आंगे दीख गयो इस सारे से बुलाए और चुप रहे ना इत्कुआ जा साइट से आ भाई छोड़ा आगए लाला ने मिए सब्सक्राइभ आतने इहांत बहुत देड़ से पकड़ रखो है आप मेरो दर्द कर वे लगो है जहा है को छोड़दे मेरो दूस्र GN covid पकड़ लह ठीक है लाला ने का कि जोग एक बहुत चला रदीयों ओभियां ओई हो य 없어 नारी और जो ला रहे तो चला रहे हैं क्यों चला रहे हैं तों मैया अजरी देक देने dangos तो आज मैंने दंगे हाथ पकड़ करके लाई हूं आज तो तेरे लागने घजब कर दियो माखन की पूरी मट्टियां पोड़ दी सारे आंगन में बिखरा दियो और आज कनिया थोड़ा ऐसा रुदन भी कर रहे थे कौन सीने मार दी औरी टोना मेरो मचले शाम सलोना कौन सीने मार दी औरी टोना मेरो मचले शाम सलोना रोई रोई उदम करे सब घर में नाले माखन लोना कोण सीने मार दी ओरी टोना मेरो मचले शाम सगोना दूदे ना पिवे लाला दही ना खावे और नए माखन लोना दूदे ना खावे लाला नहीं ना खावे और नाले माखन लोना तो कनिया रो रही थे वो जोड से की मिया देखो मैं बहुत परिसान हूँ एबरिच की गोपी मेरा जूटा नाम लेती है मैं यह करिया रोई मत कहा है वो कौन सीने मार दी ओरी टोना लाला तो वद्वास नहीं घर आ गए और मैया ने जैसे कहा मेरो लाला अंदर है कायफों रंगे हाथ पर लाई है अरे पहले घूंगण तो उठा पतो चल्जाएगा कि मेरो लाला है को और कोई को लाला देख चंद्रा वली मेरो लाला अंदर है लाला को बुला लियो पहले घूंगा तुठा और गोपी ने जैसे घूंगा तुठायों उपर भई को छोड़ा दीखो गोफी ने एक तमाचा लगायो क्यों रहे यहा कहा ते आयो बले मैख कहा ते आयो एप पतों नाए तेरे पेट से आया और कहा ते आयो ठावी अरे तुही तो पकड़ करके लाई है और कही रिये कहां ती आयो फोकड में मार और दिया कनिया आए गोपी तुम मुझे कभी नहीं पकड़ सकती हो अब तो भईया लाला ने कहा गोपी के लिए अब और चोरी करेंगे मनसुका के लिए बुलाया है आए हम सो लोगी माखन चोरी की लिला करते हैं ओ मनसुका मनसुका ओ लाला अरे ओ मनसुका चलो अईवरे अब मनसुका हमारे वीच में आते हैं देखे भगवान का परम सखा है मनसुका जो मन से सुख को प्राप्त करे वो मनसुका है ओ मनसुका और मनसुका हमारे वीच में आ रहे है और आज कनिया को मांखन खिलाएंगे हम आप सभी लोग मन सुका ओ मन सुका रे मन सुका आगे ओ भीया मन सुका ओ भीया राम राम भीया राम राम साहभ जोर से बोलना पड़ेगा है अच्छी दाद है रहे हल श्री दाद है श्री दाद है और बहिए मन सुका आज तो राम राम भाया राम राम साथ राम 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 जी अरे मन सुखा आज तुने इतनी देर कहा लगा देई आज आज कछू पूछो मत तेर कहा लगाई दे आज मैं घर में कछू काम कर रहे हो आज कहा काम कर रहे हो कहा काम कर रहे हो यो सब करेंए वह हम कर रहे हो एक महाराजी ये बहुत अच्छो का रहे हैं और कहा एक बात बिचार करवेगी है साल में 364 पेंसट दिना हो में तो हमारी घरवाली हमारे नित्र प्रत कपरन को दोवे और यदि आज मैंने वाके दो दिये तो कौन से बादल फट जाएंगे अब आमें बात ये हती कि या आज मैं सुबह जगे हो जगे हो तो हमारी घरवाली मोते बोली पंडित जी इसनान कर ले हो मैं तुम्हारे काजे माल भुआ बनाए दो तो मैं गयो नहावे को तो मैंने देखे हो या बाल्टी में मैं ना हूँ वही बाल्टी मेरी घरवाली अपने कपरन ने छोड़के चले गई क्योंकि बाईयरवारिन की आदत हो वे हैं कि घर के कामकाज करवे के कारण वो अपने वस्तरन ने गी लई वही पात्र में छोड़दा में या में इसनान करें घर के कामकाज निपतावे के बाद अपने कपरन ने दोवे पंडिती पहुँच गए नहवे काजे तो मैंने कोई बात नहीं आज या सुबकार रहु कर लो तो मैंने अपने घरवाली के कपरा दोवे तो वाद से हमारी पंडितानी और प्रसन ने है गई जब प्रसन ने है गई तो बोली पंडिती मालपुआ बनाओ मैंने बनाए लेओ बोली एक काम एक बस्तू की कमी है मैंने कहा कमी बोले पंडिती आज घी खतम है गयो है तो मैं गयो बजार दुकान ते एक पीपा सुद्ध घी को ले आयो अच्छा उलाई के मैंने अपनी धरम पत्नी के हाथ में दे दियो धरम पत्नी ने करहाई गरम करी और वा करहाई में वो घी को पल्टायो तो वा में ते नेको खुसबू नाए आई जब नाए आई तो हम पत्नी में जगड़ा चालू हो गया जगड़ा कैसो है को एसे कि वो डालडा बतला रही जो हमारी स्री मत्य जी हैं वो डालडा बचला रही और हम लाएगी सुद्ध और इसी बात में हो गया हम पति-पत्नी में युद्ध हम पत्पत्नी में युद्ध संभाला हमने दंडा गुसा में दंडा उठाए लियो हम पत्पत्नी में युद्ध संभालो हमने दंडा और दो बेलन पर गए कमर पे दंडा हो गया ठंडा हम तो उठाएके रह गए और हमारी धर्मपत्नी माल फुआ भेल लई उतनी दे में तो वाने दो चार जड़ दिये कमर पे बस इसी गैरत के कारण हम फेजा पहुचे बाजार और दो आने का संखिया हम ले आए ततकाल संकिया मतलब जहर ले हाथ में फंकी मारी लेट गए चदर ओर के कर स्वर्ग की तैयारी नहीं मरे फिर भी इतने बेसरम जो हैं नहीं मरे क्योंकि लाज या किस्ना ने राखी क्योंकि वाद डालदा की जगह घी की जगह डालदा नकली और जहर के जहरो नकली दियो है दुकान प्राण ने है अब यह बताओ का लाए लाला इन फाल तो की बातन को छोड़ अच्छा कन्या बुलाए रहомина है अरे-चलते चलते बहें को महराच जी मैं छाब बताओं मोपे ना में कचोड़ी करनी आच्छा कोई कचोड़ी बनाये देगो तो लेकर ने चोड़ी ना करेंगा च्छोरी यह काम तुमहरों बहुत अच्छो है वहाँ रजाए नहीं हभी आजी यहां खथा करेंगे अब कहें चोरी करेंगे हम पाप के बाप किभाप के बाप नोरा करेंगे आच्छा इतने बाप तेने खिलाएं का खिलाएं देके नहीं आएं फुर बदलापूर लेह आए या। एक काम करते हैं वहीं पर तो चोरी करने चलते हैं अभी बैट जाओ जाओ सबके करन में याएंगे चिन्दा मत करो तो भाईया तो छोडी कर बिंग किता ही चलते हैं नाए मानेगो हां मानी नाए सकते एक बात बताओ मेरो वाज काका खो गयो है अच्छा हम बे सुबहें गयो जमना जी अपनी गया को पानी पिवावे काजे अब से अब तक काका आयो ही नाए लोटके काका नायो ना अरे ये क्यों हाँ नहीं आयो न पतो ना काका में दो कहां गयो मैं मिलेगी नाय रो कि हां अरे अरे तो नाय है पतो अरे में मैं जमना जी तो तीन जटकर घर के लगाए चिकों अरे तो कंदे पर कौन को मेठा रहे थे कंदे पर कच्छों आए देख लो एक ओन है यह कौन है काका तु मेरी चांद में बैटो यहाँ तेरी मुछे ने कसे आई अब आज नायते सके कि में उपर हूँ ते रहे क्यों कर नहीं हाँ चोरी कर बें चलेगो हाँ हाँ पक्को चोरे जारी को करेंगे चलो माखन माखन खा जाएंगे पिटाई तुम खा जाना ना यह अब गर दो बात और उतका जाएंगे तो चलेगी चोरी कर बे कि टाहीं चलेगे एक और आएगे हो भजी आवारों चलो चोरी करें हाच चलो तो एक काम करो तुम गाओ और हम चले ठीक है यह चोरी करेंगे तो क्या बिल्कुल करेंगे आज तेरी मीठी तेरी मीठी तो तुन हाथ तो कुठा करके तुन हाथ दुडाई एक या तेरी मीठी तेरी मीठी तिरी मीठी तिरी मीठी लागे चाज गुजरिया तनके चखाए देरी तिरी मीठी तिरी मीठी तिरी मीठी लागे चाज गुजरिया तनके चखाए देरी पडुजरिया तनके चाज गुजरिय। आचुजरिय। कि अच्छा नादे देखे एक बाद हमारे कनिया के संकौन को नाचना चाहता है अच्छा एक बाद रादे कनिया ए छोटे कनिया जिस माता का हाथ पकड़ेंगो उसको कनिया के साथ नाचने का हो सरफ राप्त होगा ओ लाला ओ लाला पकड़ करके नचा के आओ तेरी मीठी मीठी लागे शाच गुजरिया अटिकी चकाई दे ली तेरी मीठी लागे शाच गुजरिया अटिकी चकाई दे ली तेरी मीठी लागे शाच गुजरिया अटिकी चकाई दे ली तनाय पुपर करके यहो और है स्रादर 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 और पहुतना तेरसिया प्यासो तेरी छाज को आरासिको इक चुलू में तेरो काव किड़े अस भूत काये तेरी आरा गाये झाहा तेरी आर। एक चुलू में तेरो खाब गड़े, हासमु त काय देरी तो सबोग माखर खुरा, माखर तरी को कौन गुन खिलाना सिर्थ चाहिती है, माता है और भाई तेरी मीठी, तेरी मीठी, मीठी लागे चाज बुजरी तेरी मीठी लागे चाज सिर्या कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोज कि समया कर दो डिता है अन्सायदी कि रएड़ कि जड़ी अन्सा एंड है अन्सायदी चेट देखे रा देख, ऐसे नहीं, पीशे की हमारी माता है, भगवान हैं माखन का रहे हैं, आप लोग ऐसे मैठी हैं, भाई भी, सभी क्या है दूकर होना चाहिए, सभी के हाँ जो भगवान दो सच्छा प्रेम करते हो लोगवा ओना च्छा झेम, भाई माक्चोर लोगवान दो को अ्भाई आख भाम आख, लोगवान आख तन के चखाए देरी तन के चखाए देरी तन के चखाए दीन के च़ोड़ी स्वीक बान्याद के भान्यायओ आपी आना मने ये ये दोना हादो बर कीजे सामेलू लादा वाला बादादा नित्चर बग मादा लिए मेरे मीठी लागे दाज गुजरिया तनक चतर देदी मेरे मीठी लागे दाज गुजरिया और क्या जोड़ो हाथ पड़ो तेरे पैया क्यों तर सावेरी क्यों तर सावेरी तत्या पूरन होई देख में बन हर सावेरी मन हर सावेरी तेरी लवू तेरी लवू तेरी लवू पलाया गुरी जाए तेरी भी भी लागे चाज गुजरिया तन के चखाए देरी तेरी मेटी तेरी मेटी लागे चाज गुजरिया तन के चखाए देरी 1 तेरी व तेरी तेरी सब्सक्राइब कर संदारि कि थे जबेदे में जैपने अपर आइपने पारि देदे आइपने, कि अईच मरेंगा विदी जैपने, मुझे तो नहें, तो आदेदेदी तो सकते पार्ग कि अचै के अचा जबेदी तो पिछाज गुजरिया ततके जखाए देरी बोले बरनावन कि हारी दाले की जए जए स्री रादे जए जए स्री रादे जोर से बोलना पड़ेगा और जोर से बोले है सभी लोग है दाइस्तान बढ़ जएए संती है सभी लोग सां़िसे बैठ गवरी लिए जए अका और उसके बाता गोव्रधंग की लिए चलेंगहें हम आद सभी लोग फस्मा भी जाक्र नितन पतल्संद और बहुथ हुंदर तरहай किसे गोवराधनगी पूजा करेंगए गोवरधनगी पूजा थले है करने का फल प्राप्ट होता है जोर से वोलिये जेरे से में पूलो जोर से वोलो अभी मेरे कांद तक आवाज नहीं आ रहे है आप लोग अब ही भी नहीं आ यावाज आप पीछे के नहीं बोलना है वाज तभी लोग बोलो तो कल भगवान का यहां पर पाणिकर संस्कार है बिभाए तो कल धराती और बढ़ाती बनकर के आएंगे ठीक है और भगवान का बिभाए होगा पाणिकर संस्कार होगा कल यहां पर भगवान के पैर भी पखारे जाएंगे राधा रुकमनी और द्वार का दिश पर साथ में क बिवाय होगा आए कथा को आंगे बढ़ाते हैं ब्रंदावनम् ब्रंबनम् ब्रंदावनम् नाम् पस्यव्यों नवेकाननम् गोपी गवांसे व्यम् पुन्याद्री त्रडवावी रुधम् आज इस ब्रज वन्दार भगवान न 10 मांखन चुरी रीला की और मांकन खाया भी है खिलाया भी है जो प्रग्वान मांखन खाते ते तो घंटी वजना प्रारभ हो जाता और जब भगवान गंटी से का क्यों बशती गंटी भी कहती है जब आप भोग लगाएंगे तो विन भोग के विन घंटी के भोग नहीं लगता है बगवान और बड़े हुए अगासुर का उधार किया जो की अजगर की रूप में आये था बगवान ने बगासुर का उधार किया और उधार करने के बाद केते हैं कुचिद वनासे मनुः ददद ब्रजाताहा प्राता समुथाय वसस सपनाहा और जब भगवान अगासुर का उधार करते हैं उसके बाद में कहते हैं बंदो की बगवान ने और रिडाओं को किया है आंगे चल करके बगवान एक रूप और बनाया है एक दिन की बात एक गोपी अपनी टोकरी में फूल रख करके और फलों को रख करके बैचने के लिए जा रही थी तो जब जा रही थी तो बढ़िया को बोल रही थी वह यहां फल ले लो फल ले लो कि फल देना हो तो देदो को कुछ नहीं चाहिए अब फल कनिया ने लिए तो कनिया ने एक चोटा सा एक अन्न का दाना दे दिया और यही ले लो और गोपी तो आनंद में हैं क्यूं बोले आज कनिया का दरुशन हुआ है अब गोपी जब गए थी तो बड़िया ठीक ठाक थी और जब गोपी कनिया के दर्सन करके आ रही है तो कहते हैं गोपी की चाल धाल साल चाल सब चैन्ज हो गया एक पैरे धर रख रही है एक पैरे धर रख रही है पहले आई थी तो बोले दी फल ले लो फल ले लो और आव कोई गोपाल को बैच रही है एक गोपी ने मुले साय इसके लिए कणिया का दर्सन हो गया है इसलिए गोपाल गोपाल बरदा रही है इसको तो गोपाल जबेच रही है गोपाल इसको गोपाल दीग गये सायद गोपाल कनया ने कोई पागल बना दिया इसको इसको इसलिए गोपाल कहिती डोल रही है है एक वार एक वाद है एक वह आए नाम याद नहीं था तो आचानक वह राख्त है pes pes시 ने बता पाल और नाम भूल गया वह तो गोपाल की जिए लुड़क गोपाल लुड़क गो भगवान आगे दौसन दे दिये है तो भगवान को हिर्दै से पकारो फिसी पी नाम से पकारो तो भगवान आ जाते हैं और आंगे चल करके कि यहां पर भगवान है कि बहुत अच्छी लीला करते हैं एक दिन ब्रमाजी आए बोले यह भगवान नहीं हो सकता है कि एक दिन की बात है कि कि भगवान है एक समय की बात है कि मैया चैने आज क्या खिया क्नियां मिट्टी खाई और मिट्टी खाई तो कहते है मैय वरे तो मौड़े में पूरी दुनिया दिख गई तो मैया ब्योस होगई और लाला हमाऊ ट्र नहीं ये तो भगवाना है मैया व्योस हो गई लाला ने सोचा मैया समझ जाएगी सब बेकार है जाएगो और बंधो लाला इन बच्चों को बेठा लिजिए बेठा लो बच्चों को कनिया को महाँ पर कर दो और देखिए सांती से बेठेंगे हमारे भाई इतने खड़े हैं से मेरे निवीदने इताश्तन बढ़ जाओ अच्छे लगेंगे और दिखिए आज कनिया ने मैया को जो दिखाया है ब्रह्मान्ड उसको सब भुला दिया है और मैया ने आज लाला को बादने के लिए उखल के पास ले गई और जो उखल के पास ले गई मिया तो कहते हैं मिया बानती हैं लेकिन रस्षी दो अंगल कम पढ़ जाती है और रस्षी लाती हैं फिर जोड़ती हैं फिर बानती हैं फिर रस्षी कम कईवार किया बानती हैं बानता चाहती हैं भगवान बंदते नहीं है पहली बात तो यह है कि भगवान बंधन में बदने वाले नहीं हैं रस्य कम पड़ जाती है बहुत देर हो गई मैया परिशान हो गई और जब मैया ने अच्छा रस्य क्यों नहीं बन रही है कनया तो प्रेम के भूखे हैं अगर प्रेम से बानोंगे तो जरूर बन जाएंगी क्योंकि प्रेम में वह सकती है कि पत्थर भी पिगल जाते हैं प्रेम में हुए सकती है कि हम जिसको अपना है प्रेम कर लो तो वो हमारे लिए समर्वत हो जाते है और मिया ने जो प्रेम से कहा और भगवान बन गए और उसमें नलकूबर मणी ग्रीव थे दो व्रक्ष थे और भगवान कनिया थोड़े आंगे जैसे ही बड़े है उन दो व्रक्ष थे वो उखड़ गए उससे दो आत्मा निकली उनका उधार हो गया आंगे चलकर के भगवान प्रेक्वार की वात है अपने सकाओं के साथ में कनिया बन में गए और बन में गए और कनिया ने कहा अरे भगया मुझे भूख लग रही है भूख स्रिदामा ने कहा कि यहाँ पर यहाँ पर घर किसी का पास में नहीं है कनिया किसी का ओम हरी स्रिदामा कहता है कनिया मेरा घर पास में नहीं है कनिया ने कहां में तुम सकामों को बहुत जोर से भूख लग रही है मुझे कुछ खाना है स्रिदामा ने का अरे मधुमंगल मधुमंगल तेरा घर पास में है तो कनिया को कुछ खाने के लिए ला और मधुमंगल घर पर गया बहुत ठीक है कनिया को खाने के लिए में तुम जाम करता हूँ और मधुमंगल घर पर गया और घर पर गया तो उसकी रसोई में कोई खाने की वस्तु नहीं थी घर पर जाने के बाद में मधुमंगल रोने लगा अपने आग को अभागा समझे नहीं लगा अरे मैं कैसा अभागा हूँ आज पहली बार ठाकुर जी ने मेरे से कहा है मुझे भूक लगी है और मेरे गर पर ठाकुर जी के लिए कुछ खाने के लिए कोई वस्तू नहीं है रो रहा है रोते रोते उस मधुमंगल की नजर तीन दिन की बासी कड़ी पर नजर पड़ जाती है और उस मधुमंगल ने कड़ी को लिया बासी कड़ी है तीन दिन की चार दिन की और लेकर के जाने लेगा रोता है मैं ठाकुर के लिए कड़ी खिलाऊंगा और वो भी बासी कड़ी नहीं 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 मैं ठाकुर के लिए ये कड़ी नहीं खिला सकता हूँ ठाकुर से बोलनुगा ठाकुर जी मैं आपके लिए मैं कुछ खिला नहीं सकता हूँ मेरे पास में वो सकती नहीं है और मैं खिलाने नहीं चाहता हूँ लोटता है लेकिन सुचता है चलो कनई आ है खिलाई देंगे मदुमंगल थोड़े आंगे आया रोते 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 एक ब्रक्ष के पीछे छिप गया बुल ये कड़ी मैं ठाकुर की लिए नहीं किला सकता हूँ मैं नरक में चला जाओंगा अरे ठाकुर मेरे से रोते तो रोत जाए लेकिन ये कड़ी अब तो नहीं किला सकता हूँ कनिया ने देखा कि मदुमंगल नहीं आया है कनिया मदुमंगल की खोंच करने के लिए जैसे ही गये है जो का की मदुमंगल ब्रश के पीछ ये चिप करके कड़ी को पी रहा था कड़ी को पी लिया कनिया आए क्यों रे लाला तो घुख लगी थी मुझे एक बार बोल दे तुम्हें कड़ी ना पीतो तुई पी ले तो लेकिन दोस्ती के पीछे तुई ये क्या कर रहा है कपट कर रहा है तू अच्छा नहीं है मुझे भूख लगी थी लेकिन मदुमंगल तू ने मोगों कड़ी ना दई तो कच्छू बात ना है लेकिन मोगों कड़ी भगवान ने दी दी है मदुमंगल ने सुचा कि साथ भगवान और किसी ने दिया हो मदुमंगल तू इधारा मेरे पास मैं कड़ी को पीना चाहता हूँ और कणिया ने अपनी जवासे जो मदुमंगल के ओंटो पर कड़ी लगी हुई थी हमारे कणिया उस कड़ी को अपनी जवासे चाट रहे है आज मदुमंगल कहने लगा मैं धन हो गया थाख तो इतना करूणा निधान है कि इस तीन दिन की वासी कडी को तुँ अपनी जो वासी मेरे ऑँठों से चाट रहा है एक कनिया है प्रेमी कनिया को जिसने सच्चे दिल से माल लिया वह पाएगा क्या रसका चसका नहीं कुष्ण से प्रेम लगाएगा क्या वो लगाएगा वो हस्ता हुआ स्याम मिलेगा उसे जो निजे प्राणों की भेंट चड़ाएगा नत कहता है हम प्रेमी हैं दिल के पके चाय जहां मिठा दे या आर्शा समान पर चड़ादे या खाग में मिला दे हम प्रेमी हैं दिल के लिए और भगवान अब कथा विस्तार से करेंगे समय और लगेगा अंगी चल करके भगवान ने चीश हरण की कथा यहां पर आई चीश हरण वगवान email ने यहां पर छुराया है औरright एक गुपिया निरवस्तर नहीं थी, गुपिया नए वस्तरों को पहन करके कात्याईनी मंदर जाती थी, कात्याईनी महामाये सर्वयोगन धे सोरे नंज गोप सुतम देविन पतिमते नमो नमा कात्याईनी महामाये सर्वयोगन धे सोरे नंद गोप सुतम देविन पतिमते गुरुते नमा और इस परसकी साधी नहीं हो रहे हो, पत्नी मनोरवाम देहिये, मनोवर्दाम तारडिम, तारडिम दुरक संसार सागर स्कलोद भवाम, साधी हो जाएगा गोपियां स्याम सुन्दर को पति बनाना चाहती थी इसलिए शुनान करके कातया नहीं जाती थी। पहली बाद लोग कहते निर्वस्तर थी, निर्वस्तर नहीं थी, नए वस्तरों को पहन करके जाती थी, तो कनिया ने नए वस्तरों को चुराया था, चीर हरण की दिला हुई, इसके बाद में आज बढ़िया जोर से बोलना पड़ेगा, सुन्दर पकवान बन रहे थे, और जब पकवान बन रहे थे लादे और जब पक्वान बन रहे थे बंदो तो कहते हैं कि कनिया मिया के पास में गए मिया मुखों पक्वान दे दो पक्वान दे दो और मिया ने कहा पक्वान ऐसे ना देंगे मुले पर कैसे तब दोगी मा मिया गोली आज कितिन इंद्र की पूजा हो वह और जब इंद्र की पूजा है जाए तब ही भोग लगा करके पिर तेरे लिए पकोड़ी देंगे कनिया रूट गए और जब कनिया रूट गए बाबा के पांस पहुचे बाबा बाबा मैया ने आज मों को पकोड़ी ना नहीं इंदर की पूजा हो एंदर की पूजा और कनिया यह सोच रहे हैं कि हम यहाँ हैं और हमारे रहते हुए हमारे चेलाओं की पूजा हो जाएं इंदर की यह में होने नहीं दूगा अच्छा बाबा यह बताओ तुम्हें इंदर की पूजा काहे करो इंदर की पूजा करें इंदर प्रसन नहीं जाएं प्रसन नहीं जा तो बारिस होए बारिस होए तो खेपी करेगो और किरपा भी करेगो कौन है बोले गोवर्धन है गिताज जी अब बैल गाड़ी बढ़िया सब्सक्राइब बिर्जवास उन्हें बढ़िया लगाई बढ़िया सजाई छपन भोग बनाया है और गोवर्धन के लिए बेल गाड़ियों को ले करके जा रहे हैं कि सब्सक्राइब बिलियते सुखं दुखं भयंचेवं कर्मिडेवा अभी पद्धते सवी उर्धवासी जा रहे हैं आए गोवर्धन हम लोग चलते हैं गोवर्धन की परक्रमा लगाने से ब्रच्क में जो साथ कोस की परक्रमा है चार कोस की राधाकुंड की तीन कोस की कल भगवान का यहां पर सुदर तरीके से पाणिग गिरेशन कार कल दांडिया होगा आप लोग दांडिया महारास होता है कहते हैं जिसने महारास में नमत्र कर लिया उसको पर कही नाजिल क 17 आवस्टब्स का नहीं होती है यह महारास होगा तो दुट करेंगी और बहुत first-out-thats के तरह से है उसको रखने से घर में लक्ष्मी की प्राप्ति होती है घर में क्लेज नहीं होता है तो जो भी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं और रुद्राप्ष की माला और यहां तीन भयाओं ने जोड़ार इनके लिए ताली बजाएं नाम मुझे पता नहीं है नाम वहां पर है इसलिए एक बार और ताली बजाएं वगवान इनके घर में लक्ष्मी की प्राप्ति और मा बगवती गौक माता की करपा वनी रहें आईए गुवर्धन प्रवत पर चलते हैं अरे मैं तो गुवर्धन को जाओं मेरे भी रिनाय माने मेरो मनुआ में तो गुवर्धन को जाओं मेरे भी रिनाय माने मेरो मनुआ में तो गुवर्धन को जाओं मेरे भी रिनाय माने मेरो मनुआ में तो गुवर्धन को जाओं मेरे भी रिनाय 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 म मैं तो गोवर धन को जाओ मेरे भी जिनाय माने मेरो मनवा साथ कोश की देपर क्रमा साथ कोश की देपर क्रमा साथ कोश की देपर क्रमा देपर क्रमा देपर क्रमा देपर क्रमा साथ कोश की देपर क्रमा देपर क्रमा मैं तो माने से गंगा नहाओ मेरे भी नए माने मेरो मनवा तो नहाओ मेरे भी नए माने मेरो मनवा के तो कामर तंदक आना वंदकी नए माने मेरो मनवा सिरादे! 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 तो आपको परकर के नहीं बीचे कर सकते हैं और और यह जो आमारे पंड़े चपन भोग भी लगाएंगे वहांपर में तो गूबर दन को जाओ मेरे बीर नाय माने मेरो मदवार वो बर्दन गौदा उसकी थैवाने मेरो अन्वार क्या एक रुपा की पाव जलेवी एक रुपा की पाव जलेवी एक रुपा की पाव जलेवी एक रुपा की पाव जले मैं तो पेठे है और दिखिए चिन माताओं को पूजा करना चाहते हैं एके करके और बाकी लोग यहां शरत पर दिखाएंगे को परकरिये अरिव यहां शरत पर Ciण करने अडिन में क्वारे आ always. और भातर पर स्वपिवले कराइज आरे में धर्गत बार्गत commitment को बाकी को बाकी करने फुटा करिये यहां बाधार को बजलते हैं जलता की और देखे रादे, बातों से लिपी देने की एक साथ में ना आएं एक एक करके, और बातों उपरहाँ कीजे, और क्या? चंपा जाये चले भी चाए रही चंपा जाये चमेली जाए रही और मैं केसी हरी मैं केसी और है चाओ मिर भी नंड पिर दाइमान मेरा मनौव कि अधिए अधिए ने निवेदा में थोड़ा थोड़ा दूरो जाए एक साथ में कोई पूजा निकर पाएगा अभी आना लेना है ने तो आर्थी करा देंगे हाद उपर किजिए कर दो अे तो कर दो छोजिए एंद कर दो से जारे स्व Gra सुइंद कर दो से तो प्तो लड़बफ। और जोर से बोलो राधे, राधे, जोर से बोलिये, हाथ उठा करके, जोर से बोलिये, राधे, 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 आरती करें क्या, आए एक वजन और फरार्थी करते हैं क्या जो भाईया है, वो नाच के दिखाएंगे, कल बरात में आना है सब को, तो रहां करें उपल, माता है सब लिए और भाईया है झाल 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 आल झाल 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 है झाल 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 तो Excuse जाल झाल झाख झाल अरे कहा बात है तो को पतों ना है मेई वोली 200 मोखों पतों ना है आकर सब पतों चल जाएगा फर से महीया ने आग दियो फिर से एक माखन को लोंद अबरजवासी ने लियो मों में सब टकट तसीदों पेट में चलो अरे माखन खिला रहा है ने को बता दे कहां भयो रे मिया अरे गोपी है नंद के हां लाला हूआ है लाला हूआ है जो भ worker प्क्या दोड़ते भाया रही हैं पहुं प्हुंदा रहा है कि और कहते हैं जब किसी के यहां प्रिथम संतान हो तो कहते हैं कि पता जी के लिए छलांग लगाकर के इश्नान करनों चाहिए और नंद रवावा सुवे पांच विज गयं चलांग लगाकर करकर जमनां जी में श्नान कियो इसनान करवे के ताई जैसे आए ं बाद में तो सर्बृतां आप कहते हैं नंद बाबा ने लाला का मुख बाद में देखा पहले नंद भाबा ने क्या किया धैनुनाम नियोते प्रादार विप्रेव्या समलंक्रते दिला दीन सक्त रत नई साथ कॉंभा बरावरतान नंद भाबा ने सुवे सुवे क्या क्या दान दिया धैनुनाम नियोते प्रादार किसको दिया विप्रेव्या समलंक्रते ब्रामण के लिए कहते हैं गौ ब्रामण हितायचा जगत दिताय कृष्णाया स्री कृष्णाय वयम नुमाहा के लिए गाय दी कई लोग एखेते हैं कि भगवान चौर है तो भगवान चौर नहीं तो इसको गर में नो लाख गाय हो हों कितनी गाए कितनी चुछ नो लाख गाय हो तो सोचिए उसके घर में कितना छाज कितना दभी होता होगा भगवान में माखन को नहीं चुराया है अच्छा एक बात इस गाय का रस क्या है गाय का निकलता है दूद का रस क्या है दूद से क्या बनता आ हिक आ जोर से वहीения क्या क्या है क्या चाज दही का रस है चाज और चाज का रस है माखन और माखन का रस गी और घी का रस जिस परकार गाए का रस दूद है और सारे रस को निचोड करके अंतिम में घरत रस तक पहुंचती है बाद और घरत के बाद में तो फर ठाकर जी का रस है कि ठाकर जी के लिए हम आरती करें बंदन करें दीपक जलाएं उजेला करें रूशनी करें और से पूजा करें आहूती करें भगवान की गाय का रस अंतिम में भगवान की पूजा के लिए बताया गया है बैसे ही इंसान का रस्तब है जब वह भगवान की सेवा करें तो देनु नामनी उते प्रादाद तो भगवान कनिया ने माखन की चोरी नहीं की किसकी चोरी की छीर चोर नेन चोर चोरा गगन्यम चित चोर चोरम किम हसी दिखा करके बाउसुरी बजा करके ये लूट लेते है ये अच्छी जल्दवादी है ये रूला करें के भी लूट लेते हैं एक कनिया कैसे है बोले बांस्त्री को वजा करके हसा करके हस करके लूट लेते हैं बोले भगवान कनिया ने माखन के माध्यम से माखन का सहरा ले करके भगवान कनिया ने गोपियाओं को चित को चुराया है किसको चुराया है चित को चुरा गगन्यम चित चोर चोरम माखन ने चुराया है जितको चुराया है तो धेनुनावनियुते प्रादार विप्रिभ्या समलंक्रती और क्या दान में दिया तिलादीन तिल के तिलादीन सब्तरत नहीं तिल के पहाड बनाकर के साथ उन पहाड़ों में सब्तरत नहीं एक पहाड में साथ साथ रतन को लगा करके साथ तिल के पहाड बनाकर के सब्तरत नहीं साथ कौंभा बरा वरतान पहाड कौंभा बनाकर के वरतान दान में दिया है बहुत दान दे रहे हैं और व्रजवासी यह कह रहे हैं नंद बाबा कि नंद कछू इतनो जोदियो कनश्याम कब्रयों कीमति बोरी देखत मोहें लुटाये दी देखत मोहें लुटाये दियों ना बची बचिया चचिया ना फिछोडियों सब कुछ लुटा दिया है लेकिन गोपी के रहें नंद कछू इतनो जो दियो घंश्याम कब्रयों की मति बोरी अरे आप मुझे इतना देना कि मेरी मति खराबना हो जाए घंश्याम के प्रती मेरा मन अच्छा बना रहे मुझे आप दान दो या मत दो बस ठाकुर की नजर मेरे ऊपर बनी रहे वही चाहिए मुझे लेकिन देखत मोही लुटाय दई देखते ही देखते सब कुछ लुटा दिया ना बची बचिया और चचिया और ना पिछोरी बचिया चचिया पिछोरी बचिया कहते हैं वोले गाय के बच्चे चचिया यानि जिसमें माखन रखते थे वो भी नहीं है और पिछोरी दुपट्टा पिछोरी भी लुटाय दि अब ब्रिज में बहुत आनंग तो आई रहा है अब भिया कहा भयो कि जैसे ही बाबा ने सुचा चलो लाला के दर्सन करते हैं लाला के बड़िया दर्सन किये और आज नंद बाबा और ये सुना नंदो सो मना रहे हैं ब्रिज में ऐसा बताते हैं कि नंद भवा उसों जो मना रहे हैं ऐसे मना रहे हैं वो ले कैसे नंद सु आत्म जगुत पन्ने जाता लादो महामना आहू है विप्रान बे रग्या सुचीर इति लंग लंक्रता हा अफता नंद भवा ऐसा अपने सरीव को बना लिये नंद आत्म जब्वत पन्ने नंद बाबा इतना आनंद मना रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि ये लाला नंद आत्म जो उत्पन ने नंद बाबा ने अपनी आत्मा से प्रकट किया हो नंद आत्म जो उत्पन ने जाता हा लादो महामना ए पुरी दुनिया आज महामना महान समझ रही है कि नंद बाबा तुम धन हो कि तुमारे घर में संसार का मालिक आ रहा है जाहता हला दो महामाना आओ अवे प्राण बेदग्यान बेदों का पाठ हुआ है सुचीरी इतिलंक्रता स्वस्ति वाचन हम पूर्वतम स्वस्ति वाचन हुआ है और अब आनंतो वरस राही था नंद बाबा ने सुचा कि लाला हुआ है हमारे नगर का राजा है कंस चलो एक काम करते हैं कंस को सुचित कर दें और बहां सुचित कर देंगे तो वहीं की जेल में एक ब्यक्ति है वो हमारे परंशखा है वश्देप वश्देप को भी थोड़ा सा बोल करके आएंगे सारे गोकुल में सभी आनंद ले रहे थे सभी आनंद ले रहे थे लेकिन गोकुल में एक ब्यक्ति था आँखों से आनंद देख रही थी लेकिन आनंद लेने के लिए वहां पर नहीं पहुँची कौन है वो वो है रोहडी जी सारे ब्रजवास यहां ले रहे थे रोहडी जी अपने खिड़की में से देख रही थी अच्छा रोहडी जी आनंद लेने के लिए क्यों नहीं आई अरे इसलिए नहीं आई क्योंकि जिसके पती जेल में हो परिस्तिती खराब हो पती की दुख में हो तो उस इस्तुरी के लिए संगार भी नहीं करना चाहिए और रोहडी जी के पती जी वस्देव है और वस्देव जेल में है तो यह तो सुभाय मारनी है और रोहडी जी नंद बाबा आपके दरवाजे में नहीं आई जब सब लोग मिलकर रके गए तो फिर रोहडी जी आई है और नंद बाबा मतुरा गए कंस से कहा कि पुत्र की प्राप्ती हुई है वस्देव के पास में पहुंचे और वश्दिक के पास में पहुंचते हैं वश्दिक की आँखों में आंसु भराए रोये हैं और जब आशु भर जाते हैं नंद बाबा ने कहा क्यों हूरे हो तुम्हारे पत्रों को शमाप्त कर दिया आरे चिंता मत करो मेरे हाँ मेरा जो लाला हुआ है न वो लाला हमारो ना है वो लाला तो तुम्हारो है बाबा और रोने लगे हाँ नंद बाबा वो लाला तिहारो ना है वो लाला तो हमारो है उसको बढ़िया उसका ध्यान रखना बढ़िया सुन्दर तरीके से उसको पढ़ाना बढ़िया मा आखन खाने आया है वो लाला मेरा है तुम्हारा नहीं है जो निकल आओगे वो लाला के ताई मैं त्यारे पास में भेज़ दूंगो बड़िया सेवा करना और नंद बाबा अपने गोको लाया है तो गहते हैं कंस की मूँ ओली बहन थी अच्छा मूँ ओली बहन कौन है ओले कंसेन प्रहिता घोरा पूतना बाल घातिनी सिशूस चार निगनन्ती पुरोग्राम ब्रचा दिसु कौन है कंसेन प्रहिता घोरा पूतना बाल घातिनी पूतना कौन है पूतना तो वह है जो दूसरे के पूतों को अपना न समझे वह पूतना है जो दूसरे के पुत्र को मारे वो पूतना है जो दूसरे के पुत्र को कुछ ना दे अपने पुत्र को सब दे वो पूतना है जो दूसरे को पत्र को देख करके जिसको बुरा लगे वो पूतना है जो पूतना वालकातनी जो छोटे-छोटे बच्चें को परिसान करती है सामान को छीन लेती है वो पूतना है सिसुन सचार निगनंती जो सिसु है जो छोटे-छोटे बच्चे हैं कई माताओं को मैंने देखा है कई माताओं की आदत बहुत खराब होती है स्वेहम के बच्चे को तो बड़ा प्यार करेंगे चाहे वो बच्चा गंदा बहुत हो सामने वाले का बहुत सुन्दर भी है लेकिन उसको मारेंगी पता चला कि आराम से चोटिया ही ले लेती है हाथी मसक देखने हैं जो बच्चा बोलना नहीं जानता हूं रोएगा अरे कई कई जगे तो देवरानी जिठानियों में भी होता है अगर देवरानी जी का बच्चा है और जिठानी का बच्चे कभी परिसान करता है तो देवरानी जी भी क्या करेंगे आपस में जाएंगी और बच्चे के कान को आड़ देंगे चोटिया ले लेंगे और पूतना कौन है जो दूसरे बच्चे को जो अपना ना समझे वह पूतना है कि शिसुन सचार निग्णनती पुरुग्राम ब्रजारिसु एए ब्रिच धाम में पुरुग्राम पड़ता है वहां की पूतना है आईए कंस के पास आए अरे भीया अरे भीया इरी वह पुछे तो लग रहा है ना जयनी कभ मुझे मार देंगा अरेhor रहे और कि असे टूबलो है जाओंग covari में कि टैंसन में बोजन भी ना कर रहा हूं मैं ऐसे तो दूबलो है जाओंगो मर जाओंगो मैं पूतना माया भी थी पूतना ने बड़िया सुन्दर भेस बना लिया बड़िया सुन्दर अब कंस ने का कैसे मारेगी कैसे मारूंगी अहो वकीयम इस्तन्य काल कूटम जिन्धा साया पाप यहताद्वे साध्वे मैं कैसे मारूंगी मैं अपने इस्तनों पर काल कूट जहर लगा लूँगी और चोटे-चोटे अहो वकीयम वकी बन जाओंगी अहो वकीयम इस्तन काल कूटम इस्तनों पर काल कूट जहर को लगा करके चोटे-चोटे वच्चों को पिला देंगे मर जाएगो चोटने एक सो छोड़ा एक सेकंड में तो वाको धार रह जाएगो जिन्दा स्या पाय यह तत्वी साध्वी में संदर साध्वी का बढ़िया संदर सभे भेस दरके में में जाऊंगी अब बढ़िया संदर लम्बों सो घूंगट डालो हमारे व्रज में बहुत लम्बों घूंगट चले जो घर में वहू रहे जेट के ताइए अपनों से बड़ों के लिए हमेशा इगूमट डलो रहे यह मर्यादा है मर्यादिते है परदा है परदा करो अच्छी बात है नजरें को जुकाएं है गर की वहू की नजर जुकना चाहिए परदा हो या ना हो बागे व्यारी को भी परदा कभी कभी लगता रहता है परदे में बैठे बैठे क्यों न मुस्कुराए अरे आगए तेरे दिवाने जरा परदा हटाए आगए तेरे दिवाने जरा परदा हटाए आगए तेरे दिवाने जरा परदा हटाए आगए तेरे दिवाने जरा इस साबरे के मल में यही एक है वो आसा मैं भी तो आया दो कदम मैं भी तो आया दो कदम जरा तुम भी बड़ाए आगए तेरे दिवाने जरा तुम भी बढाईए आ गए तेरे दिवाने जारा तुम भी तो आईए और देखिए इसलिए पूतना ब्रज में आई बैया के काम के लिए कहते हैं जो भी एक माय का बालक मिलता है पूतना पकड़ करके उसको मार देती है मार देती है पूतना मार रही है बहुत बच्चों को मार दिया और बाद में सीदे नंद बाबा के महल के पास में पहुंच जाती है और जैसे ही महल के पास में पहुंची पूतना तो भीड बहुत थी और पूतना ने पूछा भीड यहां क्या हो रहा है अरे गोपी तो को पतों न आए नंद के यहां पर लाला हुआ है छोड़ा भयो है बई के उत्सो चल रहे हैं अच्छा उत्सो चल रहे हैं अच्छा ठीक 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 के और फिर पूतना अंदर पहुंची लंबो गूंगट डालके रख़ा है कोई पहचान भी न परो और पूतना अंदर गई तो पूँचा यह सुदा कहा है यह सुदा को बुलेए अब किसी के गर में कोई उत्सो हो कोई भंशन हो कोई साधी हो कोई जन्वस हो तो रिष्टेदार बहुत आते हैं तो पुराने रिष्टेदारों को नहीं पहचान पाते हैं भूल जाते हैं अब यह सुदा जी आई पूतना से मिली पूतना जी ने कहां अरे यह सुदा तोने मोग को पहचानों ना है यह सुदा ने कहा छमा करें वहन मैंने तो को पहचानों ना है हाँ काय को पहचाने की तू जो नंद वाबा की पत्नी है खापी के बड़िया हाथी खट्टी है गई ना पहचानों मैं त्यारी बच्पन की सहली हूं अब यह सुदा को काम था भूले हाँ ठीक है भूले बस लाला की दरसन करवे केताई आई हूं तो यह सुदा ने कहीं दिया ठीक है लाला पल्ली में सो रहा है जाए दरसन कर लीजी जुला लीजी और बदाई तो होई रही लाला जायो है यह सुदा ने यह शौहजर दला जायो है, यह शौदने, जाला जायो है. लाला जायो है, लाला आयो है. और जबू पूतना पलने की पास में पहुंची और जैसे ही पहुंचती है लाला को उठा लिया और जैसे ही पूतना ने लाला को उठाया लाला ने नेत्रबंद कर लिये नेत्रबंद कर लिये इसके तीन अर्थ है संतों का भाव है कि ठाकुर जी ने इसलिए नेत्रबंद कर लिये क्योंकि देखो तो कैसी है ए पूतना मैं तो ब्रज में माखन खावे के ताई आयो हूं और ए पूतना मुझे बिश पिलाने की लिए आई है इसलिए नेत्रबंद कर लिये दूसरा भाव या है बोले ना जी का दियान क्या बोले बोले ना जी ए बिस तो पीने का काम आपका है बिस आप पी जाओ दुग धम पी जाएंगे और तीस्तरा भाव यह है कि कनिया ने सुचा चलो ठीक है कि पूतना है तो मेरी मौसी और मौसी मां होती है चलो जो गति यसुदा को देनी है वो गति इस पूतना को भी दे देते हैं कनिया करुणा निधान है और पूतना लेकर कै आस्मान में ऊढ़ गई, आसमान में लेकरके उढ़ गई अब पूतना ने सोचा चलो इस्तन पान करा देदे हैं और येसे इस्तन पान कराया एक मिन्ट दो मिन्ट पाँच मिन्ट दस मिन्ट एक गंटा दो गंटा तीन घंटा है गए पूतना सोच रही है बहुत देर है गई और यह तो कालकूट में से दोमट में खेल हो जाने चाहिए अभी तक नहीं मरा और जब कनिया पूतना के प्राणन को खीचने लगी पूतना पर चिलाने लगी अरे कनिया छोड़ अरे कनिया छोड़ कनिया कहते हैं मैया या तो मैं पकड़ता नहीं हूं और पकड़ता हूं तो फर छोड़ता नहीं हूं मैया वो को पकड़ वोई आवे छोड़ वो नहीं आवे अचोड़ने वाले नहीं है और कनिया ने फिर धीर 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 उस पूतना की आत्मा के लिए पूतना की आ अब यब पुतना का बद हो गया पर उसमें से जोती निकली बगमान में बिलिन हो गई अब यह अब यहां अब यहां पर मियां को पता चलता है और मियां को जैसे पता चला कि वह गोफी जो आई थी उसने लाला को उठा करके चली गई है मियां रोने लगी मियां रो रही है अरे अरे मेरा लाला कहां गया मेरा लाला कहां गया है कि मेरा लाला कहां गया है कि बावा आए दोड़ते में अरे मियां अरे यह सोदा त्यारी सहीली आई थी तुई तो कह रही थी भच्पन की सहीली है वाने लाला के दर्सन किये और करवे के ताईं वहीं लाला को ले करके चली गई मयां रोते रते हुए नीचे गिर गई और सोच रही है कह रही है अरे मेरी आखों का तारा कहां गया मेरे लाल को किसकी नजर लग गई है मेरे मेरे लाला को किसी ने जादू तो ना कर दियो है मेरे जीवन के प्राण को किसी ने हर लिया है बाबा नंद बाबा बाबा मुझे मेरो लाल चाहिए मुकों और कच्छू ना चाहिए चाहिए मेरे प्राण को ले ले मेरा सब कुछ ले ले लेकिन मेरे लाल को लाकर के दे दे हैं अभी तो लाला की शेवा भी नहीं कर पाए और उन दो फैर के समय ब्रजवासी सुवेरे सुवेरे मतुरा जाते हैं कंस को दूद का टेक्स देने के लिए और जब बापसी में आए तो मार्ग जाम था ब्रजवासी चर्चा करने आंधी आई नहीं तूफा नायो नाय बारिस भाही नाय पर ए रस्ता मार्ग जाम कैसे है गओ ब्रक्ष कैसे किर गए अउदोब पूतना कितने किलोमेटर की कि थी पता है अठारा क्लो मेटर की थी इतना लंबा विशाल सरीप था उसका और साड़े ब्रज में कनियां को डूड रहे हैं हर घर में सारे ब्रजवासी निकला आए घर घर में डूड डूड रहे हैं कि सारी जगे पर खोज रहे हैं कनिया नहीं देखे मैं यह से कहां मैया कनिया तो कहीं नहीं देखे सारे मंदल में देख लिया है अब तुम मत्रा जाना पड़ेगा मत्रा साइट ही देखना पड़ेगा कि पतोनाय कौन थी त्यारी सहेली बाके घर पर चलते हैं यह सुदा कहती हैं बाद सहेली को तच्छु पतोनाय कौन थी कहां नाम है कहां पर आई थी बर्जवासी नोंने देखे देखा यह मारग है लेकिन यह तो किसी का सरीर लग रहा है अरे आज यह पूतना धन्न हो गई है किसी के हिर्दय पर काम नास्ता है किसी के हिर्दय पर राग नास्ता है किसी के हिर्दय पर कुछ ना कुछ नास्ता जरूर है आज यह पूतना धन्न है कि आज इसके वक्षस्तल पर संसार का मालिक नाच रहा है संसार का मालिक खेल रहा पूतना पूतना अरे इसके वक्षस तल पर इसके सेने पर यह कनिया किलकोली कर रहा है खेल रहा है अब अनंद बाबा बगर सब लोग आगए कनिया को नीचे उतारा अरे लाला यह तो पूतना है पूतना आई थी अब बोले पूतना को कैसे क्या अलग करेंगे तो कहते हैं पूतना का जहां सरीर गिरा है वहाँ पर ब्रिज में गाम है गया हो मुडो गिरा मुडोसार मैं आज भी गाम है पैघाम है मुडोसार है हाथ गिले हात रस इस हम शरी मांकरि नाखपूर में थे अ क्या करना कर महाराश्ट में और तर अदार पर देश में नहीं वह नहीं कानपूरर तर नाखपूर की जो दूरी है 50 कि º2 कलोमेटर की नो आप अपनी उंघलिक आइसे करके लगा इसाय से लेकर कि आपकी नाग तक नौ लाएंगे अभी मत लगाओ घर पर लगा लेना और पर पूतना को पैर अलग किया एक हाथ अलग किया खंडन खंडन किया और पूतना को जलाया और जैसे हैं पूतना को जलाया तो सुगंद निकल ही उसमें ऐसे कि पर्षशर जी कहते हैं कि एह राजिये भगवन कि पूतना तो राक्षसी तो दुर हुंन अशायी थी पर सुगंद क्यों निकल नहीं है सुगदेव जी कहते हैं कि जिस इंसान के लिए भगवान इसपर्स कर लेते हैं उसकी दुर्गंद को ले लेते हैं और अपने सरीर की सुगंद उसके अंदर भर देते हैं इसलिए पूतना के सरीर के अंदर से सुबंध आ रही है चंदन की खस्व हुआ रही है अब भया लाला घर पर आए अग तो बरजवासी क्या कह रहे है जुग जुग जी बैरिया सोधा मैया तेरो लह लेना जुग जुग जी बैरिया सोधा मैया तेरो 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 लेना जुग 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 जी बैरिया सोधा मैया तेरो लेना अजिवार आए हो राधार कुने लाज लिकी गए और क्या बड़ भागिन तू मात्य सूदा ऐसो सुदेन जायो बड़ भागिन तू मात्य सूदा ऐसो सुदेन जायो पूरन ब्रह्म जगत को स्वामी पूरन ब्रह्म जगत को स्वामी मैंने गोदि खिलायो जागो लाड जुला पे पालेना तेरो लालेना लाड चलावे पलेना तेरो लालेना जुक जुक जीवे दियासोना तेरो लालेना जुक जुक जीवे दियासोना मियान तेरो लालेना अरिवो चिराले चिराले करें पूर्णियों डिख करें ने खुर। कि यरीया, सुद्संदा जिरो ललना, तिरो ललना, कि यरीया, सुद्संदा जिरो ललना… और क्या है। कि दन घडि जब हो बेए सोदा पहिया कहकर बोले को दन घडडि कब आई की जब किसी का छोड़ा पहली बार मां बोता है तो अच्छा लगता है कि नहीं लगता है आप लोग लह ने क्या वोला नहीं है बोला एक ही नहीं तो तो रहाद उड़ाओ तन गड़ी जब हो बेया सोधा मैया कैकर बोले नू पुर बांद दू चर्णन में पुर बांद दयो चर्णन में घुट्वन घुट्वन डोले घुट्वन घुट्वन डोले पकड़े बाबा की इंगरिया तेरो लाले ना पकड़े बांद की जोगरिया तेरो लाले ना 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 पकड़ करके चलता है कि नहीं चलता है वालक यह जतने बैटे हैं ना सोच लोग अगर आपने कनिया की उंगली नहीं पकड़ी ना तो आपको आपका बेटा भी नहीं पकड़ेगा पर उंगली हाद उपर करूँ अचिह हो हाद दी अर यह थान करें पर यृ नहीं हैं इसा है परफ्कक करें अपने जगरीक कर सकती है डोन हंद फ़रकि श्ट्रश्मिक पड़ीच ऑपक उपक बडे हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर चुकाओं मैं यह 113 में वाली भागवत कता हो रही है और हम लोग हर कथा में आनंद लेते हैं त्वाद जी की कता है आप लोग दो रहा लुडाओं आप लोग भी आनंद लो अगर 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 आनंद अगर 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 अभू तु जुग जुग जीवे लिया सोता पिया मेरो ललेना जब लाला का चनम हुआ तो बोलेनाची को पता चला तो बोलेनाची भी आ गए और जब आ गए तो मैया ने दर्सन नहीं कराया मैया क्या कहती है बोलेनाची आए मैया बाहर आई मैया ने का लाला के दर्सन ना कराऊंगी बाबाने का आसा लेकर बड़ी दूर से दर्शन करने आयो आसा लेकर बड़ी दूर से दर्शन करने आयो आसा लेकर बड़ी दूर से दर्शन करने आयो तेरो क्रिष्ण जगत को सामे जगत को सामे मैने गोदी खुलायो मैने गोदी खिलायो ओ तेरो लेकर ब्लायो मैने गोदी बाब अंदीना तेरो लेकर वए ना जुमित को जोंदी तerson को सामे तो आग उपर करके जिरादेर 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 अभी बहुत नानद आने वाला है और कल्ले तो भगमान का बिभाय है दो भगमान में तो नाचा जाता जूपा जाता है हरी वो अटाव कर दो कर दो जब जब भोले नाची आये जब भोले नाची आये तो मिया ने क्या कहा दर्सन ना कराउंगी दर्सन ना कराउंगी आप देखिये भोले नाची नहीं आये कहा कि दर्सन ना कराईगी मिया मिया ने कहा ना कि अपनों देखो है कभी सीसे में देखो है कि ना देखो कि हमारों मौड़ों कैसा है एक बार सीसे में अपनों मौड़ों देख ले सपतों चल जाएगो कि तु अपनों मौड़ों देखो तो स्वेम डरब जावेगो मिरों लाला तो छोटों सो है नैक्स सो है डर जाये ना दर्सन ना करावेगी तो मैं यहीं बैट जाओंगो धूनी रमालों को कि घए तो बैट जाएगो थुमई रमा लेगो तो करेगो कंद दर्सन नहीं हां मैं यह टेरो लाला टेर छोडा नेक्स वालों करेगो और बढ़ों को तो बाहर आवेगों के ना आवेगो को तो दर्सन कर लूंगो अगर ऐसो है जाएगो तो मैं अपने लाला को बाहर निकालूंगी ही नहीं अंदर ही अंदर रहेगो बोले नाचिने का मैया अभी ना निकालेगे पड़ाई के लिए विध्याले के लिए तो भेजेगी के ना भेजेगी मया जा दर्वाजे से ना निकालेगी तो दूसरे मैं दूसरे दरवाजे निकालूँगी बाबा कहते मैं बहाँ अब हाँशन ऑगिंए तो बबाबा ने का तो चलो जब विभाय तो बराद लेकर के जाएगी कि नहीं जाएगी मिया ने कहा दारी के अगर तूं बैठर रहेगो तो लाला की बराद निजावे की बराद आवेगी लड़की वाले या जाएगे और साधी है जाएगी लेकिन लाला के दर्सन नहीं कराऊंगे जो मांगे सो लेले बाबा भोजन कहा कराऊंगे मेरो देव डर्व गोवावा पालक में न दिखाऊंगे मेरो छोटो सो लल निवा तेरो लले ना मेरो छोटो सो लल निवा तेरो लले ना मेरो छोटो सो लले ना मेरो छोटो सो लले ना कुस्ति से करके कुस्ति नहीं करना है कि माता है तो कुस्ति कर रही है हो एक साथ में उठाओ जोर से बोल करके एक बार और बोले लाला के लिए सब गोप्याओं ने जुग जुग जीवेरी यसोदा मिया तेरो ललना अब बाबा से मिया कहती है दरसन ना कराऊंगी माया काल डरे या में एक दरसन मैं तो पाऊंग वो मेरे भगवान है अपने लाल में को आपको नहीं दिसाथ दिखा सबती हूं मैं या नहीं कहां और बोले ना जी को जब लगा कि यह दरसन ऐसे नहीं कराएगी कुछ न कुछ करना पड़ेगा तो कहते हैं भोले ना जी के साथ में भोले ना जी के एक बढ़िया मित्र हैं का गोशंडी जी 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 और भी बढ़िया इनके अध्रा के पास में पढ़ता है घूते सुर के पास में है नाम सुनाओं का भोते सुर महादेव इस्टे सन्वी पढ़ती है पुले ना जी जाकर के महां बैठ गया हम और जैसे भोले ना जी यहां से गए वहां बैठे समाधी लगाई तो यहां कानेया की समाधी खुल गई कानेया रोने लगे लिया कानेया बहुत रो रहे माया स선वय लाला चुपना हेलों बहुत देर हैं गाहां आता है है कर दिया को याद आया मुक्यों तो ऐसलें सब्सक्राइब कर गया हो न म्हें तब से बाबा गये हुए तब ही से मेंरो लाला रो रहा है बाबा को ढूड करके बुला करके लई। और सखी गई बाबा उसे कहने लगी कि चल रे योगी नंद भवन में तुहे मात यसोदा बुलाई रही बाके लाला को नजर लगी है नेके राईलों ने करेवावे बाके लाला को नजर लगी है नेके राईलों करेवावे चल रे योगी बड़ा अच्छा योगी है योग के द्वारा कनियां को रुला दिया तुहे मात यसोदा बुलाई रही लाला को नजर लगी है ने किराई लॉन कर वाबे है कि लाला को नजर लगी है बाबा ने कहा हुए अपने चिला से वह काम मनिया रही चिला चल थैला उठा लिए वस्ता उठा अब बहां गए है अब बहां गए तो मैं मैं आने का नहीं दो बाबा ने आएंगे एक बाबा आएगा अंदर पहले में दर्सन कर लूँ तुमारे लिए करा दूबार अंदर गये और यहीं बोले नाज जी और काग भोशन डी यह राम जी का अवतार हुआ तो वहां भी दर्सन करने गए थे मैं अब बोले लाजि अंदर आप बोने जी दिने जैसे ही ढन्यां गये और लाला की लाला की कपल लाटाहं को देखा भी लाला रो रहा है को है मियांज Muh hun बावा ने गारे मिया टेर लाला कि की की को लेकियों हुआ आरे जो पंचांग कि पत्रा हो तो चेला कि बैक में रखा ये घ्र बोला करना तब तो पंचांग तो को या निगा चेला को करें भूले ठीक है चेला को लाते हैं कखा तुसोंड़ी जी बी अंदर ऑन लालाई दॉर लालारोहई थे मियां की हाथ में जी लाला वाय तो और रॉये और जैसे यह बाबाण यह लाला को लिया लाला जैसे है करे Haye और जैसे चुप हुए लाला बाबा ने बढ़िया दर्शन किये महिया कह रहे है ये बाबा नो जादू थी हो जो कैसे चुप है गो लाला भी अभी शी बदमासी करने लगो दर्शन हुआ पर तो ये सुदा जी कहती है की रहरे योगी नंद भवन में ब्रज में वासो की जो जब जब लाला को नजर लगेगी तब तब वासो की जो तब तब दर्शन दी और उसके बाद बंदू लाला कोड़े बड़े हो गए हैं अच्छा एक बात यह बताओ भगवान का बाके विहारी नाम क्यों पड़ा बाके विहारी नाम देखे बाके का अर्थ होता है टेरा बाके का O होता है ठेड़ा होता है तेड़ा और मौहार करने वारी की बात है महाराश्ड में मनमान के लिस्तरणी साये की पास में कि बैजापुर के पास में जो खंडाला पड़ता है कि वहां पर एक बार कथा हुई तो हम लोग बोलते थे बाग के द्यारी की जाए अब बाग के लोगों ने एक दिन सुना दो दिन सुना त्रिशन दिन आए मैरे पंड़त ब्रामर्ण लोगों से मिले महाराज से एक बात आप बोल दो आप लोगों मिलने देते नहीं क्या बोला है बताए बोले महाराज से भी बहारी की जहमत बोला करो बहां के लोग ठीक नहीं है कहां के विहारी की जहें कुम बोलते हो मैंने कहा यह विहार का विहारी नहीं है यह तो जगत का विहारी है सब के दुखों को हर लेता वो विहारी है कि आइसे किसको बोलते है ढालगों को बोलते है थाकरजी भागवान को गया जाता है कि कि लोग इस तो चली महाँरे थाकरजी है को अंदर्भ॥ hiring शक्त्री है क्या नहीं शत्रीन हैं और जाते हैं वह घुकर हो जाते हैं कि इसलिए ठांपर है आप यहां पर ऑग कनिया नीक पड़े हुए बाग के भाड़े नाम के दिये कहते हैं मैया ने पहली बार जो इस्तनपान कराया तो कहते हैं मैया ये सुधा ने चेड़े होकर कि इस्तनपान कराया पहली बार पहले क्या हुआ मैया ने पहले लाला को हाँ में लिया अगर मैंने उमल्यों में लाला को लिया तो मेरी उमली ने लाला के लिय क्रही ही और यसलिए लाला के लिए चोकी पर लिटा करके और यसुदा ने ठेड़े होकर कि इसतनफान कराया था इसलिए हुंसका नाम हो गया था थेडा इसलिए थेरा सवमुकुत सरुपर रखा किस आधा से इसलिए बागे नाम पड़ गया कि तभी से विहारी हो गया तो फिर घर में बढ़िया क्या हुआ कि मिया घर में काम कर रही थी तो मियाने सुचा एक काम करते हैं अब लाला के लिए सुला देते तो बैल गाड़ी थी एक पहले गाड़ी में अपने साड़ी को बांदिया पहले माता हैं साड़ी में ही लाला को जुलाती थी पल्ले मल्ले अल्ले पल्ले नहीं थे तो पहले माता है साड़ी बान करके सुलाती थी लाला के लिए तो बेल गाड़ी के नीचे मिया ने अपनी साड़ी को बान दिया है और लाला को सुला दिया है और उस बेल गाड़ी इस बेल गाड़ी के उपर चाज रखा हुआ है शाग रखा हुआ है वह एक पर वह है वह बच्चे है और बेलगाड़ी क्या है बोले बेलगाड़ी ठाकुरजी है जो चला रहा एक मात और यहां पर है कि छाज उपर है और कनिया नीचे है यह नी कि रस उपर है कनिया नीचे है पहले रस आपको देंगे ठाकुरजी और जब आप में रस आ जाएगा जब आप उस रस को पीना प्रारम कर देंगे जब आप उस रस को घोर के अपने अंदर ले जाएंगे और जब रस को ले जाएंगे तो नीचे पर ठाकुरजी है पर रस पिएंगे तो बाद में कि अब लाला सोच रहे हैं मैया तो मुको ध्याने नहीं दे रही है दो घंटे से गीत गा रही है दो घंटे से दो घंटे हैं गे और मैया मुको ध्यान ना दे रही है कहते हैं तभी कंस ने एक देट को वेजा उस देट का नाम था सक्टासु वह सक्टासु सकड्रूप में आया कि chant कि कईया ने कहां मामा ची रामराम आ गए है खुप सो रही हो अब नील रूप आऊगे अब तो तुम मरने वाले ओ तो ठोड़ी दे रबात पता चलेगा कुनिया ने का थी ओ वले मामा क्यार रहो कि अपनों एक फार बहुत लुप लंबो कि और लंपो जैसे कि और बेल गारिमिस जैसे जोर से इसपस किया अपने पैर का प्वर ओ और चुलिए गहीं बहुत उपर और जाकर कर निचे अयह धर्डामी से तूट गही गिर गए और मैया ने देखा मैया ने सुना एक बात बताए माँ और पुत्र का बहुत अच्छा कनक्शन है कि किसी की भी माँ पूरे ग्रे काम में कहीं भी लगी रहे चाहे कितने दूर रहे अगर उसके पुत्र को और भूक लगी हो तो रोने लग जाए मां के कानों में आवाज पहुंचे या ना पहुंचे लेकिन मां को अहिसास हो जाता है कि मेरा लाला रोने लगा है इसलिए मेरा को अशास कुवा मैं दोड़ती भी आई ना को क्या हुआ क्या हुआ रो रह रहा है कि अ रही क्यों बटाओ बहला काड़ी कैसे टूटी कि अरे मैया एक मन सुका वोलो मैया क्यों पतों नाएं बहला कैसे टूटी मिया ने का कैसे तूटी है अरे मया तेरो लाला तो जाद्युगर है जाद्युगर अरे तेहा रे लाला ने ये पेर लंपो क्यों वो लंपो क्यों बेलगा डिये मार दियो बेलगार ठूट गयी मैया गही रही है कि ओरे लाला इन एक सो छोड़ा जाको पैर कैसे बढ़ो है जाएगो कैसे लंपो है जाएगो अरे तूट गई होगी और लाला को लिया है बाबा कहने लगे जब से लाला आया है कुछ न कुछ खरावी खराब हो रहा है अच्छा तो कुछ होई नहीं रहा है अब भया लाला का नाम करना चाहिए इंसान के सोला संसकार होते हैं कितने संसकार होते हैं सोला देखिए एक मात बताएं इस तरी के सोला संसकार होते हैं इस तरी के सोला क्या होते हैं संसकार देखिए एक बहुत अच्छी बात है 16 संस्कार पूरे ही करना चाहिए तब मुर्ट्व होगी तो मोख्ष की त्राप्ति होगी और हम अगर यह संस्कार नहीं करेंगे तो मोख्ष मिनने वाला नहीं है और इस तरीक सोला संदार अबस्क है अगर स्वागन इस तरीक अद्यान्त होता है तो कहते हैं इस तरीकों अर्फी पर रखने से पहले पूरा सिंगार किया जाता है पूरे सिंगार किया जाते हैं क्योंकि 16 संसकार आवश्चक है तो पहला संसकार गरवाधान संसकार दूसरा पुन्सवन संसकार तीसरा जातकर्म संसकार चोथा जन्म संसकार पाँचमा नामत्रन संसकार शीमन तो नेन संसकार उपनेत संसकार यगोपवीद संसकार चारू केशि संसकार अनप्रा साकरण संसकार फिर कहते हैं पाणि ग्रह संसकार और मरत्तु संसकार और इसमें कहते हैं गुरु दीक्षा संसकार सरस्रिष्ट माना गया है जब तो गुरु दीक्षा हम नहीं लेते हैं तो कोई दान, कोई फुन, कोई जाप, कोई तफस्या करने का फलपराप्त हमें नहीं मिलता है इसलिए गुरु दिक्षा लेना बहुत आवश्चक है इसलिए गुरु दिक्षा हम हमेशा लेना चाहिए हर इंसान को लेना चाहिए गुरु दिक्षा के भी कई अर्थ होते हैं गुरु दिक्षा पहले तो एक गुरु से लेना चाहिए दूसरा तीन साल में गुरू का दर्सन करना आवश्चक है अगर किसी के गुरू का देहन्त हो गया हो तीन साल हो गया हो तो चौती साल में दूसरे गुरू को भी बना लेना चाहिए जिस प्रकार एक कन्या का विभाय किया अचानक उसके पती का देहान तो जाता है तो उस कन्या का हम क्या करते हैं उसकी विदा करा देते हैं बैसे गुरू दी मंतर भी हम फिर दुवारा ले सकते हैं लेकिन चार साल बार ले चौथी साल में लेना चाहिए पानी पियो जानके गुरु बनाओ जानके और उसके बाद नामकरण के लिए बुले सबसे पहले गुरुजी के पास गए वश्ष्ष्ट जी के पास गए अब यहाँ गुरुजी के पास गए गुरुजी पहले ठीक है नामकरण संसकार तो कर दूँगा लेकिन तुमारा काी में गुस्थों करना खुस्थों करना होगा एक कानत rhyme होगा आ लुष्ष्व आला में करेंगे नामकरण संसकार मुले ठीक है गुरु जी आए तो ये सुदा ने और रोईडी जी ने आपस में बात की कि ये तो चेक करना पड़ेगा कि गुरु जी कैसे है जानते हैं कि नहीं है अब भया प्रोईडी जी ने ये सुदा के लाल कनिया को लिया है और ये सुदा ने दावु वल्राम की को लिया है को साला में पहुंशे स्वस्ती वाचन पूर्वकम श्वस्ती वाचन किया गुरू जी ने और स्वस्ति वाचन करके और गुरु जी ने सबसे पहले बला धिक्याद बलम विदूहु बलराम आहा जो बलों के वलसाली है जो नाग सेस अवतार है उनका नाम बलराम है लो जो लक्षमण जी के अवतार है जो लख्मर जी का स्रूब है उनका नाम बलरडाम है वळा धिक्याद बलम विदूहु आयम ही रोहिनी पुठ्रह सुष्यंğर्दोर्मयन हिर्दै अव्हाला दिक्याद बलम विदूई बलराम है अच्छा दाउठाल के से नाम रहेगो बड़ीया नाम रहेगो दाउठť कनिया से बढ़ो है तो दाव भी रहेगो और कनिया को जैसे ही गुरु जी ने देखा और जैसे ही देखते हैं गुरु जी देखते रहे देखते रहे देखते रहे गुरु जी कनिया को देख रहे कनिया गुरु जी को देख रहे अग्या ने काये सुजाने गुरू जी क्या हुआ अरे कुछ नहीं अरे मिया मिया तुम्हारा लाला तो नारायण है नारायण और जैसे नारायण का कहाना कनया ने अपनी आप दिखाई कियो और रहे गुरू बनकर के आया है अरे मेरा नामकर करने के लिए आया है कि मेरी पोल पत्ती खोलने के लिए आया है नाम करना है नामकर पोल पत्ती मेरी क्यों खोल रहा है अगर मिया को पतों चल जाएगो कि मेरो लाला भगवान है नारायण है तो मैया मुक कहा करेगी तुम्हें पतों नाय कहा करेगी मैया मुक को अलवारी में बैठाल देगी सुवे साम चरोणियों को भोग लगा देगी गेट बंद कर देगी और मैं जा जिस माध्धम से आयो हूं वो काम मैं ना कर पाऊंगो फिर और यहां पर गुरुजी ने नारायन समों गुड़ई अरे आपके लाला के चेरे में नारायन समों गुड़ई नारायन के जैसा इसमें चेहरा दिख रहा है नारायन के जैसे गुड़ इसमें लग रहे हैं इसलिए इसका नाम नारायन है कि अच्छा मिया कि ते लिखे इसका नाम कुरस्णा गजो आकरस्ण है उसका नाम कुरस्णा है मैं नैंक अरे इसका ü sedan a हुसा है कि टीक मेया अच्छा नहीं लेगेंगा इसका नाम है रंग पलता भी यह कौन सो नाम तुम ढod लता k जैसे जैसे बढ़ायगे जै सो कलर है तो जाएग वैसी वैसी जाके नाम encanta जाएंगे कि रंग पल्डारे से अच्छा तो यह कृष्णा ही है अच्छा गुर्जी बताओ कनुवा कह सकूंका अरे कनिया को कनुवा को जो भी तो करने कहनो है कही हो नाम करन संसकार हुआ और उसके बाद मैं बंदू कनिया थोड़े से और बड़े हैं और जब कनिया और बड़े होते हैं तो बंदू कहते हैं कि और जब कनिया नेक से और बड़े हुए तो कहते हैं कनिया एक दिन की बात है कि कंस ने एक और मामा जी के लिए भेजा और उनका नाम था तरणाब्रत कि आप तरनाब्रत हो कि आयों अंदि के रुप में गोल-गोल जो आंदि होएं divers में मार्च अपरैल में जो गोल-गोल आंदि आप वह उत्रणाब्रत हैं और तां आयो अब भ игр को लाला के लिए मया गोदी में लेकर कुई खड़ी थी हैं अब लाला सोचा कि मैया मुखों जभ तक नीचे ऱी कि रवाक्क का अपनों बढ़ा दियो अ बज़न बढ़ा दियो तो मैय को वज़न बहुत लगने लगो हाथ पर लने कि लाला के लिए कुपच हो गई हो जो साइड है ऐसा तो नहीं है कि लाला को बहुत देर से लेकर के खड़ी हूं साइड जही बज़े से लाला को लिए हूं गोधी में है लाला साइड जही बज़े से मेरो हाथ दर्द कर रहो हो गया जाला को नीचे वतार दियो कि तुना वृत आयो लाला को ऊपर ले गयो लाला ने एक हाथ का प्रहार किया तुना वृत को उध्धार हो गया उसमें से जोती निकली भगवान में विलीन हो गई कि आज तो वाबा ने प्रन कर लिया कि आप तो गोकोल में नहीं रहना है बो जो कहां रहना है बो जो जो आप तो विंदावन चाएंगे सभी वर्जवासियों को ले करके और गोकल से विंदावन की ओर जा रहे हैं और विंदावन जा रहे हैं हम सभी लोग भी विंदावन चाऊंगी जराचलके ब्रिन्दावन देखो जराचलके ब्रिन्दावन देखो वाजाते में लेगे जड़ा चले के ब्रंधा वनी देगो शामे बनसे बनाने मी लेगे और देखिये, और जैसे बंदावन में गए है तो आज भगवान लट्डू के रूप में मिले है आज भगवान लट्डू को पाल बन चुके है हमारे बीच में लट्टू को पाल आ रहे हैं भण मखवाद आए उनका फूजा करते हैं स्टिरादे जूला जूल रहे होंगे राधा प्यारी जूला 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 ते मिलेगे। जूला जूला रहे होंगे राधा प्यारी शाम जोला जोला कर में रहे देखिए बागवान जोला जोला रहे हमारे बीच में ठाकुर्जी आया है तो नहां को उपर किकर करके जो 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 पूजा करना चाहे माराजी पूजा कीजिए ठाकुर्जी की जाओ अखिया उड़ी की दिया जिते बागवान जोला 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 जो स्री राधे, बैंटो मन, खड़े उपर ग्यांग। मोदर महराज कीजें। पीराधे, बैंटो मेरे, बैंटो मेरे, बैंटो मेरे, बैंटो मुदर कीजें। कंद देखो, चाम बंसी बजा दे मिलेगे चलिके ब्रंदाख में देखो, चाम बंसी बजा दे मिले किन्हें देखो, चाम बंसी बान्र देखो, चाम बंसी बढ़्ए चोटिझ चोटिया, चोटिचोटिच्वाह, चोटिचोटिचोटिध रहराभ है, अविया वृद्धीन नीतर मृसरी नीतरि मरें भॉद्धीन क्वाह, झोटिचोटिया चोटीचोटिया चोटा सो 2006 नीतरितरो कॉद्धिनितर स्भास के शेथे एए कि अप्रियारे! कि अप्रियारे! कि अप्रियां में जोटी छोटी छोटी गई Isaac को सब्सक्राइस जोटी छोटी गई Isaac के अप्रिया दरम æंग कर दोफ। आहिंति मोल के दोफ। और रखने हो! और आगे आगे गई या पीछे पीछे गवार आगे आगे गई या पीछे पीछे गवार आगे आगे गई या पीछे पीछे गवार पीछे में मेरो मदलिको पार लेच्छी मैन मेरो मतल्लवा rhyme चोटी चोटी गया जोते चोटे गवा चोटी चोटी गया जोते खा Pad कि देखिए रादे आगवान चोटे हैं तो नहां उपर करो अटाने आओखिए रादे डाने आगवान चोटे आखिए रादे आखिए जारे देखिये, अभी आप लोग फुल मस्ती से नरतनी कर रहे हैं, आप लोग भागवान की जो मस्ती होती है, वो अपने उपर चड़ाईए पहले तो क्या? अनिवो! हुँआ हुँआ हुआ हुँ इनारे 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 चोट्टी चोट्टी गई आ चोट्टे चोट्टे गई कास का वे गई आ दूद्टी पीवे गई अच्छा एक बात बताए कौन अपने धाकुरजी के लिए मांकर खिलाना चाहती है, चाहती है तो ताली वजाओ बश्या जेकी है, चोटे चोटे का, चोटे चोटे बीए, चोर्डे चोट तो, तना घंड़ा सो, तना जार जो में, रहो घंड़ा सो該, कि नह का, आ नकार जो सो, अ अ constructing को आRI अजिवाँ! करक्स आजिवाँ! सब्सक्राइद सब्सक्रावा रक्ति शिवाँ! में जाओं तो पे बलिहारी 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 आओं तो पे बलिहारी तो यह और बादे लुटक नियुटु राधे लाधे लाधे लोड़े लुटुटु नर्ड़े लाधे लुटु पर गरो अच्क अचा प्रिंदावन नियुटु या यए पर करो. चल्डा चाहते हैं। मेरा थे एदयरा थेदा मेरा थे उन रदे आदे आदिए नन फिड़ा लादे गेड़ कि नासा प्रभी बंदे दिन जाती को जिमे कपडे दे विछी रूओ कपडे दे रूहे लुपिया जिन निजाणय बंदे वाँ और मन जुपियाle Gilay जय जय श्री रादेश जोर से बोलना पड़ेगा और जोर से अंग अंतुगत्वा ठाकवर जी और पूरे स्री शाम सुन्दर और बाबा दंद बाबा सब लोग ब्रंदावन पहुंच गए हैं और जब ब्रंदावन में पहुंचे हैं और ठाकवर जी नेक्स और बड़े हुए तो कहते हैं कि यहां पर जब ठाकवर जी पहुंचें तो कहते हैं बहां भी ठाकवर जी अपना आनंद दे रहे हैं सभी लोगों के लिए सभी ब्रजवासूं के लिए और ठाकवर जी घर में थे और घर में थे नंद बावा एक बार पूजा कर रहे थे प्राता सुबह सुबह का समय था और सुबह सुबह और लड़ू गोपाल भगवाने की जय कहते हैं ठाकवर के लिए कोई भी नाम लो लेकिन दिल से नाम लो ठाकवर को दिल से पकारो तो ठाकवर आपके पास में आ जाएंगे आपका हाथ पकड़ लेंगे बस दिल में एक बार ठाकवर को बुला करके देखो दिल से बुलाईए क्योंकि ठाकर तो सभी के दिल में बसते ही है हमारी बीच में लड्डू को पाल का दर्शन हुआ कि दिल की दिल में है सूरत समाई हुई ए सूरत है दिलदार तेरी इन प्राडों के अंदर गूझ रही मुरली धुन की जनकाई हम करते करते हार गए कि हे मन मोहन तूरी जाही नही ये मन मोहन ये शाम सुंदर तूरी जाही नहीं वली तेरी वल हार तेरी भगवान को आप चाय जैसे नहार लो धन से पड़ाई से भगवान रिजने वाले नहीं है भगवान तो भाव के भूके हैं जिस दिन आपका अमन निर्मल हो जाएगा और भगवान को बसाओगे भगवान एक पल भर में हिर्दय में बस जाएंगे और वस्ते हैं तो नंद बाबा सुवए सुवए पूजा करने के लिए तयार हुए कहते हैं सुबह सुबह जब तयार हुए न तो बाबा ने पहले नारेण वंगवान का ध्यान किया नेत्रबंद किये तो लाला घुटवन घुटवन चलकर के और सिधे नंद बाबा के पास में बैठ गए चलो अच्छी बात है लाला आगयो अब बाबा ने भोग जैसे ही लगाने के लिए रखा नेत्रबंद किये वह ले नारेण वंगवान आईये भोग पालीजिए और जैसे ही खीर के लिए कहा भोग पाईये तो लाला ने खीर को उठा करके खाने लिए खाने लगे और जिसे कीर को खाया है यह क्या कर रहा है खीर को खा लिया जूठी खीर कर दी ओ यह सोधा है सुनो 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 इधर आओ इधर आओ अब यहां वावा काय को चिला रहा है अरे त्यारों लाला तो गजब कर रहा हूँ जो भगवान को भोग लगानों थो वह भोग क्वों लाला ने लगा दियो खिर जूटी कर दी चरू दूसरी बनाईए दूसरी आजका दिन निकल गया भोग लगा दिया लाला कहरे है पहले ने सालिक राम को देख लिया बाबा ने जेसे इशनान करया पंचा मरत से दूद्ध बडिया दैरीी साहे दो बडिया चीनी मिटिन इसे बड़िया अढ़ा है और या अंक रहा हुँ रहना स्ट्रे प्श पतोड़ करके आए बाबा कुस को तो तोड़ने गए उतने में कनिया ने ब reliesकमाल कर दिया लाला ने कहा कि इस सालिगराम को उठाइओ और मुखमे रख लिए बाबा आये बाबा ने देखा सालिगराम नहीं देख रहे कि उरे लाला तैने सालिगराम देखे है का अब लाला कहा बोले मुख में सालिक राम है तोई सो मैंने ना देखे लाज सालिक राम है अब बावा समझ नहीं पाए और खोज लिया बोले सालिक राम तो दीखना रहे आप लोगों ने सुनाओगा एक महराज हुए सुतिक छड़ाज जी कहते हैं उनके गुरुजी ने इश्णान कराया अब यह सालिक राम को इश्णान करने के वाद गुरुजी ने कहा बोले सुतिक छड़ाज जी देखना मैं आता हूं थोड़ी देर में और वहीं पर फल लगा हुआ था गुलाब जामुन का फॉले ए तो मुझे खाना है तो सालिक राम को उठाया वो उस में मारा पता चला की जामुन हात में वो सालिक सालिक राम जू जलमें आप कैसे इओनेंगे कैसे खोजेंगे गुरु जी हैने वाले काम करते है invented हैं ख़ंना है यही रख दैते हैं और सालेक राम को रख दिया बना करके गुरु जी आयि वडिक्सी अरर साले करा मंपाया दो प्र तोलमंहें रखा वह बढ़िया साफ कर रहे थे और सॉता किया za भ्र मॉस् Earam बुढ लिवढ अ और जिब गुठली वागा तो गुरूजी ने कहा क्यों रहे सृतिक्षण जी एक क्या है सालक राम जी गुठली बन गए कि अफ्वतिक्षण जी ने कहा आपकी बहुत बड़ी गल्टी है क्या गल्टी ऑफ गुरुजी करें नहीं सुधिक्षण यह तेरा कोई ना कोई इसमें तेरी चाल लगती है गुले गुरुजी यह सालेक राम ही है पुनी पुनी चंदन पुनी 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 चंदन पुनी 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 कि सिस्वी कि गुरु के पास अच्छा होना चाहिए एक बार की बात है एक मंदिर में एक विद्यालाय में बहुत सारे विद्यारती थे गुरुजी ने सोचा इस विद्यालाय का उत्तरादीकारी बनाना है इसको बनाओं कि सोचा उत्तरादीकारी कौन बनने के लाएक है परच्छा लेना पड़ेगा तो गुरुजी ने सभी ज्यारतों के लिए एक एक फल दिया जाओ एकेले में खाकर के आजाओ जो सबसे पहले आजाएगा उसको मैं उत्तरादीकारी बनाओंगा कोई गया वास्तरू में खाकर क सबसे लोट आयं में उन्धतरादीकार के दोन हो गया मेंगे और अभी तक नहीं आया को जब आया चैनल को लिकल कि निकस्दरे अया पताउड कि योडिकि योशन का टाब्स पांकल दो मीच आपने यह कहा था कि फल को एकांत जगे में खाना कोई देखे नहीं क्या बताएं गुरुजी मुझे एकांत जगे कहीं मिली ही नहीं चहां कोई नहीं देख रहा हो अरे संसार के लोग नहीं देख रहे हैं तो कोई वाप नहीं संसार का मालिक तो देख रहा है उसकी नजर देख रहा है उसकी नजर में उसके केमरे में हम छुपने वाले नहीं हैं दिख जाएंगे और और तो बाबा ने का लाला बता साले ग्राम को है वो ले साले ग्राम लाला जब नहीं बोले तो कहते हैं मैं भाबा समझे के भूल कही न हरो वैसे तो लाला बैठ जैन si AB which Sum कूं सब्सक्राइब फश्सक्राइब तो मोड़ों को एक ठिसक्राइब TRAV आकर बैदू समझ गे मोरी में रखो है आगा ओ जैसे आकि यो लाला ने साले कराम दिक्ट है क्यों हो रहे ऊई है अज तो तेरे लाला ने अधिकर दी अरे कहां कर दी ओ अरे साले कराम को मूह में रख लिए वस्ब गंदेकर दी बाबा ने पुछा लाला चाहे बता तो एने साले कराम को कहा सोचके मोडे में रखो है लाला इसके रहे अरे बाबा कहा बता है तुम डेली दिन साले कराम को साहद से इसनान कराओ दूद से इसनान कराओ दही से इसनान कराओ मक्षन से इसनान कराओ और चीनी से इसनान कराओ जो साहिद इतनी मीठी हो वे और ये तो ना जाने कितने दिन से इसनान कर रहे हैं तो ये कितने मीठे होएंगे जई चक्रवे रख लिए हो मैंने साले कराम को फिर बड़िया ब्रामणों को बुलाया बाबा ने फिर से पुना इसनान कराया अविशेक किया अब या लाला ने एक से और बड़े हैं गए और जब लाला और बड़े है भई अब लाला ने एक अपनी मंदली बनाई चुरकोट चोर मंदली अब लाला ने एक बात बताएं लाला जब बड़े थोड़े हुए आज मिया ने देखा इस मंदली बना रहा है इधर आओ मिया ने बुला लिया लाले करें मिया का मिया मुको तु डांटी डांटी रहें तो से बात नहीं करूंगो ना करेंगो मत कर अब यह जब पैसे तोतो में में थोड़ी से होने लगी मिया मिया से कनिया वोले अच्छ अ एक बात बता तो सम्पोहुत अदिन से बात कर वह चाहूं पोहुत दिन से सोच रहा हूँ आज समय मिलो है वो को मिया एक बात बताओ तू जाना दूद से प्यार कहार कर पूत से प्यार करें या जले दारी के दूद तो बहुत है पूत तो ये कही और लुद से कौन प्यार कर है पूत सभते ही यार करें अपने बा कमकू सु sorta Lala बोले रिम्म मुखों तो पर तो बिल्कुल विस्वास ना है मैं कैसे विस्वास करूँ लाला बोले अच्छा मैया एक बात कर बता तू जादा दाउ से प्यार करे के मुझे से प्यार करे यह नहीं का दाउ तो बड़े है तू छोटो है छोटे खोसब चाह वे लाला बोले मुझे विस्वास ना है अच्छा मैया एक काम कर बोले कहां काम करूँ पहले चूलो जला और चूले में बोले उपर दूद गरम करवे के ताहीं रख देओ और फर तू मोखंबाल में टांग ले ले पतो चल जाएगो दूद से प्यार करें के पूद से प्यार करें मुझा को याद आया ओ वहां दूद उफन जाएगा दूद तो करम करने के लिए रखा है मुझा ने लाला को नीचे उतारा दोड़ करके दूद को उफनने से बचाया तो यहां पूद उफन गया दूत उफनना ठीक नहीं है अब लाला उफन गया महिया से बात नहीं कर रहा है तो से बात ना करूंगो दूर है जै मेरी से लाला ने जब ऐसा का ते मयकर दिए अरे काय को परेशान कर रहा हूं आuki अजा मेरे ने का नहीं आँगो अरे नहीं आना है तो मत मैं दाउ600 मैं तो मैया तो दाव को ले लिए कि मैं तेरे से चोटी ना गुत्वाँगो मैं तो चोटी दाव की बाद दूंगी अब लाला शुच रहे हैं धमकी तो चली नहीं रहे है ऐगे अगरे और चैश्वाँ और टीरे पास बिल्कुल नहीं हम तरा क्राव या यह ऑलाला जोर से रोने लगे एक गंटा हो गयां रो ते मिश्कुने लगे अगरे लाला जान्हा रोएगा तो बीमार पड़ जाएगो मॉया ने नाचने लगे मॉया ने सुचा कि फर बाद बगड़ गए देख लाला तो को ताजो मांखन अभी ना मिलेगो सुवह को मांखन रखो है आज कोई मांखन ने लूमो तो अभी ही लूमो नो ताजो मांखन लूमो सामने बुलो कि मेहां ने नहीं दिया है ही दी रोने लगी मैहां सोच रही है क्या से चुक रुई होई लाला इरे मांखन ना चंद ममा चंद मांब जिंके सथोर ने कर रहे हैं कि यह मेल्या मौज कुछ चंदा मामा दूर से ना देखने चंदा मामा तो चाहिए एí ए ए का कुआ in रिखा दीओ और नीचे दिखा दिखा दिए हा और जैसे कनिया ने हाथ डाल तो चंदा मामा तो थे ना है कशुना है मैया तुमो को बहुत पागल समझ रहे यह का तू मों को जाने ना है मैया सोचले चंदा मामा रोने लगे मैया कहते हैं अरे अरे चंदा मामन है लाला एक और तेरे लिए कुछ अच्छी सी कुछ दूंगा बोले क्या लाला तेरे लिए तेरे लिए हम बहु लाएंगे बहु आहां बहु के जैसे ही सुनी लाला तो बलकुँ प्रसंद हो गए बोले मैया अब तो बहु ही लूंगो मैया मोने को बहु चाहिए अभी चाहिए दे दो मुझे बहु मैया ने कहां गैसा जाने कहा करेंगो मयाज बहू को कहां करके ऐंगो जो कियो जाए वही करूंगो अच्या बता कहां करेगो a अरे मयाज तो यह पतो ना है है जब में गया चिरावे जाओँ गो तो बहू के ताई जैम में रख लूगो घैया चिराऊंगो तो वाक को मोड़ो देखूंगो महिया सुच रहे गुडिया की बात कर रहा है अरे बहु कहा होए तो यह पतो है नहीं मैया बहु चाहिए राधिका गोरी से विरज की छोरे से मैया कराए दे मेरो भ्या राधिका गोरी से विरज की छोरे से मैया कराए है मेरो भ्याद उमर तेरी छोटी है लंगोट तेरी छोटी है कैसे करादू तेरो भ्या राधिका गोरी से विरज की छोरे से मैया कराए दे मेरो भ्यादू जो ना प्याह कराए तेरी गईया ना ही चराए आज के बाद तेरी मैया तेरी तेरी पर ना आओ आएगा रे मजा रे मजा अब जीत हार का राध का गोरी से विरज की छोरी से मैया कराए दे मेरो भ्यादू जन्दन की चोकी पे मैया तुझको बेठाओ जन्दन की चोकी पे मैया तुझको बेठाओ स्याम सवेरे मैया तेरी चरण दब बाओ पोजन में बन बाओंगा बन बाओंगा छपन फिरकार से राध का गोरी से विरज की छोरी से मैया कराए दे मेरो भ्यादू जन्दन की चोरी से मैया राधिका से करा दीजिए विवाय करेए मैया ने कहा ठीक है लाला विवाय है जाएगो और उसके बाद में आज भगवान ने जो मंडली बनाई थी तो मंडली में कहां दिखे एक मात था तो सब्सक्त की बालक सबसे पहले घर में ही चोरी करता है कहां चोरी करता है घर में सर परता है अब लाला ने अपने सखाओं से कहां देखो भी आओ अपनी ए मंडली है में अजक्स हों गया आप लोग अपने अपने घर में चोरी करना और सुवेरे सुवेरे आना अपने अपना रेजल्ट दिखाना अब कनिया भी अब पहली बार चोरीकर रेक निया रात्री का बढ़िया समय है रात्री के समय मिया सो रही है यह पहली बरह ने almost देखाओ भीया प्रिष्यों दीपक जंड रहो थो लाला उठे सब्से पहले दीपक को भोजा दिव है पहली वार चोरिये लाला सुचरें पहली वार तो पकड़ाँ में आना नहीं है कि मेरा चोरी का जो रश्टी तरी वह रद्ध हो जाएगा है इसमाप दो जाएगा परमी संदी मिलेगी चोरी की दीपक बुजायो और जैसी दीपक बुजायो तो हैगओ अनेरो और जब अनेरो आगओ तो भै दीपक पास में एक पुरानी मठकी रखी थी माखन की भरी हुई और कनिया को हात नेक सबसे पहले महिया ने लाला को दिखो लाला तो सो रहा है मठकी कैसे फूटी महिया ने सोचा साइद बिल्ली आई होगी मठकी फूट गए लाला हस रहे हैं बड़ी अपास हो गए बिल्ली का नाम लग गया पास हैं और शुवेरे शुवेरे सब सखाओं के साथ में मिले पदुमंगल आयो बोले लाला छमा कर मैं आथ से चोरी ना करू लुट का ना करें तो पतों ना है मेरी हालत कैसी भी पुरी रात भर अरे कहां है अरे मैया ने वोको रात में बांद के डाल दियो और लगा सूदम सट्था बहुत रात बर मारो है और रात बर में पिटके आ रहा हूं है कैसे है और चोरी करें तेरों परणाम है सब तैने लिए है कि अरे कहां बता एक दिपक जलना था वो दीरे दीरे जलना था मांखन ठीव से दीख ना रहा हो मैंने दो दिपक और जला लिए कि मांखन तो अच्छो दिखनों चाहिए और बढ़िया मौकर मैंने उठा करके अपड़िया खा रहे थे हाथ दौनों हाथों में हाथ आगए चीकने मैंने सोचा कि मठकी के लिए चीके पर रख दे और चीके की चकर में मठकी शूट गई और मठकी जैसे फूटी मया की नीद टूटी तो बस अफर उसने मुझे तोड़ दिया पूरा अब भाईया आशर चोरी ना करूं लाला ने कहां देख भाईया जो कोई हम बिजनिस करें प्यापर करें तो घाटों बाड़ों तो लोगी रहें अभी घाटों आएका वांगे बाड़ों है जाए को को अब यह लाला कि कहते हैं अहीरी की छोरी ने चचिया और चाचे पे नाच नचायो भगवाय तो थोड़े से माकरन के लिए नाच दिखाते हैं गोपी आती है लाला एक काम करो एक गोवर को ठभादो ऊपर सहरा दे दो ना लाला कहते हैं सहरा ऐसे ना दूँगो जितनी बार उठाएंगे उतनी बार माखन को एक लोदा है जाएगो अब काना कर निया ने एक बार उठा दिया दूसरी गोपी आई मैं थो पढ़ो लुख हो तू है ना है वह हिसाब भूल जाओंगो कि कितने मांखन के लोणदा है रहे एक काम करो जितनी बार उठुवायेंगी उतनी गोवर की बिंदी मेरे चेहरे पर रखते जाना बाद में गिंदी कर लेंगो उतने मांखन के लोणदा चाहिए है अब उठवाते के के सारे चैरे पर गोवर की बिंदी और दान गली मान गली प्रेमंगली कुंझ गली में और बुड़िया गए अपने मया के पास मैयाने जैसे देखो मोड़ा जो क्यों कि औरे लाला जिम्होडों तेने कैसे बना के रखो है अरे मिया तुम्हें पतों नाय आज मेरी नौकरी लग लगई तो पतों ना है नौकरी करके आओं कहां के रहो कहां नौकरी लग गई है अमने गायों की सिवा करूंगो गोवर उठूआँगो यह ने का अच्छी बात है मैया आई लेकिने चैरों तेरों ठीक नहीं लग रहो मैया पास में आई और चैरे पर हाथ बेड़ दिया पल्लू से साड़ी की पल्लू से सब कुछ बढ़े सम्मिट गया मैया करें मैया ने कहां अब अच्छा लग रहा है मैया कहां बताएं तो यह ने सब हिसाब को सब रचधी होते हैं अब कॉन से कितनों मांखन कर लोना चाहिए सब की जगेत भाटर वियर सब करते हैं हिसाब कें तो भूल गए cm कनी आम कसरे मां लेने के लिए हमाखन लेने के लिए कि अब मां लेने के लिए कि उप उप पिके है साब बताओ dollars कितना है कि रही कहते हैं साब भूल गए चहरा दो लिया माहिया ने अच्छे से नाच के तका ओक रिखाओ एक कमर पर रखो और फिर नाचू कर देखाओ एक बार नाचाहे एक ने माखन दे दिया अब इसे नहीं अब चुन दिया को ओड़के नाचो इसे भी नाच रहे हैं माखन लिए पड़ी आप प्रसुन नहीं अब ब्यांएए एक गोपी को नाम है चंद्रावली चंद्रा व़ली के घर पर कनिया चोरी करवे कैंद मिद्री को सबसे क्या पकड़े कर मिद्धा प्रसान कर देगी पकड़ लिए हो जाने तो अब कहां करें तो गोपी ने एक रूम में बंद कर दियो गोपी भाग गई बाहर ते कुंदी लगा दे गोपी जारी है मिया से सिकात कर रहे के ताइं लाला ने सोचा हाथ को गलवड है गो चोरी कहा करी पखरे गए लाला को कह दिख गये हो भई को छोरा दिंख गये हो वैं चतरा वली को य्क को लाला को बोला मुलें लाला इतकů भला तेरह मैया ब्रचा सय और को दोखैसे से से कुंदी बड़ी घमड में आ रही है आज तो कनिया की सिकाथ करना है ओ ये सोधा ओ शुदा महीं ने कहा काई कुछ ला रही है मैं चलाओना का तो ये पतो है का बाद के रिए चलाएना काई चला रही है बता अरी मैं या देखा माकन खावे के ताएं हो तो खा ले कच्छू बात नहीं परमाकन खावे और पुरानी जो बुजिरकों की मटकिया है मटकिन को भूड़ दे यह तो अच्छी बात नहीं आज तेरे लालो को मैंने कवरूं में बंद करके आई उन्चलो देखो मैया कहती है तू बावरी है तू पागल होगी है मेरो लाला अंदर ब अच्छी बावरी लाला मेरे घर में रूम में बंद है जहां जिस रूम में मठ्की को खोड़ा है मैया कहती है लाला को बलाओं का भले लाला यसे नहीं आए वह लाला तो आए लाला कनुआ कनुआ इदे रहो कन यह आगे अंगों मेरते हुए आप अचल के पीछे छिप गए विया ने का देख लेगो पी चंद्रावली लाला है कि ना है अब तेरी खैर नहीं कल प्रावंगो और तेरी ही चोरी करूंगो और कहूं की चोटी के लिए पती की चोटी से बांद दिया और चोटी को बांद करके कनिया तो आगे अब रात्री में पती को जल पीने के लिए उठना था पती उठे और जब पती जी उठे तो चोटी उतनी और गोफी कह रही है अरे इतनी रात को क्यों पाल तान रहे हो एक बार होगी पुले जोर से क्यों तान रहे हो अरे मैं नहीं तान रहा हूं यह चोटी तान रही है क्यों मजा करते हो चोटी चोटी कैसे ताने की तुम ही तान रहे हो सोजाने दो अरे कोई सुनेगा तो क्या कह अघज़ गपनेले love अंद एक अरे मैं नहीं लिए चोटी मेंी है तो जोटी को खोला सोच लेए तो पर निया की करतूति है और किसी की नहीं है है अस्बै तक जए few आपर चौटी कि हाए फिर प्रेसे तेरे लिए यह ज़ंच सब्किका निया फिर फिर लिए और चलिए आज तो कनिया तेरी पिटाई मिया से जरूर करवाओंगी अब लाला सोच रहे हैं आप तो बास्तम में पकड़े गए और हाथ जोर से पकड़ के रखो है और छोड़ भी ना रही के भाग जाएं कि लाला करें मैया छोड़ दे कोपी करें ना मत्की फोड़े फोड़ ले चोटी बांदे बांद ले चल लाला ने सोचा कर्षब करवड है जाए गो काम और कुछ लाला ने देखा कि भाई को छोड़ा आंगे दीख गयो इस सारे से कोई, जा साइड से अर बाई को छोड़ आ गयो और लाला ने मेगे समगा देख मिया तेने यह हांत तेड elabor है जी हांत मेरो दर्थ करवे लगो है जाएघ को छोड़ दे मेरो दूसरों हां पकड़ लें मैया ने का ठीक है लाला ने का को भी को छोड़ा को हांत भी की मैया पक हुआ यह सबाइभ यह इधार आओ इस बटन आ रहे हैं कि ने जाना जोर से चला रही है कि तो चला रहे हैं कि महिया आई अरे महिया देख तेरे लाला को आज मैंने दंगे हाथ पकड़ करके लाएं आज तो तेरे लाला ने घजब कर दियो मांखन की पूरी मट्किया फोड़ दी सारे आंगने में बिखरा दियो और आज कर नहीं हाँ थोड़ा सा रुदन भी कर रहे थे कौन सी ने मार दी ओरी टोना मेरो मचले स्याम सलोना कौन सी ने मार दी ओरी तोना मेरो मचले स्याम सलोना रोई रोई उदम करे सब घर में नाले मांखन लोना कौन सी ने मार दी ओरी तोना मेरो मचले स्याम सलोना दूदे ना पीवे लाला दही ना खावे और नए मांखन लोना दूदे ना खावे लाला नहीं ना खावे और ना ले मांखन लोना तो कनिया रो रहे थे वह जोड़ से की मिया देखो मैं बहुत परिसान हूं यह ब्रिच की गोपी मेरा जूटा नाम लेती है मैं यह करिया रोई मत कहा है वो कौन सी नहमार दी ओरी टोना लाला तो वद्वास नहीं घर आगहें और मैया ने जैसे कहा मेरो लाला अंदर है काई रही है अरे पहले घूंगर तो उठा पतों चाल जाएगा कि मेरो लाला है को और कोई-को लाला है देख छंद्रावली मेरो लाला अंदर है लाला को बुला लियो पहले घुंगा तुठा और गोपी ने जैसे घुंगा तुठायो उपर भई को छोड़ा दीखो गोपी ने एक तमाचा लगायो अपने छोड़ा में क्यों रहे यहां कहां ते आयो कब्ल खाण का ते आयो तो इह पतोना है मैशा करेत से आया और कहां ती आयो और तुछी तो पकड कर करके लाई है कि और का ध्यायो अट Niya आएक महार और दिया कि निया आये को विच्छे कभी अ जय दो भई आला ने ओसा तो गोपी के लिए और चुले करेंगे मनसुका कि लिला करते हैं ओ मन्सुका मन्सुका ओ लाला अरे ओ मन्सुका चलो अई अरे अब मन्सुका हमारे वीच में आते हैं देखे भगवान का परम सखा है मन्सुका जो मन सुख को प्राप्त करें वो मन्सुका है ओ मन्सुका और मन्सुका हमारे वीच में आ रहे हैं और आज कनिया को मांखन खिलाएंगे हम आप सभी लोग अग्याइग अग्याइग मन्सुका ओ मन्सुका रे मन्सुका आगे हो भीया मन्सुका आप ओ भीया राम राम भीया राम राम सहाँ जोर से बोलना पड़ेगा है ओ भीया मन सुका आज तो राम राम भीया राम राम सहाँ राम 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 जी अरे मन सुका आज तुने इतनी देर कहा लगा देई आज कच्छू पूछो मत तेर कहा लगा देई आज मैं घर में कच्छू काम कर रहे हो कहा काम कर रहे हो आज घर में काहा काम कर रही हो सब कर दे वो हम कर रही हो आज मैं अपनी घरवाली के कपड़ने दो रहू है एक बात बिचार करवे की है साल में 364 पेंसट दिना हों में तो हमारी घरवाली हमारे नित्रप्रत कपरन को दोवे और यदि आज मैंने वाके दो दिये तो कौन से बादल फट जाएंगे अच्छा जा बात है अब हमें बात ये हती कि या आज मैं सुबह जगे हो कि अब जगे हो तो हमारी घरवाली मोते बोली पंडित जी इसनान कर ले हो मैं तुम्हारे काजे माल भुआ बनाए दाऊ तो मैं गयो नहावे को तो मैंने देखे हो या बाल्टी में मैं ना हूँ बुआ बाल्टी मेरी घरवाली अपने कपरन ने छोड़के चले गई क्योंकि बईय रवार इनकी आदत हो वे है कि घर के कामकाज करवे के कादन वो अपने वस्त्रन ने गील ए वही पात्र में छोड़दामे या में इसनान करें घर के कामकाज निप्टावे के बाद अपने कपर ने दोवे अच्छा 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 है पंडीची पहुंच गए नहावे गाजे तो मैंने कोई बात ना आज यासुबकाद कर लो तो मैंने अपने घरवाली के कपड़ा धुबे तो वार्द से हमारी पंड़ा नी और प्रसन ने है गई जब प्रसन ने है गई तो बोली पंडीठी मालपुपाब नाऊ मैने बनाए लेो बोली एक काम एकश्ट्थो की कमी है मैंने कहा कमी बोले पंडी जी आज घी खतम है गयो है तो मैं गयो बजार दुकान ते एक पीपा सुध घी को ले आयो और लाई के मैंने अपनी धरम पत्नी के हाथ में दे दियो धरम पत्नी ने करहाई गरम करी अवा करहाई में वो घी को पलटायो तो वा में ते नेकों खुसबू नाय आई जब नाय आई तो हम पति-पत्नि में जगडा चालू हो गया जगडा कैसो है को ऐसे कि वो डालडा बतला रही जो हमारी स्रीमत्य जी हैं वो डालडा बतला रही और हम लाएगी सुद्ध और इसी बात में हो गया हम पति-पत्नी में युद्ध हम पति-पत्नी में युद्ध संभाला हमने जंडा गुस्ता में जंडा उठाय लियो हम पत्पत्नी में युद्ध संभालो हमने जंडा और दो बेलन पर गए कमर पे धंडा हो गया धंडा हम तो उठाएके रह गए और हमारी धरमपत्नी मालपुआ बेल लई उतनी दे में तो वाने दो चार जड़ दिये कमर पे बस इसी गैरत के कारण हम फे जा पहुँचे बाजार और दो आने का संखिया हम ले आये ततकाल संखिया मतलब जहर ले हात में फंकी मारी लेट गए चदर ओर के कर स्वर्ग की तैयारी नहीं मरे फिर भी इतने बेसरम जो है नहीं मरे क्योंकि लाज या किस्ना ने राखी क्योंकि वाद डाला की जगे घी की जगे डाला नकली और जहर के जहर हुआ नकली दिए हुआ दुकान अच्छा आँ अब यह बताओ कायकू बलाएं लाला इन फालतों की बातन को छोड़ हां आच्छा कनिया बलाए रहो है कायकू बलाए रहो है काल क्रेंग के छलते हैं जोमाराच जी मैं साफ बताओं तो Dallas बिआना नहीं अगर प्रम करते हो या और यह कम हुनिद्ध क obviamente नहीं तुम्हें बहुत अच्छी तो वहाँ तो फोन कर दियू भई आजी हो वहां पता करेंगे अब कह दो चोलिक करेंगे यहा कि हमारी चोलेगा हमारे बाप के बाप के अच्छा इतने बाप तेने खिलाएं का खिलाएं देखे नाए मैंने गोधी में और खिलाएं इतने बाप गोधी में खिलाएं और गहां अरे अच्छा तो एक काम करते हैं हाँ चोरी करने चलते हैं तो मैं तो वैसे यही समझाओं देखो दिक्षित जी घर है बहुत दूर ब एक बात बताओ मेरो वाज काका खो गयो है अच्छा सुबहे गयो जमना जी अपनी गईया को पानी पिवावे काजे अब तक काका आयो ही नहीं लोटके अब कर दो मों कुपते होते होते हैं अरे मैं जमना जी थे तीन चकर घर के लगाई चुको अरे अरे तो कंडे पर कौन को में ठार हो थे यह कौन है देख लो एंगा यह कौन है कहां यह कौन है काका तु मेरी चांद में बैटो या तेरी मूठे निकसे आई अब आज नाय दे सके कि में उपर उते रे क्यों कर नहीं या चोरी गर पर चलेगो पको चूरे जाजी को जाएगो चोरी करेंगे माखन माखन हम खाजाएंगे पिटाई उकाजाना है और कहा तु भी हम पिटाई खाए खाएगो सब्सक्राइब मुझाँ करें तुम घाऊ और हम चले यह चोरी करेंगे लुगको भरिंगे नाजी वह दुने हाथ को अठा कर करके तेरी मीथी लागे चाच गुजरिया तनके चखाए देरी तनके चखाए देरी गुजरिया तनके चखाए देरी तनके चखाए देरी तेरी मीथी तेरी मीथी तेरी मीथी तेरी मीथी तेरी मीथी लागे चाच गुजरिया तर्दकित चक्राइब तेरी दी दी लागे अजिको जरिया तर्दकित चक्राइब आज पर दो नहां को प्रकिले प्री रादर अच्छा है रादे देखे एक बात हमारे कनिया के संकौन को नाचना चाहता है अच्छा एक बात रादे अलो कनिया एच छोटे कनिया जिस माता का हाथ पकड़े वे उसको कनिया के साथ नाचने का हुसर पर आपत होगा ओ लाला, ओ लाला, पकड़ करके नचा की आओ तेरी मीठी, मीठी लागे आज गुजरिया तर्दकित चकई देरि लादे, ओ लाला, कोई म्या को हाथ बीच मैं से, बीच मैं से बीच मैं ले जाओ, हाथ हाँ, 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 कर दो कर दो और पहुतना तेरसिया प्याजो तेरी छाज को त्रिराखे आयोगो आयोगो आनद मारासिको एक चुल्लू, एक चुल्लू, एक चुल्लू में तेरो काप गड़े हस्काय तेरी एक चुल्लू में तेरो का बिगड़े, हास मुस्त काय दैरी तो माखन चुरा, माखन कनिया को कौन खिलाना चायती है माताएं और भाई चायती है तो रहाद उपर किजिए तेरी मीठी, तेरी मीठी, तेरी मीठी लागे चाज को जरिया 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 जिड़ाने वेला दें! विए अचंदुन दिखिए इसके नहीं पीशे की हमारी माता है वगवाने आवाखन का रहे हैं आप लोग ऐसे मैठी है भाईवी सभी के हाद उकर होना चाहिए सभी के हाद जो भगवाने सच्छा प्रेम करते हो कुल्मा खच्चोर वग्मारिके पोड़ोट्स कोफान हुआ। चोनां भोडुक्त कोफान है। और किया ना देखिया ऐसे में अभी आनम ने आया दोना हालो बरिकीजे शवीलो, बिनादर! बल्ले माहा कच्छोर बखवार की! favorite music जिरी मेटे लागना, शाज गुजड़िया, तननक छतर दैदी, तेरी मीटे लागना, शाज गुज़िया, और क्या जोड़ू हाथ पड़ू तेरी पईया क्यों तर सावेरी क्यों तर सावेरी रथिया पूर्ण होय देख में मन हर सावेरी तेरी लवू तेरी लवू तेरी लवू तेरी लवू पलयया कोरी जाए नाच थितावेरी तेरी भी थी लागे चाज गुजरिया तन के चखाए देरी है तेरी मीठी लागे चाज गुजरिया तनके जगाए देरी री मिर्नी लागे चाज गुजरिया तनके कि चखाए देरी झाल झाल तिरी बीठी लागे चाज गुजरिया तनके चखाय देरी जै जै स्री रादे जै जै स्री रादे जोर से बोलना पड़ेगा और जोर से बोलिया है सभी लोग अदाइस्तान बढ़ जाई है सभी लोग संथी से बेढ़ गठा और उसके बार में गोवर्धन पुजा के लिए बहुत तरीके से गोवर्धन की कुजा करेंगे हमारी लुइस करने का फल परापद होता है जोर से वोले अभी मेरे कान तक आवाज नहीं आ रहे हैं अभी भी नहीं आई आवाज पीछे के नहीं बोलना है वाज तभी लोग बोलो कल भगवान का यहां पर पाड़ी करें संस्कार है तो कल धराती और बढ़ाती बनकर के आएंगे ठीक है और भगवान के पैर भी पखारे जाएंगे राधा रुकमनी और द्वारक अधिस के साथ में कल भवाए होगा अए कथा को आंगे बढ़ाते हैं ब्रंदावनम ब्रंबनम ब्रंदावनम नाम पस्यव्यों नवकाननम गोप गोपी गवां सेव्यं पुन्याद्रित्रडव वीरुधं अज इस ब्रज में बहुत आनमदारा है भगवान ने मांखन चुरी डिला कुरें और मांखन खाया भी है खिलाया भी है भगवान मांखन खाते थे तो घंटी वजना प्रारव हो जाता पाई और जब भगवान ने गंटी से का क्यों बशती है गंटी भी कहती है जब आप भोग लगाएंगे तो विन भोग के विन घंटी के भोग नहीं लगता है बगवान और बड़े हुए अगासुर का उधार किया जो की अजगर की रूप में आये था बगवान ने बकासुर का उधार किया और उधार करने के बाद केते हैं कुचिद वनासे मनुः ददद ब्रजाताहा प्राता समुथाय वसस सपनाहा और जब भगवान अगासुर का उधार करते है उसके बाद में कहते हैं बंदो की बगवान ने और रिडाओं को किया है अंगी चल करके बगवान एक रूप और बनाया है एक दिन की बात एक गोपी अपनी टोकरी में फूल रख करके और फलों को रख करके बैचने के लिए जा रही थी तो जब जा रही थी तो करिया के बोल रही थी भया फल ले लो फल ले लो फल ले लो और जब कनिया के पास महुंची कनिया आए बोले ठीक है फल ले लेंगे चूड़ी सब ले ले लेंगे कुछ को दो ना किया कुछ दैंगे नहीं क legendary तो देदो करके अब फल कंनिया के लिए को करिया ने यह खोटा सा एक अन्न का दाना दे दिया फंले यह अनंद में है क्यों बोले आज कणिया का दर्शन हुआ है अब गोपी जब गई थी तो बड़ी अठीक ठाक थी और जब कणिया की दर्शन करके क्यारी एंच तो कहते हैं को पी की चाल्डाल साभ चाल सब्चन्ज हो गया कर एक फैरेदर रख रही है एक पहले आई तो ले ओर आवाी है तो क्या बोल रही है कोई गोपाल ले लो कोई Gopal को पाल को ही एक के लिए दूसे वले साइक इसके लिए नीया का दर्शन हूं गया है इसलिए गोपाल गोपाल बर्दा रही है इसको तो गोपाल बेच रही है गोपाल इसको गोपाल दिग गए सायद गोपाल कनया ने कोई पागल बना दिया इसको इसलिए गोपाल कहिती डोल रही है एक बार की वाध एक भक्त के लिए कोई नाम यान नहीं था तो अचानक कोई भक्त किसी ने बतां दिये गोपाल को भजो गोपाल और नाम भूल गया वो तो गोपाल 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 भगवानां के दर्शन दे दिये तो भगवान को हिरदेश फकारो किसी भी नाम से फकारो तो भगवान आ जाते हैं और आंगे चल करके बंदो यहाँ पर भगवान बहुत अच्छी लीला करते हैं एक दिन ब्रमा ची आए बोले यह भगवान नहीं हो हो सकता है बोले क्यों एक दिन की बात है कि भगवान एक समय की बात है कि मैया ने आज क्या किया कनिया ने मिट्टी खाई और जब मिट्टी खाई तो कहते हैं मैया ने पकड़ा कनिया पकड़ाई में आगए मैया ने का लाला तेरी मिट्टी खाई मोड़ो दिखा लाला ने मोड़ो दिखा दियो तो मैया के लिए उस मोड़े में पूरी दुनिया दिख गई मैया बेहोस हो गई मुरे लाला हमारो फुत्र नहीं है मैया व्योस हो गई लाला ने सोचा मैया समझ जाएगी सब बेकार है जाएगो और बंधो लाला इन बच्चों को बैठा लिजिए बैठा लो बच्चों को कनिया को महाँ पर कर दो और देखिए सांती से बैठेंगे हमारे भाई इतने खड़े हैं से मेरे निवीद नहीं था इस्तन बैठ जाओ अच्छे लगेंगे और देखिए आज कनिया ने मैया को जो दिखाया है ब्रह्मांड उसको सब भुला दिया है और मैया ने आज लाला को बादने के लिए उखल के पास ले गी और जो उखल के पास ले गी मिया तो कहते हैं मैया बानती हैं लेकिन रस्षी दो अंगल खम पड़गाती हैं और रस्षी लाती है फिर जोड़ती है फिर बांती हैं फिर रस्षिक गभक कई वार किया बांती हैं बांथना चाहती हैं भग्मान बंधनेखाय नहीं है पहली नहीं हैं बंधन में बंधने वाले नहीं है रस्षी कम पढ़ जाती है बहुत देर हो गई मैया परेसान हो गई और जब मैया ने अच्छा रस्षी क्यों नहीं बन रही है कनिया तो प्रेम के भुखे है अगर प्रेम से बान होगे तो जरूर बन जाएंगी क्योंकि प्रेम में वह सकती है कि पत्थर भी पिखल जाते है प्रेम में वह सकती है कि हम जिसको अपना है प्रेम कर लो तो वो हमारे लिए समर्पत हो जाते है और मैया ने जो प्रेम से कहा और भगवान बन गए और उसमें नलकूबर मणी ग्रीव थे दू ब्रक्ष थे और भगवान कनिया थोड़े आंगे जैसे बड़े है उन दू ब्रक्ष थे वो उखड़ गए उससे दो आत्मा निकली उनका उधार हो गया आंगे चलकर के भगवान एक वार की वात है अपने सखाओं के साथ में कनिया बन में गए और बन में गए और कनिया ने कहा अरे भई आओ मुझे भूग लग रही है भूग स्रिदामा ने कहा कि यहां पर यहां पर घर किसी का पास में नहीं है कनिया किसी का वो महरी स्रिदामा कहता है कनिया मेरा घर पास में नहीं है कनिया ने कहा मित्रम सकामों को बहुत जोर से भूक लग रही है मुझे कुछ खाना है स्रिदामा ने का अरे मधुमंगल मधुमंगल तेरा घर पास में है तो कनिया को कुछ खाने के लिए ला और मदुमंगल घर पर गया बोलो ठीक है कनिया को खाड़े के लिए मैं तुझाम करता हूँ और मदुमंगल घर पर गया और घर पर गया तो उसकी रसोई में कोई खाने की वस्तु नहीं थी घर पर जाने के बाद में मदुमंगल रोने लगा अपने आख को अभागा समझने लगा अरे मैं कैसा अभागा हूँ आज पहली बार ठाकुर जी ने मेरे से कहा है मुझे भूक लगी है और मेरे घर पर ठाकुर जी के लिए कुछ खाने के लिए कोई वस्तू नहीं है रो रहा है रोते रोते उस मदुमंगल की नजर तीन दिन की बासी कड़ी पर नजर पड़ जाती है और उस मदुमंगल ने कड़ी को लिया बासी कड़ी है तीन दिन की चार दिन की और लेकर के जाने लगा रोता है मैं ठाकड के लिए कड़ी खिलाऊंगा और वो भी बासी कड़ी नहीं, नहीं, मैं ठाकुर के लिए ये कड़ी नहीं खिला सकता हूँ ठाकुर से बोलनुगा, ठाकुर जी मैं आप के लिए मैं कुछ खिला नहीं सकता हूँ मेरे पास में वो सकती रही है और मैं खिलाने नहीं चाहता हूँ लोटता है लेकिन सोचता है चलो कनिया है खिलाई देंगे मदुमंगल थोड़े आंगे आया रोते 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 एक ब्रक्ष के पीछे छिप गया बुल ये कड़ी मैं ठाकुर के लिए नहीं किला सकता हूँ मैं नरक में चला जाओंगा अरे मैं ठाकुर मेरे से रोते तो रोत जाए लेकिन मैं एक कड़ी अब तो नहीं किला सकता हूँ उस कड़ी को उस मदुमंगल ने खा लिया कनिया ने देखा कि आवी तक मदुमंगल नहीं आया है कनिया मदुमंगल की खोच करने के लिए जैसे ही गए है जो का कि मदुमंगल ब्रक्ष के पीछे ये छिपकर करके कड़ी को पी रहा था कड़ी को पी लिया कनिया आए क्यों रहे लाला तो खूब भूग लगी थी मुह से एक बारे बोल दे तुम्हें कड़ी ना पी तो तुई पी ले तो लेकिन दोस्ती के पीछे तुई क्या कर रहा है कपट कर रहा है तुँ अच्छा नहीं है मुझे भूख लगी थी लेकिन मदविमंगल तुने मौकों कड़ी ना रही तो कच्छु बात ना है लेकिन मौकों कड़ी भगवान ने दीधी है मंदविमंगल ने सुचा लिए भगवान और किसी ने दिया हो बंधु वह कड़ी और कहीं नहीं कनिया कहते हैं अरे मंधु मंगल तु इधारा मेरे पास मैं कड़ी को पीना चाहता हूं और कनिया ने अपनी जोवा से जो मंधु मंगल के ओंटों पर कड़ी लगी हुई थी हमारे कनिया उस कड़ी को अपनी जोवा से चाट रहे है आज ये मधु मंगल कहने लगा मैं धन हो गया हेठा को तू इतना करुणा निधान है कि इस तीन दिन की वासी कड़ी को तू अपनी जोवा से मेरे ओठों से चाट रहा है एक कनिया है प्रेमी कनिया को जिसने सच्चे दिल से माल लिया वह पाएगा क्या रसका चसका वह पाएगा क्या रसका चसका नहीं कृष्ण से प्रेम लगाएगा क्या वो लगाएगा वो हस्ता हुआ स्याम मिलेगा उसे जो निजे प्राणों की भेंट चड़ाएगा जो निजे प्राणों की भेंट चड़ाएगा नत कहता है हम प्रैमी हैं दिल के पके चाए जहां बिठा दे या अर्शासमान पर चड़ा दे या खाग में मिला दे हम प्रैमी हैं दिल के पैसे भगवान अब कथा तो मिश्तार से करेंगे समय और लगेगा आंगे चलकर कि भगवान ने चीजहरण की कथा यहां पर आई है चीजहरण भगवान ने यहां पर किया है और एक बात बताए अ निर्वस्तर नहीं थी, भूपिया नए वस्तरों को पहन करके कात्याईनी मंदर जाती थी, कात्याईनी महामाये, सर्वयोगन धे सोरे, नंजगोपि सुतम देविन, पतिमते नमो नमहा, कात्याईनी महामाये, सर्वयोगन धे सोरे, नंजगोपि सुतम देविन, पतिमते कुरुते नमहा, और इस पुरस्की साधी नहीं हो रहे हो, पत्नी मनोरवाम देहिये, मनोवर्दाम तारडिम, तारडिम दरुक संसार सागर सकलोद भवाम, साधी हो जाए गए, गोपियां स्याम सुन्दर को पती बनाना चाहती थी, इसलिए शुनान करके कात्याई नहीं जाती थी, पहली बाद, लोग कहते हैं निर्वस्तर थी, निर्वस्तर नहीं थी, नए वस्तरों को पहन करके जाती थी, तो कनिया ने नए वस्तरों को चुराया थी, चीज़हरण की लिला हुई इसके बाद में आज बढ़िया जोर से बोलना पड़ेगा सुन्दर पकवान बन रहे थे और जब सुन्दर पकवान बन रहे थे लादे और जब पक्वान बन रहे थे बंदो तो कहते हैं कि कनिया मिया के पास में गए बोले मिया मिया मुखों पक्वान दे दो पक्वान दे दो और मिया ने कहा बोले पक्वान ऐसे ना देंगे बोले फिर कैसे कब दोगी मा मिया वुली बोले आज किस दिन इंदर की पूजा हो गए और जब इंदर की पूजा है जाए तब ही भोग लगा करके फिर तेरे लिए पकोड़ी देंगे कनिया रूठ गए और जब कनिया रूठ गए बाबा के पांस मुझे बाबा बाबा मैया ने आज मुखो पकोड़ी ना नहीं है कि मिनुर्ट की पूजा होएं अंद्र की पूजा और कनिया एंस होच रहे हैं कि हम हमारे रहते हुए हमारे चिलाओं की पूजा होजा इंद्र की यह नहीं दूगा अच्छा बाबा ये बताओ तुम्हें इंद्र की पूजा कहें करो इंद्र की पूजा करें इंद्र प्रसन नहीं जाए तो बारिस होए बारिस होए तो खेपी अच्छी होए सब अच्छा होए कभी इंद्र ने दर्सन दिया है दर्सन तो नहीं दिया का नहीं या बोले बावा हमारों एक देवना है वो दर्सन भी देवेगो तुम्हारे भोजन को भी करेगो और किरपा भी करेगो कौन है बोले गुवर्धन है गित्राज जी अब बैल गाड़ी बढ़िया सबील कर्मणा जायते जलतो कर्मडेव बिलियते सुखं दुखं भयंचेवं कर्मडेवा अभी पत्धते सवी उर्धवासी जा रहे हैं आए गोवर्धन हम लोग चलते हैं गोवर्धन की परक्रमा लगाने से ब्रच्क में जो साथ कोस की परक्रमा है चार कोस की राधा कुंड की डिसेंड को उसकी मुखरबूर ऑदाने से परिक्रमा लगाने का फल परापक है वहां पर आप लोग गोवर्धन की प्रिक्रमा लगाएंगे ने चुल्वरंड ऊणहिते इसमनी फर कि नियां औरक मारे कर लिया क्किल्वyan आ पर कि अगर भान का है कल बहुत सुंदर सुंदर कता है कल कंस कब बढ़ा होगा तो कल भाए में विभाय के तरह से आएं जिसे विभाय होता है और देखिए कि कई लोग है अमरे कारले पर जाते हैं पूछते हैं ती इस पाटिक और इंट का स्रीयंत्र रहे उसको रखने से घर में लक्षमी की प्राप्ति होती है घर में क्लेस नहीं होता है तो जो भी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं और रुद्राप्ष की माला और यहां तीन भयाओं ने 11-11 रुपे गुप्तदान दिया है गौसाला में जोड़ार इनके लिए ताली बजाएं ना यह गुवर्धन परवत पर चलते हैं आए माने मेरो मन्वा नाए माने मेरो मन्वा सो बहुर्दान ने को जाते हैं तुछ मेरो मन्वा आताइशाएं तो भाला ने यहार भाला टेट हैं तो अनके अधिछ मेरो कि 사टे हैं है हैं में तो गोवर धन को जाओ मेरे भी नाय माने मिरो मनवा साथ कोश की देपर क्रमा साथ कोश की देपर क्रमा साथ कोश की देपर क्रमा दे परिक्रम्मा दे परिक्रम्मा दे उपरिक्रम्मा साथे को सकी दे परिक्रम्मा औरhouse babe में तो मानिसी गंग नहाओ मेरे भी आय माने मेरो मनुग हमें तुमाने मेरो मन वसकी रिज़ की भीवा ने तो ने हो तो नहीं भी लैवाने मेरो मन वसकी रिज़ की भीवा ने तो नहीं भीवाने मेरो मन वसकी रिज़ की भीवा ने तो नहीं भीवाने मेरो मन वसकी रिज़ की भीवा ने तो नहीं भीवाने मेरो मन वसकी रिज़ की कि अज़ी दाओए कि अज़ी दाओए कि अज़ी दाओए कि अज़ी दाओए कि अन्हार्टों लिए कर दो, करके दो, करे रहे, करेंगा है, करेंगे करेंगे, और ये जो, हमारे पंडाजी चपन भोग भी लगाएंगे वहाँ पर मैं तो गुवर्दन कों जाओ मेरे बीरनाय माने मेरो मदवा गुवर्दन गऊ जाओ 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 लगें हैवाने मेरो मदवा और क्या एक रुपा की पाव जले वे एक रुपा की पाव जले भी मैं तो पेठे, मैं तो पेठे, मैं तो पेठे चड़क पेखाऊ, मेरे वीर नायमाने किरो बनवान मैं तो पेठे, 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 मै दाओं को पूजा करना चाहते हैं एक एक करके और बाकी लोग यहां नरत पर दिखाएंगे उपर करिए अरिवो तिराद है एक करके नूजाइ जाओठым करुशे नरीवो outra थे करिदू要 है पीम्हाद सकत्विक ले भबने की लेक कर्दम इंप अए इंप छादने की लेका तो देखें रादे, बात उससे नहीं भी देने की एक साथ मिना आए एक करके, और बात्ति उपरहां किजिए और किया चंपा चाहे चले भी चाहे रही मताऊ निविदमे कि थोड़ा थोड़ा दूर हो जाए एक साथ में कोई पुझा नहीं कर पाएगा अभी आना लेना है नहीं तो आर्थी करा देंगे हाथ उपर कीजिए स्री रादे क्रिकान अभी आर्थी सवासी सारे करें ले आर्थी में वेल रादे हाई हाई लो हाई हाई जोर से बोलिये आट उठा करके आए तो जोर से बोलिये आर्थे आर्थी करें क्या आए एक वजन और आर्थी करते हैं त्रीगो अर्धन महाराजे महाराजे तेरे माथे मुटुक विराजे रहे महाराजे तेरे माते मुटुक विराजे रहे तेकिए हमारे जो भाईया है वो नाच के दिखाएंगे कल बराद में आना है सबको तो नहां दो करें उपल माता है सब जो त्रीगो अर्धन त्रीगो अर्धन महाराज तेरे माते मुटुक विराजे रहे तेरे माते मुटुक विराजे रहे तेरे जाकी तेरे जाकी तेरे जाकी बनी विचाँ अभिचाँ तेरे माते मुटुक विराजे रहे तेरे जाकी विल्टाँ अच्छा एक बाद बाते ललललन गोपाल लललन गोपालो लिकशी की एक साथ में आचो हाथ पकड़के अगे करें बादें मुकुट्ट बिलादिना, चिरिगों वर्दन महाला, महाला, तेरें मुकुट्ट बिलादिना, आप सभी, हरिवो! बिलादि और कर शिए राध Rem आनALKली में आदे बरकमा बे िए राधे तो नहार रही से विलूब जय जय श्रीरा रहे जोर से बोलना पड़ेगा राध हे, राध हे कल के विसे में कुछ जनकारी देना चाहूंगा जैसा कि कल यहां पर बहुत ही सुन्दर महारास होगा महारास में जो भी माताएं बहने राधा किसन के साथ में नत्य करना चाहती हैं तो वो गरबा के दंडे लेकर के और घर से ही तयार होकर के यहां आएगी और राधा किसने के साथ में यहां बहुत सुंदर महारास होगा और उसके बाद में यहां पर किसने और रुकमरी का बहुत ही धुम-धाम से समित की और से बिवहाद किया जाएगा आप सभी उस विवहान मंत्रण में उपस्तित हो करके स्रीमत भागवत कथा के छटे दवसका रस्पान करके अपने जीवन को सपलता की ओर ले चलेगे मानता है जिस माता वेहन के या भाई के कन्या नहीं है यदि वो माता रुकमरी की गोद भराई की रस्म हल्दी की रस्म पूर्ण करती है तो उन्हें कन्यादान का फल प्राप्त होता है जा ये से कन्या का विवाह योग नहीं बन रहा है तो गोदी माता का व्रित पूजन करे और रुकमरी जी की गोद भराई की रस्म पूर्ण करे तो राधारानी की किरपा से आशिर पास फल प्रूप एक वर्ट के भीतर ही उसका विवाह संपन्न होने का भागवत जी की जनों के मद्दबर पधारे हुए हैं जैसा कि पहले भी कथा के प्रादम में मैंने ओगत कराया था कि गुरू बनाना मनुस्व जीवन का सरप्रथम धर्में हैं यदि किसी ने गुरू नहीं बनाया है अन्था किसी के मन में ये चेश्टा जाक्रत हो रही है कि महराश्री को गुरू बनाना चाहिए या इनकी भासा सेली में, इनकी गुर्वत्रा में इतनी सक्ती है कि ये गुरू बनने योग हैं तो कार्दयाले में संपर करके बात कर सकते हैं यहां से यौगत कराए जाता है महाराज की पूजा के द्वारा सुद्र यंत्र महाराज की माला वहां उपस्तित है कार्याले में जिन भक्तों को लेना है वो संपर कर सकते हैं अन्यथा जो भी भक्त महाराज स्री के मुखार बिन्द से अपने गाओ नगर छेत्र में या अपने इस्ट मित्रों के हां कर सकते हैं जैस्री डाधे चयस्रीषिद को सिण कप रादे राधे जैसा कि आप लोगों को प्रदितन यहां पर सूचित किया जा रहा है कि है काई के पचले पात जुनों से लगातार यहां पर धुम्द्धाम के साथ संपन हो रहा है कल सीकेशन जन्म उत्सभ का बहुत ही आनद पूरक मनाया गया कि जो सफ़ेखरिकर है कि दो मझोलत ऑरर आपके सामने घुवर्खान लीटा हूई परतेग्दिन यहां पर सीधु ज्यूदाय जो जहांकी की प्रसुति की जा रही है अपने अपमें ौन हैं यहां फ्ली पार यहां पर हम को देखने को मिला है कि पृत्य दिभस दो तीन दिन जहांकिया प्रसुक्रिया रही है और उनका विद्धान के साथ में पूजन किया जा रहा है यह अपने आप में बहुत ही प्रम्स्वागी की वात है जो जहांकी निकल लिए उनका जो मन पूर पूजन करता है उनकी मनों कावना प्व प्रयोजन था जिसमें सारे लोगों को पूर्यमिल सके उनके जो प्रिट्र कृण है उनका moving हो सके और घर में जो भी बिक्न बादाइं आती है उनकी शांथी के लिए यहां पर इस यजय का आयुजन किया गया था इस भागुत का आयुजन किया थाcular comes T the fellow इस खengersल्जन का तो पुजा होई रही है लेकिन अभी हमारे हाथ में केवल दो दिन बचें जो भी भाई भैन जो भी माता हैं अपना इस भागवत यग में सहयोग देना चाहते हैं पुन्य कमाना चाहते हैं पित्रों को सांथ करना चाहते हैं तो हमारे हाथ में केवल दो दिन हैं हमारे मंदर की तरफ से सारी व्यवस्ता की गई हैं एक दिन के लिए उनके 11 रुपे की रास की गई है साथ दिन का तो अभी खतम ही हो अन्नदान सबसे बड़ा दान है, इससे बड़ा दान संसार में साहित कोई नहीं है, यदे आप जो है पांस वर्वेका एक अन्नदान का संक्रप लेंगे, तो इसमें मैं समझता हूँ कमसकर दो जार आधियों का इसका पुन्न मिलेगा, इसलिए आप लोहों से नम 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 देन और कुमनी की साधी है, इसमें दुम्दाम के साथ में हम लोगों को इस साधी को संपन कराना है, जिस तरह आपको मालों के साधी में क्या-क्या दिया जाता है, कन्या दान किया जाता है, बर बरपत्षी की दर्प से, पताकी पक्ति से, जो भी हम लोगों से ब्यवस्ता होगी आप लोग भी इस पुण्य कमाना चाहतें इस भागवत सीमल्भावत के द्वारा तो आप लोग भी मन्या पूर्वक जो भी आप रहन जाना है जो भी संक्रम लेर करके के साथ करेंगे आपकी मनुक माणा आवल से ही पुर्ण होगी आप लोग जैसा कि मालमें के मंदल की तरफ से चपन भोग का तो हम लोगों ने अर्जमेंट किया है तेकिन हमारे बहुत सारे माताएं बहने यह अपना घर से भोग लगाने के लिए लेके आई हैं उनका भोग बजीवपूरता लगा दिया गया है और वो सारे जो भोग हैं दो प्रकार के भोग हैं एक सु जाएं और उसको लेकर के ही जाएं कोई भी आजमी द्हांदल नहीं करेंगा कोई आजमी आगे फिशे लिए आराम से सब को प्रसाद मिनेगा बहुत अच्छा प्रसाद आये आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाल अब आगे का कारक्रम आर्थी होगी मनेफुर्ग आर् सब्सक्राशी और वाले बाहर के जो लख्तेगर आई हुए जूम करके आर्थी करेंगे श्रीमत भागवत की सब्सक्राशी और वाले आर्थी करेंगे श्रीमत अच्छा प्रसाद में बसाके तेरी मूर्थी उतारो में किरिदर तेरी आर्थी आज मन में बसाके तेरी मूर्थी उतारो में किरिदर तेरी मूर्थी तेरी आर्थी हो तेरी आर्थी हो तेरी आर्थी हो तेरी आर्थी आज मन में बसाके तेरी मूर्थी ओतारों में गिरधर तेरी आरदी ओ करू ना करो कष्ट हरो क्यान दो भगवल ओ में फसी नाव मेरी तार दो भगवल करू ना करो कष्ट हरो क्यान दो भगवल नाव में बसी नाव मेरी तार दो भगवल दर्द की तवा तुम मेरे पास है जिन्द की तयाकी में दीक मागती मन में बसा के तिरी मूर दी उतारो में गिरधर तिरी आरदी बेद तिरी महमागाए संद करे ध्यार नारत गुणगाण करे छेड़ वीडाता बेद तिरी महमागाए संद करे ध्यार नारत गुणगाण करे छेड़ वीडाता भक्त तिरी द्वार करते हैं भुकार तास व्यास तेरी दाए आरदी मन में वसा कर तिरी मूर दी उतारो में गिरधर तिरी आरदी पाग तुस्स क्याव यही सोचते भगवल जिन्तगी अब तेरी नाम कर दे अरदी माग तुस्स क्या मैं यही सोचते भगवल जिन्तगी अब तेरी नाम कर दे अरदी सब कुछ तिरा कुछ नहीं मेरा चिंता है तो तुझ को प्रभु संसार की मन में बसा के तिरी मूरती उतारो में गिर्दर तिरी आरती उतारो में गिर्दर तिरी आरती कर्मोन कोरम क्याश्ट वितारवधम सचारव मुझे भी कुसता वसस्oftव रचाय अभंबभाबी सिशन अवांब पत्रिक्छ अभा पत्रिक्छ इघ्योलिट्नि निभी आपन भाधन जलिए परियों जिद्ने नाइद्ने गदे बास्तानि रमाद प्रधा मान्न आसनन तेहना गम्महि मानहा सजंदद अभूर्वे साध्याह संदिरेवाह हरियों दायवदमहे वक्डूंदायदीमही तन्नो दंदी प्रजोदयाद हरियों गड़यं बिकाये चबदमहे करमसिद्दै चधीमही तन्नो गोरी प्रजोदयाद हरियों कात्या इन्नी चबदमहे कन्या कुमारी चधीमही तन्नो गोरी प्रजोदयाद हरियों तदवरसायबदमहे महादेवायदीमही तन्नोर जाब्र जोदेयाद चरनार बंदयो हो बैदे कमंदव दवान जली समर भया में ही बोलिय स्रीमत भागत महा बराणे की बाग के बहलाले की धर्म की धर्म की अधर्म का अधर्म का प्राणियों में बीसुब का बीसुब का नातन धर्म की गमाता की वियाश्जी महराज की जैजे स्री राधे तेरी आर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व कुछ नहीं मेरा, सब कुछ तिरा, कुछ नहीं मेरा, चिंता है तो तुझको प्रभु संसार की, मन में वसा के तिरी मूरती, उतारों में गिर्दर तिरी आरती, हो तारों में गिर्दर तिरी यारती कुछ तारों में गिर्दर तेरी आरती, हो तारों में गिर्दर तिरी आरती, यारती कर्मुन टोरंको ड़ाव तारो, संसहारा मुज नक्तंत अवसास up रजय doubtee heartee चैनल, बंदी आत्ने वाधुन दोगा, बंदी बंदी वाधु आधी Прी यो चैने नाइद्नल्य अंत्ना बंदी असन्ना तेहना गम्महिमानह सजंदद अभूर्वे साध्याह संदिरेवाह हरियों दायवदमहे वक्डूंदायदीमही तन्नो दंदी प्रजोदयाद हरियों गड़यं बिकाये चबदमहे करमसिद्दै चधीमही तन्नो गोरीपरजोदयाद हरियों कात्यायनी चबदमहे कन्या कुमारीचधीमही तन्नो गोरीपरजोदयाद हरियों ततबर्जायपदमहे महादेवादीमही तन्नोर जाब्र जोदेयाद चरनार बंदयो हो बैदे कमंदव दवान जली समर भया में ही बोलिय स्रीमत भागत महा बराणे की बाग के बहलाले की धर्म की गिकी अधरम का अधरम का अधरम का प्राणियों में प्राणियों में बिस्तब का तन्रम की गवमाता की बियाश्यी महराज की जैजे स्रीराधे भी हम निचनपांट 500 एक सर्जन कुमार नेमानी जी 1100, जांजरिया जी 1100, बजिन्गलार सेनी जी 500, अवेशिंग जी 501, सीविदी गायत्री मिस्रा जी 501, सिरी भगत 500 पत्थी, संत्री मिस्रा 501, इनकर जी 501, रजिनी सिंदे पुलिसमेंट 201, क्यामन, टक्टर राहूल पुरोज 201, योगस मिस्रा 200, महेश जोशी जी 500, स्री चंद्र वाली जी 501, विजैशने गुप्ता 1111, अतुल कडिया जी 1100, रवाशंगर मिस्रा जी 501, तुबे जी 100, किषन टेलर जी 1100, हरिश्चंद्र मनिरान दोई 501, शुदर सान रावल 501, लीला दर्जी तोर्का 501, संजे दायमा जी 501, मैं इन लोगों का मने पूर्वक अविर्दन करता हूं, कि जनों ने इस मंडल को अनदाता के रूप में अपनी छोटी सी राशी दिये, इस प्रकार से हमको प्रते दिन मिलते रहें, तो हमारे मंडल आगे तक कारवाई करते हुए, आप लोगों का पुनिमार के स्वर्श कर आगा, धन्यवार